यूट्यूब पर ब्लॉगिंग से रिलेटेड हज़ारों वीडियोज़ हैं, हज़ारों यूट्यूबर्स हैं जो आपको ब्लॉगिंग सिखाते हैं। उसमें से कुछ तो बहुत अच्छे हैं, बिल्कुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देते हैं और कुछ बिल्कुल फेक हैं, बस वो अपने चैनल की पब्लिसिटी के लिए वीडियोज़ बनाते हैं। खैर, ये तो अलग बात है। मुझे आज भी याद है छः से सात महीने पहले जब मैंने अपना ब्लॉग शुरू नहीं किया था, मैं भी आपकी तरह इसी तरह से वीडियोज़ देखा करता था ब्लॉगिंग के। लोग अपनी अर्निंग्स दिखाते हैं, भाई हज़ारों डॉलर ब्लॉगिंग से कमा रहे हैं। तो जब तक हम अपना ब्लॉग शुरू नहीं करते हैं ना, यकीन ही नहीं होता कि ब्लॉग से वाकई इतनी अर्निंग हो जाती होगी। क्या लिखा हुआ लोग इतना ज़्यादा पढ़ते हैं। लेकिन मैं तब शॉक्ड था जब मेरी पहली इनकम आना शुरू हुई है। अभी रिसेंटली कुछ मंथ से गूगल एडसेंस से मुझे अच्छी खासी इनकम जनरेट हो रही है। आप यहाँ पर देख सकते हो, आज है 22 अगस्त शाम के पाँच बज के चौदह मिनट हो रहे हैं जिस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। 21 अगस्त को पेमेंट रिसीव हुई है दो हज़ार नौ सौ उनतालीस डॉलर्स और सिक्सटी सेंट्स। ये एक ब्लॉग से नहीं है, चार छह ब्लॉग्स हैं। अब मैंने पूरी एक टीम सेटअप कर दी है, तो हम लोग डिफरेंट डिफरेंट निश पे डिफरेंट डिफरेंट डोमेन के ऊपर ब्लॉग्स वगैरह रन करते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देखो, जून में एक से तीस जून तक की अर्निंग कितनी थी, 2387 डॉलर्स। अब 1 जुलाई से 31 जुलाई 2023 की अर्निंग है दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे US dollar, almost 3000 US dollars. और अभी इस मंथ की 1 अगस्त से लेकर 22 अगस्त तक की अर्निंग हो चुकी है two three five nine point four seven US dollars. अब कई लोग को ऐसा लग रहा होगा भाई ये पेज एडिट भी किया जा सकता है, मैंने एडिट वगैरह तो नहीं कर रखा है, तो मैं आपको ऑफिशियल ईमेल भी गूगल एडसेंस की तरफ से दिखाता हूँ। मेल तो हम एडिट नहीं कर सकते ना, तो एक बार मैं आपको अपना इनबॉक्स भी ओपन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये आप मेल देखो पहले गूगल पेमेंट्स की तरफ से, payments hyphen no reply at Google dot com है ना, ऑफिशियल गूगल की तरफ से मेल आया हुआ है। और कब आया, तीन बज के सोलह मिनट पे, यानी रात को तीन बज के सोलह मिनट पे मेल आया था। Check your recent payment, we sent a payment for your AdSense वगैरह दिया हुआ है। पब्लिशर आईडी वगैरह हमें सिक्योरिटी रीजंस की वजह से हाइड करनी पड़ती है। तो भाई ऑफिशियल ईमेल भी गूगल की तरफ से आ गया है, मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया है, पेमेंट रिसीव हुई है। अब मैं आपको ट्रैफिक भी दिखाता हूँ, एक ब्लॉग का ट्रैफिक आपको जरूर दिखाऊंगा। नाउ यहाँ पर आप देखो लास्ट थ्री मंथ्स का रिजल्ट है ये। अब चूंकि मैंने नया नया ब्लॉग शुरू किया, चार छः महीने में आप कुछ ज़्यादा नहीं उखाड़ सकते हो, लेकिन हाँ अगर इतने भी क्लिक्स वगैरह हम जनरेट कर पा रहे हैं, इतना भी ट्रैफिक आ रहा है, तो मुझे लगता है काफ़ी है। और एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा, मोस्टली ब्लॉगर्स ये सोचते हैं कि अगर आप फर्स्ट पेज पे ही रैंक करोगे तभी आपको ट्रैफिक मिलेगा, तो ऐसा नहीं है। गूगल की जिम्मेदारी है, वो डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेस आपको ट्रैफिक देता रहता है, क्लिक्स आते रहते हैं, आपको क्लिक्स का टेंशन नहीं लेना है, बस कंटेंट अच्छा लिखो, गूगल से अपने आप ट्रैफिक आपको कहीं ना कहीं से जरूर मिलता रहेगा। तो एवरेज पोजीशन जरूर 50 है यहाँ पे, लेकिन क्लिक्स आपके सामने है। एक बार मैं इस पेज को आपके सामने रिफ्रेश करूंगा, बिल्कुल भी एडिटिंग नहीं करूंगा, ताकि अब देख लो भाई कि हाँ रियल ट्रैफिक ऐसा आ रही है। और चार्ट देखो झूठ नहीं बोलेगा, यहाँ पर देखो ये चार्ट मैं आपको दिखा देता हूँ, डेली के अच्छे खासे क्लिक्स आ रहे हैं, एक दिन में एक सौ चौहत्तर क्लिक्स भी आए तेरह जुलाई को। और यहाँ पर आप देखते जाओ इंप्रेशंस अभी I think पंद्रह अगस्त को कुछ ज़्यादा इंप्रेशंस थे, 86 क्लिक्स थे एंड सो ऑन। तो मतलब क्लिक्स वगैरह तो देखो मेरे ब्लॉग पे आ भी रहे हैं, ये सिर्फ एक ब्लॉग का रिजल्ट है, बाकी चार छह ब्लॉग्स हमारे पास और भी हैं, तो मेरी टीम उस पर काम करती रहती है। ब्लॉग का यूआरएल यार हम आपको नहीं दिखा सकते सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। आप तो अच्छे हो, लेकिन बहुत सारे गलत लोग भी यूट्यूब पे हैं जो आजकल डीडॉस अटैक करवाते हैं, इलीगल तरीके से ट्रैफिक भेजते हैं ब्लॉग डाउन करने के लिए, तो उनसे भी अपने ब्लॉग को सेफ रखना है। हालांकि मैं ऐसी होस्टिंग यूज करता हूं जो डीडॉस प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, बट चांस क्यों लेना।
सो, ये बेसिकली मेरे ब्लॉग का परफॉर्मेंस है। अब चूंकि मैं इतना बड़ा ब्लॉगर नहीं था, लेकिन हाँ स्ट्रेटजीज मैंने फॉलो की हैं, वो सारी स्ट्रेटजीज मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और आज के इस वीडियो में हम फ्री में ब्लॉग बनाना भी सीखेंगे और पेड तरीके से ब्लॉग भी बनाना सीखेंगे। तो जो मेरा एक्सपीरियंस है उसको यूज़ करके देखिए, हो सकता है आपके काम भी आ जाए। खैर ये तो हम सभी जानते हैं कि एक ब्लॉग आपको लाइफ टाइम इनकम कमा करके दे सकता है अगर आप सही कीवर्ड्स टारगेट करते हो। ऐसे कीवर्ड्स जिन पे कीवर्ड डिफिकल्टी कम है, सर्च वॉल्यूम ज़्यादा है और जिस पे मोस्टली बड़े ब्लॉगर्स काम नहीं कर रहे। अगर आपको ऐसे कीवर्ड्स मालूम चल जाएं और उस पर आप आर्टिकल लिख देते हो तो आपके ब्लॉग पे अच्छा खासा ट्रैफिक जनरेट हो सकता है। लेकिन मोस्टली लोग ब्लॉग स्टार्ट ही नहीं कर पाते, उन्हें स्टार्टिंग में भरोसा ही नहीं होता कि उनका ब्लॉग भी सक्सेसफुल हो पाएगा या नहीं, या कुछ लोग के पास डोमेन और होस्टिंग खरीदने के भी पैसे नहीं होते हैं तो वो ब्लॉगिंग नहीं कर पाते। तो आज के इस वीडियो में हम दो तरीके से ब्लॉग बनाना सीखेंगे। सबसे पहला मेथड होगा हंड्रेड परसेंट फ्री मेथड। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए पूरा एक प्लान रेडी किया हुआ है, कंप्लीट blogger tutorial. दो मेथड्स हैं। सबसे पहला होगा हंड्रेड परसेंट फ्री मेथड। इस फ्री मेथड में सब कुछ फ्री रहेगा, इवन आपको डोमेन होस्टिंग खरीदने की भी जरूरत नहीं, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, आप फ्री में ब्लॉग बना पाओगे। मैं आपको बताऊंगा कि हम निश कैसे चूज करते हैं। निश का मतलब होता है एक ऐसा टॉपिक जिसके ऊपर आप ब्लॉग करते हो, जिसके बारे में आप आर्टिकल्स वगैरह लिखते हो। Then after free keyword research method बताऊंगा, बिना किसी पेड टूल के हम फ्री ऑफ कॉस्ट कीवर्ड्स को रिसर्च करना सीखेंगे। Free content writing tips by observing other blogs. जो अदर ब्लॉग्स हैं जो ऑलरेडी सक्सेसफुल हो चुके हैं, हम उनको ऑब्जर्व करके उनके कीवर्ड्स निकालना सीखेंगे, वो कंटेंट कैसे लिख रहे हैं उनसे बेटर कंटेंट हम लिखना सीखेंगे। ये सारे ऑब्जर्वेशंस हमें मैनुअली करने होते हैं। Free content writing tips by chat GPT. हम सभी जानते हैं चैट जीपीटी एक कमाल का एआई टूल है जो आपकी कंटेंट राइटिंग में हेल्प करता है। तो चैट जीपीटी की हेल्प से हम कैसे कंटेंट आइडियाज जनरेट करेंगे ताकि आप उसके ऊपर कंटेंट लिख करके अदर सक्सेसफुल ब्लॉग्स को ईजिली आउट रैंक कर सको। देन आफ्टर blogger प्लेटफॉर्म हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। गूगल का free of cost blogging platform है जिस पर आपको डोमेन होस्टिंग का खर्चा भी नहीं आता है। उसके बाद हम फर्स्ट पोस्ट को पब्लिश करना सीखेंगे, एक पोस्ट कैसे लिखी जाती है, आप अपने ब्लॉग का डिजाइन कैसे चेंज करते हो, टेम्पलेट्स कैसे अप्लाई करते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। Designing copyright free images for blog. अब ब्लॉग है तो उसमें इमेजेस भी हमें पुट करनी होती हैं। अगर आप डायरेक्टली गूगल इमेजेस डाउनलोड करके अपलोड कर दोगे तो कॉपीराइट का इशू आ सकता है। मैं आपको बताऊंगा आप hundred percent copyright free images कैसे डिजाइन कर सकते हो, और इसके लिए आपको किसी भी तरह ग्राफिक डिजाइनिंग स्किल की जरूरत नहीं है, फोटोशॉप वगैरह की जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ने वाली है। तो ये तो हमारा फ्री मेथड रहेगा। इसके बाद हम चेक करेंगे पेड मेथड। अब पेड मेथड है बेसिकली भाई आपके पैसे लगेंगे तो नो डाउट फ्री वाले मेथड से थोड़ा बेटर ही होगा, है ना। तो पेड मेथड में हम SEMrush के थ्रू कीवर्ड रिसर्च करना सीखेंगे इन डेप्थ। SEMrush एक प्रीमियम टूल है, महंगा टूल है, लेकिन नो डाउट जो बड़े ब्लॉगर्स हैं वो कहीं ना कहीं इसी टूल की वजह से आज बड़े ब्लॉगर बने हैं। कभी वो छोटे ब्लॉगर थे, कभी उन्होंने स्टार्टिंग की थी, लेकिन ये एक ऐसा टूल है जो इन डेप्थ आपको कीवर्ड रिसर्च करने की फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। आप एक कीवर्ड टाइप करोगे तो मल्टीपल कीवर्ड वेरिएशंस देता है, किस कीवर्ड पे कितना कॉम्पिटिशन है, कितना सर्च वॉल्यूम है, ट्रेंडिंग है कि नहीं है, सारी चीज़ ये आपको दिखाएगा। तो अभी इसको हम यूज़ करना सीखेंगे और SEMrush tool को दो हफ्ते तक यानी 14 डेज तक आप 100% फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर सकते हो। उसका ऑफर लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, बिल्कुल 100% फ्री रहेगा, आप इजीली जाके साइन अप कर लेना। और SEMrush कैसे यूज़ करना होता है वो अभी इस वीडियो में आगे हम देखेंगे। अब इसी टूल की हेल्प से हम कॉम्पिटिटर्स की एनालिसिस करना भी सीखेंगे। मान लीजिए आप इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में ब्लॉगिंग कर रहे हो, तो जो दूसरे लोग हैं जो इलेक्ट्रॉनिक्स निश में काम कर रहे हैं, उनका ब्लॉग ऑलरेडी रैंक कर रहा है, तो बेसिकली उनको एनालाइज करना सीखेंगे, उन्होंने कैसे शुरुआत की, कौन से कीवर्ड्स हैं, किस तरह का आर्टिकल लिखते हैं, ये हम सब पेड टूल की हेल्प से करने वाले हैं। इसके बाद हम अपना ब्लॉग सेटअप करेंगे। तो यहाँ पर हम WordPress प्लेटफॉर्म यूज करेंगे। WordPress 100% free of cost platform है, लेकिन आपको डोमेन नेम और होस्टिंग में इन्वेस्टमेंट करना होता है। अब चूंकि भाई कहीं पे अगर आपके पैसे लग रहे हैं तो नो डाउट फ्री से थोड़ा बेटर होगा। तो कैसे बेटर हो सकता है, कौन सा प्लेटफॉर्म आपको चूज करना चाहिए, वो हम आगे भी डिस्कस करने वाले हैं। देन आफ्टर हम WordPress में पोस्ट को पब्लिश करना सीखेंगे, थोड़ा बहुत ऑन पेज SEO इश्यूज भी फिक्स करेंगे। फिर एट लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि फ्री मेथड यानी कि blogger जो है और पेड मेथड जैसे कि WordPress प्लेटफॉर्म है, दोनों में से बेटर कौन सा प्लेटफॉर्म है, आपको किस पे ब्लॉगिंग शुरू करनी चाहिए। क्योंकि ब्लॉगिंग कोई मजाक तो है नहीं, आप कंटेंट राइट करोगे, आप रियल मेहनत करोगे तो उसका रिजल्ट भी आना चाहिए, उससे इनकम जनरेट भी होनी चाहिए। तो शुरुआत आपको कहां से करनी चाहिए, आपको क्या थोड़े पैसे खर्च करके ब्लॉग स्टार्ट करना चाहिए या आपको स्टार्टिंग में फ्री ब्लॉग शुरू करना चाहिए, वो सारी चीज़ें हम डिटेल में समझेंगे। और मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे क्राइटेरियाज यहाँ पे आपके लिए रेडी रखे हैं जिससे आप इजीली कंपेयर कर पाओगे कि blogger प्लेटफॉर्म आपके लिए सही रहेगा या WordPress. तो मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई Saddam Kassim. अगर फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आना हुआ है, प्लीज चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। एट दी एंड अगर वीडियो पसंद आए तभी लाइक कीजिएगा। तो विदाउट फर्दर डिले चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब हमारे प्लान के हिसाब से सबसे पहले हम एक निश चूज करेंगे। निश क्या होता है? आपके ब्लॉग का टॉपिक। आपको एक ऐसा टॉपिक चूज करना होगा जिसमें आपको थोड़ा बहुत अच्छा नॉलेज है, आप लिखने में इंटरेस्टेड रहते हो और उसी टॉपिक के बारे में आप सारे आर्टिकल्स राइट करते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको स्पोर्ट्स में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो आप एक स्पोर्ट्स ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, उसमें आप सिर्फ स्पोर्ट्स के बारे में लिखोगे। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट है तो आप सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स के बारे में लिखोगे। तो ये बेसिकली निश कहलाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, या आप यूं कह लो न्यूज़ हो गया। अगर आपने एक न्यूज़ ब्लॉग स्टार्ट किया है तो न्यूज़ भी एक निश कहलाएगा। तो आपको पहले चूज करना होता है कि आपके ब्लॉग का निश क्या होगा। हम हर एक चीज़ के बारे में अपने ब्लॉग में नहीं लिखेंगे, अदरवाइज गूगल स्टार्टिंग में पहचान ही नहीं पाएगा कि आप किस टॉपिक के बारे में आर्टिकल्स लिखते हो। तो ऐसे ब्लॉग को इंडेक्स होने में, रैंक होने में बहुत टाइम लगता है। अब हम फाइंड आउट करते हैं कि आप निश कैसे चूज करोगे। तो देखिए, आजकल हमेशा सभी लोग रेकमेंड करते हैं कि आपको माइक्रो निश चूज करना चाहिए। अब यहां पर मैंने दो निश आपके लिए रखे हैं, जैसे एक इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, दूसरा स्पोर्ट्स हो गया। ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स एक ब्रॉड निश कहलाएगा, स्पोर्ट्स भी एक ब्रॉड निश है। ब्रॉड मतलब बहुत बड़ा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? ऐसा इसलिए कह रहा हूं, इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर भी कई सारे डिफरेंट डिफरेंट निश आते हैं, जैसे कि मोबाइल फोन्स, वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट है, कंप्यूटर्स वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट है, लाइटिंग वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स का पार्ट है। तो मतलब एक इलेक्ट्रॉनिक कैटेगरी के अंदर या एक इलेक्ट्रॉनिक निश के अंदर कई सारे माइक्रो निश भी आते हैं। इसे हम माइक्रो निश कहेंगे। मोबाइल फोन, आप सिर्फ मोबाइल फोन को लेकर के ही सारे आर्टिकल्स लिख सकते हो, अपने ब्लॉग पे सिर्फ मोबाइल फोन्स के बारे में लिखते हो, चाहे वो आईफोन है चाहे वो सैमसंग का फोन है, फोन्स के बारे में सिर्फ आर्टिकल लिखोगे तो वो माइक्रो निश ब्लॉग कहलाएगा। इसी तरह से अगर आप सिर्फ कंप्यूटर्स के बारे में अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हो तो कंप्यूटर्स आपका माइक्रो निश आइडिया हो जाएगा, आप सिर्फ कंप्यूटर्स के बारे में लिखते हो। अब मोबाइल फोन है या कंप्यूटर है, ये भी काफी ज्यादा वास्ट फील्ड है, इसे हम माइक्रो निश जरूर कहेंगे, लेकिन मोबाइल फोन के अंदर भी कई सारे नैनो निश आते हैं। जैसे कि अब मोबाइल फोन में आप सिर्फ डेटा केबल के ऊपर ही एक पूरा ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो, जिसमें आप सिर्फ डेटा केबल्स के बारे में लिखते हो, या फिर टेम्पर्ड ग्लास है, ये भी मोबाइल का ही पार्ट होता है, आप सिर्फ टेम्पर्ड ग्लास के बारे में आर्टिकल्स लिख सकते हो। अगर हम कंप्यूटर्स की बात करें तो कंप्यूटर्स में भी हार्ड डिस्क हो सकती है एक नैनो निश, आप सिर्फ हार्ड डिस्क के बारे में लिखोगे आर्टिकल, सिर्फ हार्ड डिस्क के बारे में, एफिलिएट सेल्स अच्छी खासी जनरेट हो सकती हैं। या फिर आप रैम, कंप्यूटर में रैम लगती है, आप उसको भी लेकर के एक नैनो निश ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो। इसी तरह से अगर स्पोर्ट्स की बात करें, भाई स्पोर्ट्स में क्रिकेट भी होता है, स्पोर्ट्स में टेनिस भी होता है, स्पोर्ट्स में फुटबॉल भी होता है, तो ये सारे इसके माइक्रो निश कहलाएंगे। आप चाहो तो सिर्फ टेनिस के ऊपर पूरा एक ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो या सिर्फ फुटबॉल के ऊपर, लेकिन फुटबॉल भी माइक्रो निश आइडिया है, इसमें भी थोड़ा बहुत कॉम्पिटिशन आज की डेट में बढ़ गया है, क्योंकि हर एक blogger माइक्रो निश को टारगेट करने लगा है। तो अब हम माइक्रो निश से भी और ज्यादा आगे बढ़ेंगे, हम नैनो निश टारगेट करेंगे, जैसे कि फुटबॉल शूज। अब फुटबॉल में ही फुटबॉल शूज भी हो सकते हैं या फुटबॉल की एक्सेसरीज हो सकती हैं, आप उस टॉपिक को चूज करके अपना ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो। ठीक है, तो ये बेसिकली एक पूरा निश आइडिया है। आप चाहो तो इस वीडियो को रोक करके इसका पूरा स्नैपशॉट ले लो, आपको मालूम होना चाहिए माइक्रो निश क्या होता है, ब्रॉड निश क्या होता है, नैनो निश क्या होता है, तो इससे आपका हमेशा आइडिया क्लियर रहेगा। अब आगे चलते हैं, हम यहाँ पे बेसिकली जो निश चूज करने वाले हैं वो है एपीके। अब ये एपीके क्या होता है? जो आप एंड्रॉइड फोन्स में सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हुए गेम्स को इंस्टॉल करते हो, उस सॉफ्टवेयर का एक्सटेंशन जो होता है वो है डॉट ए पी के। तो मोस्टली लोग आज की डेट में dot A P K files Google पे सर्च करते हैं, किसी भी सॉफ्टवेयर की फाइल को डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं, इस पे सर्चेस बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन सिर्फ मैं आपसे कह दूं तो उस पर बिलीव नहीं करना है, हम रियल रिजल्ट्स देखेंगे। तो आपको सिंपली गूगल पे जाना है और यहाँ पे अब हमारा नेक्स्ट पार्ट शुरू होता है फ्री कीवर्ड रिसर्च मेथड। ठीक है, अब हम कीवर्ड रिसर्च करना सीखेंगे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। गूगल में आपको टाइप करना है गूगल ट्रेंड्स। ठीक है, ये गूगल की एक सर्विस है जो बेसिकली आपको बताती है कि लेटेस्ट ट्रेंड में अभी क्या चल रहा है। सबसे पहले वेबसाइट है ट्रेंड्स डॉट गूगल डॉट कॉम, इसे आप ओपन करोगे।
ओके, अब यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं, इस टेक्स्ट को हटाएंगे और लिख देते हैं ए पी के, ठीक है। इसके बाद आप एक्सप्लोर कर दो। नाउ अभी यहाँ पे देखो ये ट्रेंड आपको दिखा रहा है, कब का ट्रेंड है, कल का है, पास्ट डे, और ये गूगल सर्च का है। आप यहाँ पर देखो वेब सर्च लिखा है ना, ये गूगल सर्च पे अब ये ट्रेंडिंग में है, मतलब काफ़ी ज़्यादा लोग सर्च कर रहे हैं। लेकिन अब एपीके फाइल तो बहुत सारी होती है ना, बहुत different different type of softwares हैं, तो कौन सी एपीके फाइल लोग सर्च कर रहे हैं उसका डेटा आपको नीचे मिलेगा। तो यहाँ पर हम चलते हैं, ये देखो टॉर ड्रॉइड एपीके, ये टॉरड्रॉइड एपीके कोई सॉफ्टवेयर वगैरह होगा मोबाइल का। अभी यहाँ पर देखो इसकी सर्चेस कितनी ज़्यादा बढ़ी है, एक हज़ार पचास परसेंट ज़्यादा सर्चेस बढ़ी हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर, है ना। इसको एक बार हम क्लिक करते हैं। सो, अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं ये कल का ट्रेंड है, काफ़ी ज़्यादा सर्चेज रही हैं इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए टॉरड्रॉइड एपीके। इसे हम यहाँ से कॉपी करेंगे, ठीक है। अभी ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको लोग बहुत ज़्यादा गूगल पे सर्च कर रहे हैं। अब हम चलते हैं ए एच रेफ्स पे, तो आपको सिंपली ये यूआरएल ओपन करना है, ए एच रेफ्स कीवर्ड जनरेटर, ठीक है। इस यूआरएल को मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप चाहो तो इसको नोट भी कर लो। ये बेसिकली एक फ्री कीवर्ड जनरेटर टूल है, यहाँ से हम कीवर्ड आइडियाज निकाल सकते हैं। आपको सिंपली पेस्ट कर देना है। अच्छा, एक चीज और मुझे यहाँ पे चेक करनी है कि हमारा जो कंट्री है ना वो इंडिया सेलेक्टेड है। देखो इंडिया में बेसिकली ये कीवर्ड बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है, तो यहाँ से आप कंट्री भी चेंज करके चेक कर सकते हो कि वर्ल्ड वाइड इस पर्टिकुलर कीवर्ड के कितने ज़्यादा डाउनलोड्स हैं, इंडिया में कितने हैं, मतलब सर्चेस वगैरह कितनी है बेसिकली। तो यहाँ पे कंट्री आपको अपने हिसाब से चूज करना होता है। अब यहाँ पर मैं क्या करूंगा, इंडिया टाइप करूंगा, ताकि ए एच एफ पे हम देखेंगे इस पर्टिकुलर कीवर्ड के कितने ज़्यादा सर्चेस वगैरह आ रहे हैं। फाइंड कीवर्ड्स पे क्लिक करते हैं, मेरे हिसाब से कुछ भी नहीं आएगा यहाँ पे देखना, यहाँ पे बहुत कम दिखाएगा क्योंकि एच के पास अभी उतना ज़्यादा डेटा आया नहीं है। देखो यहाँ पे टॉर्ड्रॉइड एपीके ये एक कोई सॉफ्टवेयर वगैरह है जिसका सर्च वॉल्यूम ढाई हज़ार दिखा रहा है, कीवर्ड डिफिकल्टी बिल्कुल जीरो दिखा रहा है, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है ना जिसको गूगल पे लोग बहुत ज़्यादा भी सर्च कर रहे हैं, लेकिन नया नया टॉपिक है तो नो डाउट अभी ज़्यादा ब्लॉगर्स ने इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आर्टिकल्स लिखे नहीं है। अब खाली ऐसे ही हम इस पर बिलीव नहीं करेंगे कि आपको एच पे कीवर्ड डिफिकल्टी जीरो मिल गई, सर्च वॉल्यूम ढाई हज़ार का, तो फटाफट इस पर हम लिख देंगे और रैंक हो जाएंगे, ऐसा नहीं। आपको थोड़ा मैनुअल एनालिसिस भी करना होगा। तो हमारे प्लान में नेक्स्ट चीज़ क्या है, free content writing tips by observing other blogs, ठीक है। तो अब हम वापस गूगल पे चलते हैं और हम ऑब्जर्व करेंगे कि इस पर्टिकुलर कीवर्ड पे जितने भी आर्टिकल्स रैंक हो रहे हैं उन्होंने किस तरह का कंटेंट लिखा है। ओके, तो अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं गूगल प्ले का सबसे पहला रिजल्ट है, इसे ओपन करते हैं न्यू टैब में। इसके बाद एपीके प्योर का कोई सब डोमेन है, इन्होंने भी इस पर्टिकुलर ऐप के बारे में लिखा है, एक अप टू डाउन भी है, एक डाउनलोड डॉट I T है, तो इसे ओपन करते हैं न्यू टैब में। सो अभी राइट now मैंने यहाँ पे देखा गूगल प्ले स्टोर पे इस पर्टिकुलर ऐप को शायद हटा दिया गया है, जिसकी वजह से गूगल पे लोग, मतलब गूगल वेब सर्च में लोग जाकर के अब इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर का एपीके फाइल डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि गूगल प्ले स्टोर पे अब ये सॉफ्टवेयर लोगों को मिल नहीं रहा है। और यही वजह है कि एक हज़ार परसेंट से ज़्यादा इसकी सर्चेज अभी बढ़ गई हैं, ये बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में आ चुका है, क्योंकि गूगल प्ले स्टोर पर अब ये लिंक अवेलेबल नहीं है, ये सॉफ्टवेयर अवेलेबल नहीं है, वरना पहले लोग गूगल प्ले स्टोर पर डायरेक्टली जाके वहां से डाउनलोड करते थे। तो अगर आपके पास इस फाइल का जुगाड़ हो जाता है तो आप अपने ब्लॉग पे इस फाइल का डाउनलोड लिंक कुछ इस तरह से रख सकते हो। देखो जैसे इन्होंने लिखा हुआ है ना टॉरड्रॉइड टॉरेंट डाउनलोडर वगैरह, ये एक सॉफ्टवेयर है जो टोरेंट डाउनलोडर है। इन्होंने सॉफ्टवेयर के बारे में सब कुछ लिखा है, कितना वोट्स मिला हुआ है, प्रोग्राम लाइसेंस क्या है, पेड है या फ्री है, किसने बनाया है, वर्जन क्या है, थोड़ा बहुत उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के बारे में इन्होंने लिख दिया है। नीचे एडवांटेजेस या डिसएडवांटेजेस, हम प्रॉस कॉन्स भी कहते हैं, वो भी इन्होंने यहाँ पे लिखा है। और देखो ये ईजिली फर्स्ट पेज पे रैंक भी कर रहे हैं। अब आप खुद समझो, ये एक ऐसा कीवर्ड है टॉड्रॉइड एपीके जिसकी सर्च वॉल्यूम या आप यूं कह लो इसकी ट्रेंडिंग सर्चेस 1000% से ज्यादा बढ़ गई हैं लास्ट 24 आवर्स में। तो अगर आप इसके ऊपर एक आर्टिकल लिख देते हो तो बहुत ज्यादा ट्रैफिक आपको मिल सकता है। अब यहां पर डाउनलोड लिंक देखो दिया हुआ है, जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस वेबसाइट के पास, मतलब जो भी इसका ओनर है उसके पास ये फाइल पहले से रही होगी। आप यहां पर देखो स्टार्ट डाउनलोड का इसने लिंक दिया हुआ है, क्लिक करने में ये फाइल आपके पास डाउनलोड हो जाएगी। आप अपने पास डाउनलोड कर लेना, फिर अपने ब्लॉग में भी इसी तरह से अपलोड करके आप यूजर्स को प्रोवाइड करवा देना। देखो एपीके फाइल डाउनलोड हो रही है ये, है ना, टॉड्रॉइड टोरेंट डाउनलोडर एपीके। तो ये बेसिकली एक तरीका है कि आप इस तरह का ब्लॉग भी स्टार्ट कर सकते हो और इस तरह के ब्लॉग पे एडसेंस का अप्रूवल भी मिलता है। थोड़ी बहुत चीजों का आपको ध्यान रखना होगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। प्लस आप एफिलिएट सेल्स जनरेट कर सकते हो। आजकल जो मोबाइल एप्लीकेशंस होती है ना, अगर आप उनको अपने एफिलिएट लिंक के जरिए इंस्टॉल करवाते हो तो बहुत तगड़ा पैसा आप कमा सकते हो। तो एफिलिएट सेल्स बहुत ज्यादा जनरेट होती है एपीके टाइप के ब्लॉग्स के ऊपर, ठीक है। तो हमें बेसिकली अपना निश तो मिल चुका है एपीके। कीवर्ड रिसर्च करना मैंने आपको बता दिया है with the help of Google Trends. अभी राइट now हमारे पास ये एक कीवर्ड है, ठीक है, इसे मैं कॉपी कर लेता हूं और हम एक एक्सेल फाइल ओपन करेंगे। ओके, अब यहां पर हम लिख देंगे कीवर्ड, जो हमारे पोस्ट के लिए कीवर्ड रहने वाला है वो है टॉड्रॉइड एपीके, ठीक है। अभी इस एक्सेल फाइल को आपको ओपन रखना है। अब हमारा अगला प्लान क्या है? नेक्स्ट प्लान है free content writing tips by Chat GPT. अब हम चैट जीपीटी की हेल्प से कंटेंट राइटिंग टिप्स लेंगे। चैट जीपीटी आपको कंटेंट राइट करके भी देता है, या हम यूं कह लें आपको अच्छे कंटेंट आइडियाज देता है जो आप दूसरों से बेहतर लिख सकते हो। तो आपको चैट जीपीटी की वेबसाइट ओपन करनी है। सिंपली या तो गूगल पे जाइएगा, मेरे पास ऑलरेडी चैट जीपीटी का अकाउंट है। आप यहाँ पे टाइप करना चैट जीपीटी, तो सबसे पहला लिंक आपको मिलेगा chat dot open A I dot com. इस लिंक को आप जैसे ही ओपन करोगे ना तो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको साइन अप कर लेना है। चैट जीपीटी का फ्री वर्जन हम यहाँ पर यूज करेंगे। अब यहाँ पे इसको हम एक प्रॉम्प्ट देंगे जिसे हम कमांड भी कहते हैं। I want to write a blog post on double quotes में how to download Tordroid APK, ये हमने एक टाइटल दे दिया, ठीक है। The focus keyword is Tordroid APK, ये हमारा मेन कीवर्ड है। Can you help me to plan the blog post content, ठीक है। एंटर आप पुश करो। अब ये आपकी हेल्प करेगा कंटेंट की प्लानिंग में कि आपको पहले क्या लिखना चाहिए, बाद में क्या लिखना चाहिए। देखो सब कुछ यहाँ पे दे रहा है ये, है ना। सबसे पहले इसने कहा है, टाइटल दे दिया आपको how to download Tordroid APK, जो हमने इसको टाइटल दिया था। इसके बाद ये कह रहा है कि पहले आप इंट्रोडक्शन लिखो इस सॉफ्टवेयर के बारे में, ब्रीफली इंट्रोड्यूस करो टॉड्रॉइड को, उसके बाद मेंशन करो पॉपुलैरिटी कितनी क्या है। देन आफ्टर कंटेंट में आपको सजेस्ट करता है कि पहले यहाँ पे मेंशन करो what is Tordroid APK, Is Tor dot A P K available in Google Play Store, ये सारी चीज़ें आप लिखो। मतलब देखो हेडलाइंस अगर आप यहाँ से आप कवर अप करोगे ना, और उस हेडलाइन के अंदर ही आपको साफ साफ बता रहा है आपको किन किन चीज़ों को कवर अप करना है, तो वो सारी चीज़ें आप कवर अप कर दो। जैसे यहाँ पे ये कह रहा है कि इस पॉइंट के अंडर में आपको लिखना है provide step by step instructions for different Android versions. मतलब आप proper step by step instruction लिखो इस पर्टिकुलर पॉइंट के अंदर कि डिफरेंट डिफरेंट जो एंड्रॉइड के वर्जन्स आते हैं उस पर ये सॉफ्टवेयर कैसे इंस्टॉल होगा। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से ना ये आपको पूरा एक कंटेंट प्लानिंग करके देता है। फिर इसने फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस भी दिए हैं। अब आप एक एक पॉइंट को एक्सप्लेन कर सकते हो। अब यहाँ पर बेसिकली मैं क्या करूंगा, चैट जीपीटी से कहूंगा भाई कि आप हर एक पॉइंट को खुद से एक्सप्लेन कर दो। अब चूंकि chat GPT AI written content है तो गूगल पे रैंक होने में दिक्कत होती है। हम सभी जानते हैं एआई रिटन कंटेंट को आप डायरेक्टली कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते हो, आपको इसको प्रॉपर तरीके से, अ, you know human friendly बनाना होगा। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि आप इस पूरे कंटेंट को ह्यूमन फ्रेंडली भी कैसे बना सकते हो। तो यहां पर बेसिकली मैं फिर से इसको एक कमांड दूंगा या प्रॉम्प्ट दूंगा, please explain each of these points with proper heading structure. ठीक है, मैंने इसको कमांड दिया भाई हर एक पॉइंट को एक्सप्लेन करो प्रॉपर हेडिंग के साथ में। अब देखो इसने पूरा कंटेंट हमारे लिए लिखना शुरू कर दिया है। मैं जानता हूं आपको लग रहा होगा ये कंटेंट लिखवाने का फायदा क्या है, अभी आपको बताऊंगा मैं इसका फायदा क्या है। आप डायरेक्टली यहां से कंटेंट को कॉपी कर लेना। इसके बाद हम इस पूरे कंटेंट को पैराफ्रेज करेंगे। पैराफ्रेज का मतलब ये होता है सेंटेंस का मीनिंग सेम निकलेगा लेकिन वर्ड्स बदल जाएंगे, जिससे गूगल ये नहीं पहचान पाएगा कि एआई रिटर्न कंटेंट है ये या डुप्लीकेट कंटेंट, ये हंड्रेड परसेंट यूनिक बन जाएगा। देखो इसने पूरा कंटेंट हमारे सामने लिख दिया है, हर एक पॉइंट को प्रॉपरली एक्सप्लेन किया है। अब आप क्या करोगे, सबसे पहले इस इंट्रोडक्शन वाली लाइन को यहां से कॉपी कर लो। ठीक है, कॉपी किया। अब आपको एक वेबसाइट ओपन करनी है, Saddam Kassim dot com forward slash quill B O T. ये लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बेसिकली एक पैराफ्रेजिंग टूल है, इस टूल की हेल्प से आप पूरे सेंटेंस को रीराइट करवा सकते हो, जिसे हम पैराफ्रेज भी कहते हैं। सेंटेंस का मीनिंग नहीं बदलेगा, मीनिंग सेम रहेगा, लेकिन ये पूरा हंड्रेड परसेंट यूनिक हो जाएगा। तो आपने जो टेक्स्ट कॉपी किया है उसे आप यहां पर पेस्ट करोगे। जो फ्री वर्जन होता है ना इस क्विल बोट का, अभी right now free version use कर रहे हैं, इसमें आप एक बार में एक सौ पच्चीस वर्ड्स मैक्सिमम पैराफ्रेज कर सकते हो। फिर आपको इसको रिमूव करके दूसरा पैराग्राफ कॉपी पेस्ट करना है, फिर पैराफ्रेजिंग करेंगे। ठीक है, तो अभी बावन वर्ड्स बचे हैं, कोई बात नहीं है। हमने एक पैराग्राफ यहाँ कॉपी किया है, पैराफ्रेज पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे देखो पूरा का पूरा कॉन्टेंट पैराफ्रेज हो जाएगा, यानी कि वर्ड्स चेंज हो जाएंगे लेकिन मीनिंग पूरे सेंटेंस का सेम निकलेगा। बस हमें कुछ देर यहाँ पे वेट करना होता है। सो, अभी आप यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो ओरिजिनल सेंटेंस था वो क्या था, in today's digital age downloading torrents has become an integral part of our online presence. तो यहाँ पर इस टूल ने क्या लिख दिया है इस पूरे सेंटेंस को, downloading torrents has become a fundamental aspect of our online presence in the current digital era.
मीनिंग बिल्कुल सेम लग रहा है। अब अगर आपको लगता है इसमें से कोई एक ऐसा वर्ड है जो सही नहीं बैठ रहा है तो आप उसका सिनोनिम भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि फंडामेंटल एस्पेक्ट्स मुझे कुछ सही नहीं लग रहा है, मैं सिंपली इस पर क्लिक करूंगा तो देखो यहाँ पे काफ़ी सारे अदर ऑप्शंस आ जाएंगे। मतलब इस वर्ड को हम रिप्लेस कर सकते हैं इनमें से किसी भी पर्टिकुलर सेट ऑफ वर्ड से, लेकिन मीनिंग सेम रहेगा, मीनिंग बदलेगा नहीं। जैसे यहाँ पे लिखा है एन इंपॉर्टेंट पार्ट, मैं क्लिक करूंगा देखो सेंटेंस अभी भी चेंज नहीं होगा। Downloading torrents has become an important part हो गया। ये थोड़ा सा ह्यूमन फ्रेंडली सेंटेंस हो गया यहाँ पे, है ना। तो बेसिकली आप क्विल बोर्ड की हेल्प से पैराफ्रेज कर सकते हो हर एक पैराग्राफ को, लेकिन ध्यान रखिएगा फ्री वर्जन में आप सिर्फ 125 वर्ड्स तक ही एक बार में पैराफ्रेज कर पाओगे। अगर आपके पास बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, बहुत ज़्यादा काम है ब्लॉगिंग का, तो फिर आप इसका पेड वर्जन भी ले सकते हो, उसे आप अपग्रेड भी कर सकते हो। अपग्रेडिंग का प्राइस भी बहुत कम है, मिनिमल है, बहुत ही कम है। यहाँ पर आप देखो फ्री वर्जन तो ये रहा जिसमें आप 125 वर्ड पैराफ्रेज करते हो, वहीं आप प्रीमियम में अनलिमिटेड वर्ड्स को पैराफ्रेज कर सकते हो। और I think ये दस डॉलर के आसपास लेता है, पाँच या दस डॉलर पता नहीं मुझे, बहुत कम लेकिन इसका फीस है। तो यहाँ पर एक बार मैं देख लेता हूँ कितना प्राइस है इनका, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे पाँच दस डॉलर भी नहीं है, four point one seven dollar per month का चार्ज है इनका एनुअल अगर आप प्लान लेते हो तो, जिसमें आप अनलिमिटेड पैराफ्रेजिंग कर सकते हो, unlimited custom and pre defined modes है, यहाँ पे सिनोनिम स्लाइडर भी आपको मिल जाता है, 6000 वर्ड समराइजर भी है, प्रोसेसिंग सुपर फास्ट होगी, मतलब आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा, प्लेगरिज्म चेकर भी है, 20 पेजेस पर मंथ आप डुप्लीकेट कंटेंट को चेक भी कर सकते हो। टोन इनसाइट से आप ह्यूमन टोन ले सकते हो, रोबोटिक टोन है या फ्रेंडली टोन है, इस टाइप के टोन के ऑप्शंस भी आपको इस पर्टिकुलर प्रीमियम वर्जन में मिल जाएंगे। तो लिंक मैंने पहले तो फ्री वाले वर्जन का वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां पे लिंक पे क्लिक करके आप पहले फ्री वर्जन यूज करके देखना। जब आपको लगे ना कि हाँ प्रीमियम वर्जन की मुझे जरूरत है, तभी प्रीमियम वर्जन में जाना। प्रीमियम वर्जन का प्राइस भी काफ़ी कम है, ठीक है। तो वापस चलते हैं। अब मुझे इस पर्टिकुलर सेंटेंस को यहाँ से कॉपी कर लेना। देखो कॉपी फुल टेक्स्ट का ऑप्शन है, मैंने कॉपी कर लिया, ठीक है। अब हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल ओपन करेंगे। मैं मैक में हूँ तो यहाँ पे पेजेस यूज़ करूंगा। आपके पास माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फाइल ज़रूर होगी, उसे ओपन करिएगा और यहाँ पर हम कंटेंट को प्रॉपर तरीके से लिखना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले मैं टाइटल दूंगा। यहाँ पे टाइटल क्या था, how to download और क्या नाम है, Torrdroid, T O double R D R O I D A P K file, ऐसा कुछ टाइटल दे दिया है। इसके बाद अब आते हैं कंटेंट, ठीक है। तो कंटेंट में सबसे पहला हो जाएगा इंट्रोडक्शन, ठीक। इंट्रोडक्शन के अंदर हमने ये वाला कंटेंट पेस्ट कर दिया जो हमने यहाँ से लिखवाया हुआ है। अब एक एक करके आप क्या करना, जितना भी कंटेंट आप पैराफ्रेज करवाओगे ना, सबको अपनी फाइल में लिखते चलना। तो मैं फिलहाल एक काम करूंगा, मैं तो सीधा चैट जीपीटी कंटेंट ही कॉपी पेस्ट कर देता हूँ, बट आप पैराफ्रेज्ड कंटेंट को ही लिखोगे। तो यहाँ से मैं इस पूरे कंटेंट को एक बार में कॉपी कर लेता हूँ। ओके, इसके बाद आपको वर्ड फाइल ओपन करनी है और यहाँ पे आपको अपना पूरा कंटेंट लिख लेना है। मैंने तो हालांकि कॉपी पेस्ट किया है, बट आप पैराफ्रेज करके ही लिखना, ठीक है। नाउ अब हमारा अगला स्टेप है that we have to sign up for the Blogger platform. अब blogger क्या है? blogger गूगल की तरफ से एक फ्री सर्विस है जिसपे आप ब्लॉग सेटअप कर सकते हो। आपकी डोमेन कॉस्ट भी बच जाती है, आपकी होस्टिंग कॉस्ट भी बच जाती है। अभी क्या फायदे क्या नुकसान है वो आगे समझेंगे, पहले हम ब्लॉग को सेटअप कर लेते हैं। तो अदर टैब्स को तो फिलहाल एक काम करेंगे, हम सबको बंद कर देंगे।
अब गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे आपको टाइप करना है blog S P O T dot com, blog spot dot com. तो सबसे पहली वेबसाइट आपको दिख रही है ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम, इसे आप ओपन कर लोगे। ओके, इसके बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर पे साइन इन का बटन मिलेगा, सिंपली इस पर क्लिक करना। आपके पास कोई एक जीमेल अकाउंट होना चाहिए, उस जीमेल अकाउंट के थ्रू आप यहाँ पर साइन अप करोगे। तो मैं यहाँ पे कोई एक जीमेल अकाउंट यूज़ कर लेता हूँ, जैसे ये वाला एक जीमेल अकाउंट है मेरे पास। नाउ अब इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। फिलहाल इस पॉपअप को बंद कर देते हैं। यहाँ पर आपको अपने ब्लॉग को एक नाम देना होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे इसको नाम दे देता हूँ ए पी के डाउनलोडर, या ऐसा कुछ दे देते हैं माई ए पी के ब्लॉग, ठीक है। देन आफ्टर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें ब्लॉग के लिए एक एड्रेस भी सेट करना है। एड्रेस यानी कि जो डोमेन नेम होगा हमारे ब्लॉग के लिए, तो आप ऐसा कुछ यहाँ पे दे सकते हो my A P K blog dot blogspot dot com हमेशा लगा रहेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर आप देखो एक मैसेज आ गया, sorry this blog address is not available. ये ऑलरेडी किसी ने पहले से ले रखा है my A P K dot blogspot dot com. एक बार मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ, my A P K dot blogspot dot com. ये सब डोमेन पहले से किसी और ने को ले रखा है ना कुछ, ये आई थिंक, uh, बांग्लादेशी भाषा शायद लग रही है मुझे, तो ये डोमेन नेम तो अवेलेबल नहीं है, तो हमें कोई और नाम चूज़ करना होगा। एस करके देखते हैं, ए पी के ब्लॉग्स, ये भी अवेलेबल नहीं है, तो ऐसा कुछ करते हैं ice cream apps ninety nine dot blogspot dot com. ये हमेशा मैं चेक करता हूँ यूज़र नेम, तो यहाँ पे मैंने वही लिया, देखो ये अवेलेबल है। तो अब बेसिकली, अ, जो कंप्लीट ब्लॉग का एड्रेस होगा वो पता है क्या रहेगा, वो रहेगा ice cream apps ninety nine dot blogspot dot com. ये आपका बेसिकली ब्लॉग का यू आर एल रहेगा। अब नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको पूछ रहा है confirm your display name, how do you want your name displayed to readers of your blog. तो आपको अपना नाम यहाँ पे बस पुट कर देना है, Saddam Kassim. जो भी पोस्ट आप राइट करोगे ना, तो वो पोस्ट किसने लिखी है वो नाम डिस्प्ले होगा पोस्ट के नीचे या टॉप कहीं पर भी। तो इसको हमने फिनिश कर दिया, दैट्स इट। तो बेसिक सेटिंग तो चलो हमने ब्लॉग की कर ली है। अभी यहाँ पर आप देखो लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी सारे आपको ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। एक एक ऑप्शन को पहले एक्सप्लोर करते हैं। तो ये दिया हुआ है पोस्ट्स वाला ऑप्शन। पोस्ट वाला अभी सिलेक्टेड देखो ऑरेंज कलर का है। जितनी भी पोस्ट आप लिख दोगे ना वो सारी पोस्ट यहाँ पे लिस्ट फॉर्मेट में दिखाई देगी। अभी तक हमने कोई पोस्ट लिखी नहीं है तो यहाँ पे नो पोस्ट लिख के आ रहा है। एक पोस्ट अभी लिखेंगे तो वो यहाँ पे दिखेगी। देन आफ्टर स्टैट्स, अब स्टैट्स में बेसिकली आप अपने ब्लॉग का ट्रैफिक मॉनिटर कर सकते हो। यहाँ पर आप देखो अभी कोई स्टैट अवेलेबल नहीं है, लेकिन जब आप ब्लॉग पोस्ट पब्लिश करोगे तो जितना भी ट्रैफिक आएगा वो सब आप यहाँ पे मॉनिटर कर पाओगे। कमेंट्स सेक्शन में जितने भी लोग आपके ब्लॉग पोस्ट पे कमेंट करेंगे वो दिखाई देगा। अर्निंग्स में बेसिकली आपकी गूगल एडसेंस की सारी अर्निंग्स ये बाद में दिखाएगा। तो अभी तो एडसेंस अप्रूवल मिलने कोई चांस ही नहीं है, लेकिन फ्यूचर में जब आपको एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा तो वो सारी अर्निंग आप यहीं पर देख पाओगे। पेजेस में आप कुछ पेजेस बना सकते हो अपने ब्लॉग के लिए, कुछ लीगल पेजेस वगैरह होते हैं वो सब बाद में हम देखेंगे। यहाँ पर आप ऐड न्यू पेज करोगे, पेज आप ऐड कर सकते हो। फिर आते हैं लेआउट में।
आपके ब्लॉग का लेआउट कैसा रहने वाला है, तो यहाँ से आप देखो कस्टमाइजेशन कर सकते हो। आपके ब्लॉग पे अभी राइट now सबसे ऊपर सर्च द ब्लॉग यानी सर्च बॉक्स दिखाई देगा, फिर हेडर दिखाई देगा, फिर पेजेस की लिस्ट आ जाएगी जो एज अ मेन्यू दिखाई देती है, उसके बाद ऐड आ जाएगा गूगल एडसेंस का, then after featured post, blog post, ये पूरा स्ट्रक्चर है। तो इसको अभी हम बाद में कस्टमाइज करना भी सीखेंगे। देन आफ्टर थीम पे चलते हैं। अब थीम में आप बेसिकली अपने ब्लॉग का डिज़ाइन चेंज करते हो। जैसे कि अभी राइट now हमारा जो ब्लॉग कैसा दिखाई दे रहा है, मैं यहाँ पे टाइप करूँगा ice cream apps ninety nine dot blog spot dot com, ये हमारे ब्लॉग का यूआरएल है। एंटर पुश करते हैं तो अभी राइट now आप देखना हमारा ब्लॉग कैसा दिखाई देता है। तो अभी कुछ इस तरह का ब्लॉग देखो दिखाई दे रहा है, ये थीम लगी हुई है। हम चाहें तो यहाँ से थीम को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मान लो अगर मैं ये वाली थीम लगाना चाहूँ तो क्लिक करूँगा इसके ऊपर और सीधा अप्लाई कर दूंगा। देखो अप्लाई, न्यू थीम अप्लाइड हो चुकी है। अब हम फिर से इस पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं, डिज़ाइन देखना चेंज हो जाएगा। देखो चेंज हो गया, ब्लैक थीम के साथ में आ गया। तो blogger में बेसिकली कुछ पहले से ही थीम्स दी होती हैं, जो भी थीम आपको सही लगे उस थीम को आप चूज़ कर सकते हो। प्रीव्यू आपको यहीं पे देखो दिखाई देता है। जैसे अगर मान लो ये वाली आप थीम चूज़ करोगे ना, तो ये देखो बेसिकली इस तरह के कॉन्टेंट आपके ब्लॉग पे अरेंज हो जाएगा। तो फिलहाल इसको अभी एज it is छोड़ देते हैं। इसके बाद सेटिंग्स में चलते हैं। सेटिंग्स में काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। जैसे ये टाइटल है, अगर आपको अपने ब्लॉग का टाइटल चेंज करना है, सबसे ऊपर यहाँ पे टाइटल देखो दिखता है ना, ये ब्राउजर टैब के ऊपर माई एपी के ब्लॉग। अगर आपको टाइटल चेंज करना है इस पर क्लिक कर देना और टाइटल को आप बाद में चेंज भी कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आप अपने ब्लॉग के बारे में डिस्क्रिप्शन लिखोगे, बेसिकली आप किस किस चीज़ के बारे में ब्लॉग पोस्ट राइट करते हो। तो यहाँ पर मैं छोटा सा सेंटेंस लिख देता हूँ, this blog is all about downloading A P K files, ठीक है, ऐसा मैंने कुछ लिख दिया। इसके बाद सेव पे क्लिक कर देते हैं, दैट्स इट. ब्लॉग की लैंग्वेज क्या रहने वाली है, इंग्लिश में करोगे हिंदी में करोगे तो वो लैंग्वेज आप यहाँ से चूज कर सकते हो। एडल्ट कंटेंट तो नहीं है ना आपका, तो फिलहाल एडल्ट कंटेंट तो कभी डालना भी मत, वरना गूगल एडसेंस का अप्रूवल कभी नहीं मिलने वाला है। देन आफ्टर यहाँ पे विजिबल टू सर्च इंजन्स, ये ऑप्शन हमेशा सेलेक्टेड होना चाहिए, तभी आपका ब्लॉग गूगल पे दिखाई देगा, अदरवाइज नहीं दिखाई देगा। ये हमारे ब्लॉग का एड्रेस है, देखो ice cream apps ninety nine dot blogspot dot com. किसी भी यूजर को अगर आपको अपना ब्लॉग ओपन करवाना है, कोई फ्रेंड वगैरह है आप उसको दिखाना चाहते हो, तो सीधा उसको ये वाला एड्रेस सेंड कर देना, वो अपने एंड पे आपके ब्लॉग को ओपन कर लेगा। यहाँ पे H T T P S redirect है, ये इनेबल है। अब इस ऑप्शन की हेल्प से आपके ब्लॉग के आगे ये लॉक वाला सिंबल लगा रहेगा, क्लिक करोगे तो लिख के आएगा कनेक्शन सिक्योर, तो ये ऑप्शन भी आपका इनेबल होना चाहिए। गूगल की तरफ से पहले से आपको एसएसएल सर्टिफिकेट मिल जाता है। यहाँ पे ऑथर का नाम वगैरह कुछ दिया हुआ है, नंबर ऑफ पोस्ट कितने हैं, तो maximum post shown on main page, इसका क्या मतलब है? ये जो हमारा मेन पेज है, जब आप कल को पोस्ट राइट करोगे, मान लो आपने 50 पोस्ट राइट किए, तो आपके इस फर्स्ट वाले पेज में मैक्सिमम सिर्फ 7 पोस्ट ही दिखाई देंगे, सेवन, सेवन इतने होते हैं ना, 7 पोस्ट दिखेगा।
अगर आप चाहते हो आपके होम पेज पे सात से ज़्यादा पोस्ट एक टाइम पे दिखाई दे तो आप उस नंबर को यहाँ से चेंज कर सकते हो। आप सिंपली इस पर क्लिक करोगे तो इस नंबर को आप मान लो दस कर दो, तो होम पेज पे आपके दस पोस्ट दिखेंगे, फिर नीचे पेजिनेशन लग जाएगा सेकंड पेज, तो बंदा सेकंड पेज पे क्लिक करेगा तो फिर दूसरे पेज पे दस दिखाई देंगे। इस तरह से चलता है, मतलब पेजिनेशन वगैरह ऐड हो जाता है। देन आफ्टर यहाँ पे कुछ सारे और भी ऑप्शंस दिए हैं, इन सबको हम बाद में चेक करके देखेंगे ना। टाइम जोन यहाँ से आप चेंज कर लेना, आप अपना इंडिया का टाइम जोन लगा लेना। तो यहाँ पे जैसे मैं इंडिया में हूँ, देखते हैं इंडियन टाइम जोन कहाँ पे दिया हुआ है। आई थिंक कोलकाता वगैरह कुछ दिया होगा। सो ये रहा कोलकाता, मैंने सेलेक्ट कर लिया है इंडिया स्टैंडर्ड टाइम, इसे हम सेव कर देते हैं। तो हम जितनी भी पोस्ट राइट करेंगे वो इंडियन टाइम के हिसाब से हमारे फ्रंट पेज पे दिखाई देगी। बाकी कुछ एडवांस ऑप्शन है, इसमें हम बाद में आ सकते हैं, ठीक है। अब पोस्ट राइट करना सीखते हैं। पोस्ट आप कैसे राइट करोगे, देखो यहाँ पे बटन दिया हुआ न्यू पोस्ट का। पहले आप जाना पोस्ट पे ताकि ये बटन आपको हमेशा दिखाई दे। कई बार ऐसा होगा आप पेजेस वाले टैब पे रहोगे ना तो यहाँ पे देखो पोस्ट वाला ऑप्शन गायब हो गया। तो जो ऑप्शन आप यहाँ से चूज करते हो बटन का टेक्स्ट वही चेंज हो जाता है। तो पहले हम पोस्ट को सेलेक्ट करेंगे, न्यू पोस्ट आ गया, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब नया इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो गया। सबसे टॉप पे देखो ये दिया हुआ टाइटल वाला बॉक्स, तो यहाँ पे आप टाइटल को टाइप कर दोगे। टाइटल क्या है, how to download Tordroid APK file. Copy किया मैंने इसको यहाँ से और पेस्ट कर दिया, ये हमारा टाइटल हो गया। इसके बाद कंटेंट आप यहाँ पे राइट करते हो, तो कंटेंट हमारे पास क्या है, ये पूरा का पूरा कंटेंट है। मैं यहाँ से इसे कॉपी करूंगा और इसके बाद हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, दैट्स इट. अब आपको थोड़ी बहुत फॉर्मेटिंग वगैरह करनी है, जैसे देखो टेक्स्ट अभी बिल्कुल प्लेन हो गया एकदम, है ना, कोई हेडिंग वेडिंग सब गायब हो गई है। तो हेडिंग आप कैसे कर लिखोगे, यहाँ पे आपने इस टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, आप चाहो तो इसे बोल्ड कर सकते हो यहाँ से, या फिर आप पैराग्राफ में जा करके हेडिंग अप्लाई कर सकते हो, सब हेडिंग है तो यहाँ पे इसे हम सब हेडिंग बना देते हैं, ठीक है। इसके बाद ये भी एक हेडिंग थी बेसिकली, तो यहाँ पे आप पहले से सेलेक्ट करोगे, पैराग्राफ में जाओगे और इसे आप माइनर हेडिंग बना दो या सब हेडिंग, चलो इसे भी बना दो, ये सब हेडिंग हो गई है। इसके बाद सेकंड सब हेडिंग ये भी दी हुई है तो इसे भी हम ले लेते हैं, ये भी सब हेडिंग है, ठीक है। तो हेडिंग वाइज आप पूरे के पूरे कंटेंट को यहाँ पे स्ट्रक्चराइज कर देते हो। थर्ड पॉइंट कहाँ है, ये रहा थर्ड पॉइंट। ओके, सो मैंने यहाँ पे सारी हेडिंग्स में इस पूरे कंटेंट को डिवाइड किया है। कुछ टेक्स्ट को हम बोल्ड भी कर देते हैं ताकि थोड़ा बहुत कंटेंट हमारा अच्छा लगना भी चाहिए। अब अगर आप इस पोस्ट में कोई इमेज वगैरह इंसर्ट करना चाहते हो तो इमेज कैसे इंसर्ट करते हैं, मान लीजिए मुझे यहाँ पे इस लाइन के बाद एक इमेज लगानी है, तो पहले आप एंटर पुश करोगे, है ना, कर्सर यहाँ ब्लिंक कर रहा है। अब यहाँ पर आप देखो सबसे टॉप पे ये दिया हुआ है मीडिया वाला ऑप्शन, इंसर्ट इमेज, क्लिक करो। अगर आपको फोटो कंप्यूटर से अपलोड करनी है तो आप सिंपली इस ऑप्शन पे जाओगे और डायरेक्टली अपने कंप्यूटर से कोई भी एक फ़ोटो आप अपलोड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे मान लो कोई एक फ़ोटो चूज़ कर लेता हूँ, जैसे साइट ओरिजिन है, चलो ओपन कर लेते हैं और इस इमेज को मैं अपनी पोस्ट में इंसर्ट करवा दूंगा। सेलेक्ट करेंगे और ये इमेज देखो यहाँ पे दिखने लग जाएगी। अलाइनमेंट आप लेफ्ट कर सकते हो, इमेज को सेलेक्ट करोगे सेंटर भी आ जाएगा, इमेज को सेलेक्ट करो आप राइट भी कर सकते हो, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं सेंटर कर देता हूँ, ठीक है। इतना हमने कर लिया। तो ये पोस्ट हम blogger में राइट कर सकते हैं। राइट हैंड साइड पे आप देखो लेबल्स का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे आप कुछ लेबल्स दे सकते हो जिसे हम टैग्स भी कह सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे कीवर्ड टाइप कर देंगे T O double R D R O I D और ए पी के, कॉमा लगा दिया, ठीक है। एक लेबल ये हो गया, दूसरा A P K डाउनलोड, ये भी हो गया। तो इस तरह से आप मल्टीपल लेबल्स यहाँ पे दे सकते हो जिससे गूगल पहचानता है पोस्ट किस बारे में है। परमा लिंक में बेसिकली आपके इस पर्टिकुलर पोस्ट का जो यूनिक यूआरएल होता है वो दिखाई देगा। देखो ये रहा आपके पोस्ट का यूनिक यूआरएल, ये रहेगा। कॉपी करेंगे हम और इसे बाद में भी ओपन करके देखेंगे। देन आफ्टर लोकेशन दिया हुआ है, आप कहाँ से हो। अगर आपने इंडियन ऑडियंस को टारगेट करना है तो अब यहाँ पे I N D I A type कर दो। इसके बाद हम सर्च करेंगे, देखो इंडिया सेलेक्ट हो गया, ठीक है। तो यानी कि अब ये पोस्ट मोस्टली इंडिया के लिए ऑप्टिमाइज्ड है। अदर ऑप्शंस भी आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जैसे रीडर कमेंट्स है। क्या आप चाहते हो कि इस पोस्ट के ऊपर लोग कमेंट करें तो अलाउ कर दो, नहीं चाहते हो तो डू नॉट अलाउ करो, और जो एग्जिस्टिंग कमेंट्स अगर आप उन्हें हाइड करना चाहते हो तो हाइड भी कर सकते हो। बस इतना ही करने के बाद आप सिंपली पब्लिश कर दोगे और कंफर्म कर दो, आपका ये पोस्ट पब्लिश हो चुका है। देखो अब पोस्ट्स में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना, ये, ये टैग आपको दिखाई दे रहा है जिसे हम लेबल भी कहते हैं, और ये पोस्ट हमारा पब्लिश हो चुका है। अब इसका यूआरएल क्या था मैंने आपको पहले बताया था। एक काम करते हैं, अपने इस मेन डोमेन को ही रिफ्रेश कर लेते हैं। पोस्ट आपको देखो यहाँ पे दिखाई देगा, ये देखो how to download Todroid APK file आ गया। ये रीड मोर पे क्लिक करने पे देखो ये इसका यूनिक यूआरएल है सबसे ऊपर, और ये पूरा का पूरा पोस्ट आ गया, पूरा पोस्ट यहाँ पे दिया हुआ है। अब एक सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पर ये है, blogger में बेसिकली दिक्कत है ये, इसमें बहुत ज़्यादा लिमिटेशंस हैं। कैसे लिमिटेशन है मैं आपको दिखाता हूँ। फिर से इसका बैकएंड ओपन करते हैं। अब मान लीजिए मुझे कोई बटन बनाना है, तो यहाँ पे आप देखो कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है कि मैं बटन बना सकूँ जिसमें डाउनलोड लिंक मैं दे सकूँ यूज़र को, है ना। अगर मैं डाउनलोडिंग करवाना चाहूँ तो कैसे करवा सकता हूँ, बस यहाँ पे ऐसा कुछ लिख सकता हूँ, डाउनलोड फाइल हियर, ठीक है। और इस टेक्स्ट को अब मैं लिंक में कन्वर्ट कर दूंगा। तो यहाँ मैंने सेलेक्ट किया, इसके बाद देखो ये लिंक वाला ऑप्शन दिया हुआ है ना, ये लिंक वाला ऑप्शन है, क्लिक करो, जो भी डाउनलोड लिंक रहेगा वो आप यहाँ पे प्रोवाइड कर दो। तो अब एक तरीका तो ये है, हम क्या कर सकते हैं, जो हमने फाइल डाउनलोड की थी ना, कहाँ गई वो फाइल, ये डॉट ए पी के फाइल टॉडरॉइड की थी। इससे पहले मैं किसी मीडिया पे जाके अपलोड करूँ या गूगल ड्राइव में जाके अपलोड कर दूँ, उसके बाद गूगल ड्राइव का लिंक मैं यहाँ पे प्रोवाइड करूँ। मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ। एक काम करते हैं, drive dot google dot com open करते हैं और वहाँ पर इस फाइल को हम पहले अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पर न्यू फोल्डर में चलते हैं और यहाँ पर उस फाइल को हम अपलोड करेंगे। तो यह है ए पी के फाइल, ओपन कर लिया हमने और ये फाइल यहाँ पे अपलोड हो जाएगी। अब हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करके शेयर पे जाएंगे एंड देन कॉपी लिंक किया हमने, फिर मैनेज एक्सेस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर रेस्ट्रिक्टेड है, इसे आप कर दो एनीवन विद दिस लिंक. अब कॉपी कर लेते हैं इस लिंक को, वापस आएंगे अपने पोस्ट पे और यहाँ पर उस लिंक को हम पेस्ट कर देंगे। इसके बाद open this link in new window ये आप कर सकते हो। हमेशा आपको ये वाला ऑप्शन ज़रूर सेलेक्ट रखना है, add relation equal to no follow, apply कर दो, ठीक है। अब ये डाउनलोड फाइल वाला यहाँ पे लिंक बन चुका है, फिर से पोस्ट को हम अपडेट करेंगे और इसके बाद इस पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। तो अभी आप देखो डाउनलोड फाइल हेयर का ऑप्शन आ गया। जब यूजर क्लिक करेगा तो डायरेक्टली गूगल ड्राइव से जा करके वो डाउनलोड कर सकता है। बट ये मतलब सही तरीका नहीं है।
हम बटन्स वगैरह क्रिएट करेंगे उसमें ज़्यादा मज़ा आएगा। तो बेसिकली blogger में ना काफ़ी ज़्यादा लिमिटेशंस होते हैं। यहाँ पे ये लिमिटेशन ही है कि आप देखो ज़्यादा एसईओ नहीं कर सकते, आप कहीं पे कीवर्ड प्रॉपर तरीके से सेट नहीं कर सकते, जो हमारा फोकस कीवर्ड है जिसके लिए आर्टिकल रैंक होना चाहिए, वैसा कोई यहाँ पे कुछ भी एरिया नहीं है। कोई एक्स्ट्रा हम प्लगइन्स को इंस्टॉल नहीं कर सकते जिससे हम अपने इस पोस्ट को और भी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ कर सकें। तो यही एक वजह है कि मैं blogger पे ब्लॉगिंग कभी रेकमेंड नहीं करता। आप फ्री डोमेन के चक्कर में या फ्री होस्टिंग के चक्कर में आप blogger पे ब्लॉग अपना स्टार्ट करते हो, लेकिन बहुत मुश्किल है blogger के ब्लॉग को रैंक कर पाना, क्योंकि यहाँ पे आपको एसईओ टूल्स वगैरह नहीं मिलते। आप इतनी मेहनत करोगे आर्टिकल्स को राइट करने में, कंटेंट रिसर्च करने में, कीवर्ड रिसर्च करने में, और फिर आप बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज भी यूज़ करते हो और एट लास्ट आपको रिजल्ट नहीं मिलता, तो क्या फ़ायदा है फ्री वाले टूल के साथ जाने में। तो मैं आपको हमेशा रेकमेंड करता हूं कि अगर आप अपना ब्लॉगिंग में अपना you know सिक्का जमाना चाहते हो, आप कामयाब होना चाहते हो, तो WordPress पे ही ब्लॉग बनाओ। WordPress सबसे सही टूल है, उसके ब्लॉग पोस्ट रैंक भी जल्दी होते हैं, प्लस बहुत सारे आपको एसईओ वाले टूल्स मिलेंगे। तो अभी फिलहाल हम WordPress पे ब्लॉग बनाना सीखेंगे जो कि पेड मेथड है, बट उससे पहले मैं आपको कुछ कॉपीराइट फ्री इमेजेस डिजाइन करना सिखा देता हूं। भाई जो ब्लॉग पोस्ट होता है ना, ब्लॉग पोस्ट में इमेजेस भी आपको इंसर्ट करनी होती हैं। अगर आप डायरेक्टली गूगल इमेजेस पे जाकर के वहां की इमेजेस को अपलोड कर दोगे तो कॉपीराइट का इशू आ जाएगा। तो आपको खुद की इमेजेस को ही डिजाइन करना आना चाहिए। अब इसके लिए सबसे सही टूल है कैनवा। कैनवा डॉट कॉम पे आपको जाना है, एक फ्री अकाउंट क्रिएट कर लेना। इस वेबसाइट पर आकर के आप कॉपीराइट फ्री इमेजेस बिना किसी फोटोशॉप स्किल के ईजिली बना सकते हो। और यहीं से मैं अपने सारे यूट्यूब के थंबनेल्स भी डिजाइन करता हूं। आप देख सकते हो थंबनेल्स यूट्यूब के हैं, इंस्टाग्राम वगैरह का है। सो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा। प्लीज इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए अब इमेज को डिजाइन करते हैं। अब यहाँ पर सबसे टॉप पे आपको मिलेगा क्रिएट अ डिजाइन का बटन। तो यहाँ पर आप देखो कस्टम साइज दिया हुआ है, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और जितनी भी साइज की आप इमेज डिजाइन करना चाहते हो उसका साइज आप यहाँ पे प्रोवाइड करो। विद आप यहाँ पे दे सकते हो जैसे कि 600 पिक्सल, ठीक है। हाइट में दे देता हूँ 400 पिक्सल। मुझे बेसिकली रेक्टेंगुलर शेप की इमेज डिजाइन करनी है। इसके बाद क्रिएट न्यू डिजाइन पे क्लिक करेंगे। न्यू टैब में डिजाइनिंग एरिया ओपन हो गया, ये पूरा डिजाइनिंग एरिया है। अब लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखो काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि एलिमेंट्स है, है ना। एलिमेंट्स में आपको काफ़ी सारे पहले से एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं, जैसे ग्राफिक्स हैं, शेप्स हैं, यहाँ पे स्टिकर्स वगैरह हैं, फोटोज़ हैं। ये सब आप अपनी इमेज में यूज़ कर सकते हो। जो फोटोज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है ना, सी ऑल पे क्लिक करते हैं, ये सारी कॉपीराइट फ्री इमेजेस हैं, आप इजीली इनको यूज़ कर सकते हो। हम एक काम करते हैं, एलिमेंट्स में यहाँ पे हम सर्च करते हैं ए पी के, देखते हैं कोई फाइल हमें दिखती है क्या। ये रही, देखो दिख रही है ए पी के, है ना। जैसे ही आप लेफ्ट पे क्लिक करोगे ये ऑटोमेटिकली फाइल आपको यहाँ पे दिखने लग जाएगी। अब आप चाहो तो इसको रिसाइज भी इस तरह से कर सकते हो, मतलब साइज कम ज़्यादा कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है।
और यहाँ पर हम कुछ टेक्स्ट वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। उसका बड़ा सिंपल सा तरीका है, देखो ये टेक्स्ट दिया हुआ है, क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फॉन्ट स्टाइल्स भी देखने को मिलते हैं। अब जैसे मान लीजिए आपको ये वाला पसंद आ रहा है तो बस लेफ्ट क्लिक करो, ये राइट हैंड साइड पे दिखने लग जाएगा। इसका साइज छोटा या बड़ा आप इस तरह से कर सकते हो। और यहाँ पर हम टेक्स्ट को अगर चेंज करना चाहें तो वो कैसे करेंगे, आप इस पर डबल क्लिक करोगे, देखो ये सेलेक्ट हो गया, डिलीट कर दो। डिलीट करने के बाद हम यहाँ पे ऐसा कुछ लिख सकते हैं, T O double R D R O I D, ठीक है, ये लिख दिया। डिलीवरी है, यहाँ पे लिख देते हैं ए पी के फाइल और सबसे नीचे हम यहाँ पे एक डाउनलोड वाला बटन भी लगा देंगे। तो एलिमेंट्स में चलते हैं और यहाँ पे सर्च करते हैं D O W N L O A D, देखते हैं डाउनलोड नाम से कुछ आता है। देखो बटन दिख रहा है मुझे ना, सी ऑल पे क्लिक करते हैं, देखो ये बटन दिख रहा है, क्लिक करेंगे तो बटन देखो यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से बेसिकली हम इमेजेस को भी डिज़ाइन कर सकते हैं। डी नीचे आ रहा है ना, एक काम और करो, यहाँ पे इस टेक्स्ट को हम रिसाइज कर देते हैं, सिंपली क्लिक करेंगे और देखो यहाँ पे ऑप्शन दिया होता है फॉन्ट साइज का, तो आप माइनस पे जैसे क्लिक करोगे फॉन्ट का साइज छोटा होता जाएगा। अब देखो सब कुछ एक लाइन में आ गया। अगर आप इन दोनों टेक्स्ट के बीच में गैप ऐड करना चाह रहे हो तो यहाँ पे देखो ऑप्शन दिया होता है लाइन हाइट का, स्पेसिंग पे आप जाओगे और ये लाइन स्पेसिंग, जैसे जैसे आप इसको बढ़ाते जाओगे दोनों लाइन्स के बीच में देखो गैप बढ़ता जाएगा। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको बढ़िया बढ़िया टूल्स देखने को मिलते हैं। अगर आपको टेक्स्ट का कलर वगैरह चेंज करना है, जैसे मान लो टॉर्डोइड कलर आपको चेंज करना है, तो डबल क्लिक करके पहले इसको सेलेक्ट कर लो। इसके बाद देखो ए पे जाओगे, यहाँ से आप कोई सा भी कलर चेंज कर सकते हो। अगर आपको ब्लू करना है ब्लू हो जाएगा, देखो ब्लू हो गया ये, है ना। तो कलर्स वगैरह सब कुछ आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। अब इस इमेज को अगर हमें डाउनलोड करना है, एक काम करते हैं, इसमें बैकग्राउंड कलर भी कुछ लगा देते हैं। तो व्हाइट एरिया को पहले सेलेक्ट करेंगे, देन यहाँ पे कलर का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से कुछ कलर हम सेट करते हैं बैकग्राउंड में। जैसे मान लो ये वाला सही लग रहा है ना, इसको चलो ऐड कर लेते हैं। अब मुझे इस इमेज को डाउनलोड करना है, तो कैसे करेंगे डाउनलोड? टॉप राइट कॉर्नर पे शेयर का ऑप्शन है, आपको जाना होगा डाउनलोड में। यहाँ पे कंफर्म कर लेना फाइल टाइप पीएनजी होना चाहिए, ये आपका साइज रहेगा। सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिए और ये फाइल आपके कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाएगी। अब एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, ये देखो फाइल डाउनलोड हो गई ना। यहाँ पे जो मैं कैनवा का वर्जन यूज़ कर रहा हूँ वो प्रीमियम वर्जन है। मैं कैनवा का पेड वर्जन यूज़ कर रहा हूँ जिसमें हर एक ऑप्शन अनलॉक है। देखो ये प्रो दिख रहा है ना, ये बटन देखो प्रो था, मैं इसको यूज़ कर पाया। जब आप फ्री वर्जन यूज़ करोगे तो आप ये क्राउन वाला जितना भी प्रो वाला एलिमेंट्स है इनको यूज़ नहीं कर पाओगे। आप फ्री वाले एलिमेंट्स को यूज़ कर पाओगे। जैसे देखो ये वाला है, ये फ्री है, यहाँ पे क्राउन बन के नहीं आ रहा है ना, ये फ्री है तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। लेकिन आप इस वाले को यूज़ नहीं कर पाओगे, ये प्रो है क्योंकि आप फ्री वर्जन पे होगे। अगर आप इन सबको यूज़ करना चाहते हो तो मैंने कैनवा का डिस्काउंट लिंक भी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ पर जा करके आप प्रीमियम वर्जन को कम प्राइस में भी साइन अप कर सकते हो, ठीक है। ओके, तो अभी हमने फाइल को डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पर देखो ये इमेज आ गई, इसका एक्चुअल साइज भी है, प्रीव्यू है। अब इसको हम चाहें तो इंसर्ट कर सकते हैं। मान लो सबसे टॉप पे अगर आपको इंसर्ट करना है तो यहाँ पर हम जाएंगे इंसर्ट इमेज पर, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे और जहाँ पर भी हमने उस फाइल को डाउनलोड कर रखा है मेरे डाउनलोड्स फोल्डर में हम अपलोड कर लेंगे। ओके, सेलेक्ट पे क्लिक करते हैं और ये इमेज आपको यहाँ पर दिखाई देगी। आप चाहो तो इस इमेज को रिसाइज भी कर सकते हो, जिस तरह से बड़ा या छोटा जैसा भी आपको दिखाना है तो वो भी आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये इमेज आपको यहाँ पे दिखाई देगी। फिर से आप पोस्ट को अपडेट कर देना और अपने इस फ्रंट पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखना, आपको इमेज यहाँ पे दिखाई देगी। ठीक है, तो ये भी एक हमने पोस्ट यहाँ पर राइट कर लिया है with the help of ChatGPT and QuillBot paraphrasing tool. अब हम चलते हैं मैं पेड मेथड की तरफ और मैं आपको दिखाता हूँ पेड मेथड आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद है। पेड मेथड इतना भी नहीं कि बहुत महंगा होगा, लेकिन हाँ अगर आप पैसे कमाना चाहते हो ब्लॉग से तो थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट करना होता है, हज़ारों लाखों रुपए नहीं, लेकिन थोड़ा पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं। तो अब यहाँ पर हम कीवर्ड रिसर्च सीखेंगे किससे, SEMrush tool की हेल्प से। एक प्रीमियम टूल है, दो हफ्ते आप बिल्कुल इस टूल को फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर पाओगे। इसका मैंने ऑफर लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो अब मैं आपको SEMrush का जादू दिखाता हूँ कि ये टूल कितने कमाल का है। तो पहले तो इस टूल को यूज करने के लिए आपको सिंपली वेबसाइट ओपन करनी है Saddam Kassim dot com forward slash S E M R U S H SEMrush. तो इस लिंक के जरिए आप इस टूल को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज़ कर पाओगे। यहाँ पे आप देखो स्टार्ट योर फ्री ट्रायल का ऑप्शन दिया हुआ है। मेरे पास ऑलरेडी SEMrush का अकाउंट है तो पहले मैं उसमें लॉगिन कर लेता हूँ। सो ये है SEMrush का डैशबोर्ड। जब अपने अकाउंट में हम लॉगिन कर लेते हैं आपको इस तरह कुछ विंडो दिखाई देगी। अब SEMrush क्या है? SEMrush एक कीवर्ड रिसर्च टूल है, कंटेंट रिसर्च टूल है, कॉम्पिटिटर एनालिसिस टूल है। मतलब ये आप ये कह लो कि SEO का पूरा का पूरा एक ब्रह्मास्त्र है ये। अगर इंडिया में हम कहें तो ये ब्रह्मास्त्र है ये। आप इस टूल की हेल्प से ब्लॉगिंग में निश्चित ही सक्सेसफुल आप हो सकते हो, बिल्कुल आपको कामयाबी मिल सकती है, क्योंकि इस कीवर्ड के टूल से आप हजारों लाखों कीवर्ड आइडियाज भी निकाल सकते हो, अपने कॉम्पिटिटर्स को एनालाइज भी कर सकते हो। मैं आपको सब कुछ करके दिखाता हूं। लेफ्ट में देखो यहाँ पे एक ऑप्शन दिया हुआ है कीवर्ड ओवरव्यू, इस पे हम चलते हैं और यहाँ पर हम टाइप कर देंगे APK, बस इतना ही टाइप करते हैं। कंट्री चूज कर लेते हैं इंडिया, ठीक है, देन सर्च पे क्लिक करेंगे। तो अभी आप देखो यहाँ पर APK से रिलेटेड 898.6 के इतने कीवर्ड्स हैं जिसमें APK word आता है और टोटल जो सर्च वॉल्यूम है वो कितने का है, ग्लोबल सर्च वॉल्यूम 1.6 मिलियन का है उन सभी कीवर्ड पे टोटल सर्च वॉल्यूम। और इंडिया में ही तीन सौ अड़सठ के के अराउंड है, मतलब तीन लाख अड़सठ हज़ार से भी ज़्यादा इंडिया का सर्च वॉल्यूम है। कीवर्ड डिफिकल्टी बेसिकली क्या होती है, हर एक कीवर्ड को 100 में से कुछ मार्क्स दिए जाते हैं। अगर मार्क्स बहुत ज़्यादा हैं, जैसे ये 100 में से 100% दिखा रहा है ना, तो ऐसे कीवर्ड पर रैंक कर पाना नामुमकिन है स्टार्टिंग में। अगर ये नंबर कम है, 1 है, 0 है, 2 है, 20 तक है, तो बहुत ईजी होता है रैंक करना। सो अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं कीवर्ड आइडियाज़ वाले सेक्शन में कीवर्ड वेरिएशंस आठ सौ अंठानवे के आठ लाख अंठानवे हज़ार कीवर्ड्स हैं जिसमें APK included है। तो लोग गूगल पे विडमेट APK search करते हैं, हर महीने 2.2 मिलियन का सर्च वॉल्यूम है गूगल पे इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए, वो भी सिर्फ इंडिया में ही। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे व्यू ऑल पे और देखते हैं सारे कीवर्ड्स की लिस्ट। तो ये हमारे सामने पूरा डेटा निकल करके आ गया है। अब सबसे पहले एनालाइज करते हैं। विडमेट APK बाईस लाख चालीस हज़ार का सर्च वॉल्यूम हर महीने का है।
यहाँ पे ट्रेंड्स भी आपको देखने को मिल रहा है। ट्रेंड का मतलब कि इस कीवर्ड का क्या ट्रेंड है, लोग कितना सर्च कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखो ट्रेंड का चार्ट बराबर मतलब सही चल रहा है, नीचे ऊपर नीचे ऊपर चल रहा है, मतलब इस कीवर्ड की सर्चेस अच्छी खासी हैं। 100 में से 70 कीवर्ड डिफिकल्टी है। देखो मैसेज भी लिख के आ रहा है hard, you will need lots of high quality referral domains and optimised content. अगर आपको इस कीवर्ड के लिए रैंक करना है तो भाई बहुत ज़्यादा आपको लिंक्स वगैरह चाहिए होंगे। तो SEMrush में आपको ये सारा डेटा देखने को मिलता है। प्लस यहाँ पे रिजल्ट्स आप देख रहे हो 12.2 मिलियन, मतलब इतने नंबर ऑफ ब्लॉग्स हैं जो पर्टिकुलर इस कीवर्ड के लिए गूगल पे रैंक कर रहे हैं, सर्च रिजल्ट्स में दिखाई देते हैं। फर्स्ट पेज पे नहीं, पूरे गूगल सर्च में दिखाई देते हैं। 12 मिलियन से भी ज़्यादा सर्च पेजेस हैं। इसी तरह से दूसरा कीवर्ड है विडमेट एपीके डाउनलोड, तो इसकी भी अच्छी खासी सर्चेज हैं, 18,30,000 की हर मंथ की सर्चेज हैं। ट्रेंड का चार्ट अभी थोड़ा सा गिर गया, देखो ट्रेंड में पूरा बना हुआ था ये, मतलब अच्छी खासी सर्चेस थी, लेकिन अभी रिसेंटली गिर गया है इस पर्टिकुलर कीवर्ड का चार्ट। और यहाँ पर कीवर्ड डिफिकल्टी 68 है, तो मतलब इस कीवर्ड को भी हम टारगेट नहीं करेंगे। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, अब हम ऐसे कीवर्ड्स को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे जिनकी कीवर्ड डिफिकल्टी मैक्सिमम 20 है, 20 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे केडी में आप जाओगे और यहाँ पे आप टाइप कर दोगे 20, इसके बाद अप्लाई कर देते हैं। अब SEMrush आपको सिर्फ वही कीवर्ड्स दिखाएगा जिनकी कीवर्ड डिफिकल्टी मैक्सिमम 20 है। तो यहाँ पे देखो छठ के कीवर्ड कितने हो गए, 12,099 अभी भी ऐसे कीवर्ड्स हैं जिस पे आप इजीली रैंक कर सकते हो। जैसे यहाँ पे देखो एक कीवर्ड आपको दिख रहा है मूवी रूल्स एपीके, 1,35,000 का सर्च वॉल्यूम है, ट्रेंड चार्ट भी ठीक ठाक बना हुआ है, कीवर्ड डिफिकल्टी मात्र 10 है। ऊपर देखो लिख के भी आ रहा है very easy, your chance to start ranking new pages, आप इजीली रैंक कर सकते हो और सही सा आर्टिकल लिख दो। और सबसे अच्छी बात यह है कि सिर्फ 78 ही ऐसे ब्लॉग्स हैं जो इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए रैंक कर रहे हैं सर्च रिजल्ट्स में। आप देखो यहाँ पे तो बहुत अच्छा चांस है, आप इस कीवर्ड को लेकर के एक बढ़िया सा आर्टिकल लिखो, वो ईजिली रैंक हो सकता है। दूसरा एक और कीवर्ड यहाँ पे दिया हुआ है फॉक्सी एपी के डाउनलोड। देखो 17 सिर्फ कीवर्ड डिफिकल्टी, 74,000 का सर्च वॉल्यूम है और सिर्फ 64 रिजल्ट्स हैं गूगल पे। तो आप इस कीवर्ड को भी टारगेट करके अच्छा खासा आर्टिकल लिख सकते हो। अब थोड़ा बहुत और एनालिसिस करते हैं। फर्स्ट वाला लिंक है, इस पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो न्यू टैब में अब इस कीवर्ड के लिए पर्टिकुलरली कितने ब्लॉग्स रैंक कर रहे हैं, उनकी पेज अथॉरिटी क्या है, सब कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। और इसी वजह से SEMrush tool bloggers का सबसे फेवरेट टूल है, क्योंकि यही वो टूल है जो ब्लॉगर्स को कामयाब बनाता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं इस कीवर्ड का सर्च वॉल्यूम 1,35,000 है, कीवर्ड डिफिकल्टी मात्र 10 है और इस पर्टिकुलर कीवर्ड के भी 47 कीवर्ड वेरिएशंस हमें देखने को मिल रहे हैं। सबसे नीचे आप देखो 78 वेबसाइट्स रैंक कर रही हैं। तो सबसे पहली कौन सी है, यहाँ पे एक यूआरएल दिया हुआ है वॉच मूवी रूल्स डॉट टू।
ठीक है, इसका पेज अथॉरिटी स्कोर देखो आप कितना जीरो है, मात्र जीरो पेज अथॉरिटी है, फिर भी ये फर्स्ट नंबर पे रैंक कर रहा है। रेफरिंग डोमेन्स कितने, सिर्फ एक है, एक रेफरिंग डोमेन पे लिंक मिला हुआ है, एक ही बैक लिंक मिला है। और ट्रैफिक देखो आप टोटल ब्लॉग का कितना आता है, तीस मिलियन से भी ज्यादा है। उसके बाद दूसरा हमारे सामने एक और है A P K Mojet dot com. इसका भी देखो ब्लॉग रैंक कर रहा है, पेज अथॉरिटी जीरो है, रेफरिंग डोमेन भी जीरो है, बैकलिंक्स भी बिल्कुल नहीं बने हैं, फिर भी बारह हजार का ट्रैफिक आ रहा है। एक और है यहाँ पे, इसमें देखो सब कुछ जीरो है लेकिन ट्रैफिक ढाई हजार का मिल रहा है। इनको तो और भी ज्यादा मिल रहा है। सरकारी जॉब टीवी को पेज अथॉरिटी जीरो है, रेफरिंग डोमेन जीरो है, बैकलिंक जीरो है, लेकिन ट्रैफिक एक लाख इक्कीस हजार का हर महीने का सर्च ट्रैफिक आ रहा है। तो SEMrush में बेसिकली आप अपने कॉम्पिटिटर्स की एनालिसिस कर सकते हो। अब यहाँ पे आप डिसीजन ले पाओगे कि आपको इस पर्टिकुलर कीवर्ड के लिए आर्टिकल लिखना चाहिए या नहीं। जब ऐसे डोमेन जिनका पेज अथॉरिटी बिल्कुल जीरो है, कोई बैकलिंक नहीं है, कोई रेफरिंग डोमेन का कोई लिंक नहीं मिल रहा है, फिर भी वो अगर रैंक कर रहे हैं तो आप इनसे बेहतर अगर कंटेंट लिखते हो ना, ये सिर्फ कंटेंट के दम पे रैंक कर रहे हैं, आप इनसे अच्छा कंटेंट लिख दो तो आपको गूगल टॉप पे दिखा देगा। अब कैसा कंटेंट इन्होंने लिखा है तो उसके लिए आप देखो इस एरो पे क्लिक करो तो इनका ब्लॉग का पूरा यूआरएल ही हमारे सामने ओपन हो जाएगा। फिर हम कॉन्टेंट की एनालिसिस करके देखेंगे कितनी बार उन्होंने कीवर्ड्स अपना यूज़ किया है, स्लग या परमालिंक का स्ट्रक्चर क्या है, उसमें कीवर्ड कौन सा यूज़ किया है और कंटेंट कैसे इन्होंने स्ट्रक्चराइज किया है। I think इस लिंक को ओपन होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है, इसे बंद कर देते हैं, दूसरा लिंक ओपन करके देखते हैं, ए पी के मोजेट। ओके, तो यहाँ पर आप देखो इन्होंने इस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर के बारे में टेबुलर फॉर्मेट में सारा डेटा रखा है, जो काफ़ी अच्छी बात है। और इन्होंने देखो download link Google Play Store का लगाया है, जिसकी वजह से देखो यहाँ पे साइट पूरी जेन्युइन दिखाई दे रही है, गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला हुआ है इनको। आपको भी ऐसा ही करना है, कोशिश करें डाउनलोड लिंक डायरेक्टली आप मत दो अपने ब्लॉग पे। अब जब तक आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल जाता है, आप गूगल प्ले स्टोर वाले ऐप्स का ही डाउनलोड लिंक आप दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने हालांकि खुद का भी डाउनलोड लिंक दिया हुआ है, बाकी गूगल एडसेंस का अप्रूवल इनको मिला है। फिर देखो टेबल ऑफ कॉन्टेंट आ गया, इसके बाद इन्होंने पूरा इस ऐप के बारे में सब कुछ लिखा है। डिस्क्रिप्शन देखो यहाँ पे लिखा है, फिर हेडिंग यूज की है, क्या फीचर्स हैं इस ऐप के, इसके बाद डाउनलोड कंटेंट क्या है, why do people like movie rules pro APK. यहाँ पे जो इनका कीवर्ड है ना बेसिकली वो है मूवी रूल्स एपीके। देखो इन्होंने कीवर्ड कितना स्मार्ट तरीके से यूज़ किया, मूवी रूल्स प्रो एपीके ले लिया, मूवी रूल्स प्रो एपीके यहाँ पे भी आ गया, मूवी रूल्स एपीके यहाँ पर भी आ गया। तो ये एक सही तरीका है कंटेंट को यूज़ करने का। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा लग रहा होगा कि ये तो मूवी रूल्स एपीके कीवर्ड चलो सही है, लेकिन यहाँ पे प्रो बीच में आ गया कीवर्ड के बीच में, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि आपको ज़्यादा कीवर्ड स्टफिंग नहीं करनी है। मान लो आपने हज़ार वर्ड का आर्टिकल लिखा है, अब ऐसा मत करना कि सौ बार आप कीवर्ड को डाल दोगे, मूवी रूल्स एपीके सौ बार आपको नहीं इंसर्ट करना, अदरवाइज वो स्पैमिंग दिखाई देगा। एक लिमिट होती है कि हाँ कितनी बार आपको अपने आर्टिकल में कीवर्ड्स को यूज़ करना चाहिए, तो वो अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पर हालांकि आप अपने पोस्ट में उस पर्टिकुलर कीवर्ड के वेरिएशंस ज़रूर यूज़ कर सकते हो। जैसे देखो इसी कीवर्ड के सैंतालीस वेरिएशंस अवेलेबल हैं, हम चाहें तो यहाँ पे देख भी सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखो मेन कीवर्ड तो हमारा ये है जिसके लिए एक लाख पैंतीस हज़ार सर्चेज हैं, उसके अलावा अदर कीवर्ड्स भी हैं, जैसे मूवी रूल्स एपी के डाउनलोड अट्ठारह हज़ार इसकी भी सर्चेज आती हैं, तो आप इस कीवर्ड को भी यूज़ करो। थ्री मूवी रूल्स एपी के इसको भी यूज़ करो अपने पोस्ट में, मूवी रूल्स फोर एपी के डाउनलोड इसे भी यूज़ करो। मतलब इन वेरिएशंस को भी आपको यूज़ करना है अपने पोस्ट में, तो गूगल को ये सब कुछ एक जेन्युइन दिखाई देता है और इससे आपको एडसेंस का अप्रूवल ईजिली मिलेगा। ठीक है, तो हमारे प्लान के हिसाब से हमने कीवर्ड रिसर्च करना सीख लिया है। टू वीक्स तक आप SEMrush को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज कर सकते हो। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया, वहां जाके आप साइन अप कर लेना। कॉम्पिटिटर की हमने एनालिसिस करना भी सीख ली है, हमने कॉम्पिटिटर की साइट भी देखना सीख लिया है, उनका page authority, referring domain, backlink सब कुछ हमने चेक करना सीखा है। अब हम अपना ब्लॉग सेटअप करेंगे WordPress पे। ठीक है, तो यहाँ पर हम अपना खुद का डोमेन यूज करेंगे। जब हमने ब्लॉग स्पॉट के ऊपर अपना ब्लॉग सेटअप किया तो देखो यहाँ पे हमें अपना डोमेन नहीं मिलता है, ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम हमेशा लगा रहेगा, जो यूज़र को साफ-साफ दिखाता है कि हमने एक मतलब free of cost tool use करके ब्लॉग सेटअप किया है। कहीं ना कहीं ट्रस्ट यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक हो जाता है। तो आपको हमेशा कोशिश करनी है कि आप अपना खुद का डोमेन लो। अगर ऐसा होता ना ice cream apps ninety nine dot com, तो वो हमारा खुद का डोमेन होता। तो अब हम WordPress पे अपना खुद का डोमेन लेकर के खुद का ब्लॉग सेटअप करेंगे और WordPress के ब्लॉग्स बहुत जल्दी मोनेटाइज भी होते हैं, बहुत जल्दी रैंक भी करते हैं। तो अब आपको क्या करना है, डोमेन नेम और वेब होस्टिंग लेनी है। डोमेन नेम आपको ब्लॉग का नाम हो जाएगा। होस्टिंग का मतलब इंटरनेट पे आप अपने ब्लॉग के लिए स्पेस लेते हो ताकि आपका ब्लॉग इंटरनेट पे लाइव रहेगा। तो उसके लिए आपको सिंपली वेबसाइट ओपन करनी है Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger. जब इस लिंक पे आप जाते हो तो आप Hostinger की ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाते हो। Hostinger बहुत ही शानदार, बहुत ही रिलायबल, बहुत ही रॉबस्ट होस्टिंग कंपनी है जो आपको सबसे सस्ती वेब होस्टिंग प्रोवाइड करती है और अच्छी सर्विस के साथ में। खाली सस्ती ही नहीं, आपकी वेबसाइट सिक्योर भी रहेगी, सुपर फास्ट भी लोड होती है। तो यहाँ पर आपको जाना होगा WordPress मेन्यू पे। अगर आपको WordPress नहीं दिखता है तो फिर आप होस्टिंग में जाके वेब होस्टिंग भी चूज कर सकते हो। देन आफ्टर क्लेम डील पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे तीन प्लान आपको दिखाई देते हैं, एक है प्रीमियम प्लान, दूसरा है बिजनेस प्लान, तीसरा है क्लाउड स्टार्टअप। अब जब आप एपीके टाइप का ब्लॉग स्टार्ट कर रहे हो जिससे भर भर के ट्रैफिक आता है, तो ऑब्वियस सी बात है हमें एक ऐसी वेब होस्टिंग यूज करनी है जो इतने ट्रैफिक को ईजिली हैंडल कर सके। हमारा ब्लॉग डाउन नहीं होना चाहिए, बंद नहीं होना चाहिए, ऐसा लिख के ना आ जाए साइट नॉट फाउंड। जैसे अभी हमने एक साइट देखी थी ना, वो नॉट रीचेबल थी, वैसा नहीं होना चाहिए वरना आपकी रैंकिंग गिर जाती है। तो यहां पर आपको चूज करना है बिजनेस प्लान। बिजनेस प्लान सबसे सही है Hostinger का, इसलिए क्योंकि इस प्लान में आपको बहुत सारी अमेजिंग चीजें मिलती हैं। जैसे कि इस प्लान का प्राइस तो सिर्फ two sixty nine rupees per month का ही पड़ता है, लेकिन इसमें आप हंड्रेड वेबसाइट्स तक बना सकते हो। हंड्रेड वेबसाइट्स या हंड्रेड डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉग्स आप बना सकते हो। मान लो कल की डेट में आपके किसी फ्रेंड को भी ब्लॉग स्टार्ट करना है तो आप उनका ब्लॉग भी अपने इसी प्लान में होस्ट कर सकते हो। अगले बंदे को होस्टिंग नहीं खरीदनी पड़ेगी, आप उससे पैसे चार्ज कर लो थोड़े बहुत जो लेने हैं, और बाकी आप इसी प्लान में अगले बंदे का ब्लॉग भी सेटअप कर सकते हो। तो अप टू हंड्रेड ब्लॉग आप बना पाओगे। फाइव एक्स तक की इंक्रीज्ड स्पीड आपको यहाँ पे मिलती है, सुपर फास्ट आपकी वेबसाइट लोड होगी।
200 जीबी का टोटल एनवीएमई स्टोरेज मिलता है। 200 जीबी तक का डेटा टोटल आप अपलोड कर सकते हो अपनी 100 वेबसाइट्स पे या 100 ब्लॉग्स पे। आप चाहो तो एक पे ही 200 जीबी अपलोड कर दो या आप हंड्रेड्स में डिवाइड करके आप डेटा को अपलोड कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। डेली ऑटोमेटिक बैकअप्स भी रहता है इसमें। फ्री बिजनेस ईमेल्स मिलते हैं। हर एक डोमेन के लिए एक बिजनेस ईमेल भी आपको यहाँ पे मिलेगा, एक नहीं बल्कि अप टू हंड्रेड। एक डोमेन के लिए सौ बिजनेस ईमेल्स तक आप बना सकते हो। जैसे मान लो मेरा डोमेन नेम है Saddam Kassim डॉट कॉम, तो मैं ऐसा कुछ बना सकता हूँ info at Saddam Kasim dot com, contact at Saddam Kasim dot com. तो ये बेसिकली बिजनेस ईमेल्स हैं। तो अप टू हंड्रेड बिजनेस ईमेल हर एक डोमेन के लिए मैं बना सकता हूँ। देन आफ्टर आपको अनलिमिटेड फ्री एसएसएल मिलता है। ये क्या चीज़ है? एसएसएल सिक्योर सॉकेट लेयर। सबसे टॉप पे यहाँ पे ताले वाला सिंबल बना है, लॉक सिंबल, इसे हम पैडलॉक सिंबल भी कहते हैं। ये आपके डोमेन नेम के आगे भी लग करके आएगा, जिसमें लिखा रहेगा कनेक्शन सिक्योर। गूगल ने अभी मैंडेटरी कर दिया है हर एक ब्लॉग पे एसएसएल सर्टिफिकेट इंस्टॉल्ड होना जरूरी है, अदरवाइज वो ब्लॉग रैंक नहीं होगा। तो ये बेसिकली एक अच्छा फीचर आपको Hostinger में मिलता है। अदर होस्टिंग कंपनीज आपको पैसे लेकर के ये फीचर देती हैं, बट Hostinger में आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। अनलिमिटेड बैंडविड्थ है। सबसे बढ़िया चीज़, एक डोमेन आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा, आपको डोमेन के पैसे यहाँ बच जाते हैं। एक साल के लिए एक डोमेन एब्सोल्युटली फ्री मिलता है और फ्री सीडीएन मिलता है, कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। आजकल ब्लॉग्स पे डीडॉस अटैक हो रहा है, इलीगल ट्रैफिक आपके ब्लॉग पे एकदम से भेज दिया जाता है, जिसकी वजह से आपका ब्लॉग डाउन हो जाता है। तो सीडीएन की हेल्प से आपका ब्लॉग बिल्कुल प्रोटेक्टेड रहेगा, सेफ रहेगा। तो ये भी सारी चीजें मिलती हैं। बाकी काफी सारे और भी आप एडवांस फीचर्स मिलेंगे, जैसे एनहांस डीडॉस प्रोटेक्शन है, वेब एप्लीकेशन फायरवॉल है, मतलब जो हैकिंग वैकिंग का सीन रहता है ना, वो सब यहाँ बिल्कुल खत्म हो जाता है। ठीक है, तो इस प्लान को आप ले लोगे, सिंपली ऐड टू कार्ट पे क्लिक करना है। अच्छा, जो लिंक मैंने आपको भी स्टार्टिंग में दिया था ना, Saddam Kasim dot com forward slash Hostinger, वो मेरा एफिलिएट लिंक है। उस लिंक को यूज करने से आपको दो फायदे होंगे। पहला फायदा तो ये होगा कि आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा होस्टिंग पे। दूसरा फायदा ये होगा कि मैं काफ़ी सारे प्रीमियम प्लगइन्स और थीम्स आपको प्रोवाइड करता हूं जो आपकी ब्लॉगिंग में काफ़ी हेल्प करते हैं। उन थीम्स का, उन प्लगइन्स का ही एक्चुअल कॉस्ट सौ डेढ़ सौ डॉलर के आसपास है, वो आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा। कैसे फ्री मिलेगा अभी मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पे हम बिलिंग वाले पेज पे आ गए, तो यहाँ पे आपको चूज करना है कि आपको होस्टिंग कितने बिलिंग पीरियड के लिए लेनी है। अगर आप एक महीने के लिए होस्टिंग लेते हो तो कॉस्ट पड़ेगी छह सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ, ऑलमोस्ट सात सौ रुपये हर महीने आपको पे करने पड़ेंगे। अभी लेते हो तो नेक्स्ट मंथ फिर से इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो ये प्लान बिल्कुल भी सही नहीं है आपके लिए। ब्लॉग सेटअप करना है तो कम से कम छह महीने का टाइम हमें देना होता है एक ब्लॉग को, तभी उस पर आपको रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। मैं कभी कोई फेक प्रॉमिस नहीं करूंगा, ब्लॉग में कभी भी एक महीने में रैंकिंग नहीं आती है। कम से कम चार से छह महीने का टाइम दो और रेगुलर मेहनत करो। तो आपको ऐसी होस्टिंग लेनी चाहिए जो एटलीस्ट कम से कम एक साल की तो रहे। तो आप चाहो तो ट्वेल्व मंथ की होस्टिंग ले लेना, प्राइस कम भी हो जाता है मंथली का, या फिर 48 मंथ्स की सबसे सही रहेगी, 48 महीने नहीं 4 साल की होस्टिंग। इस प्लान की खास बात तो ये है कि पहले तो प्राइस सबसे कम हो जाता है महीने के हिसाब से। दूसरी बात, मान लो नेक्स्ट ईयर होस्टिंग का प्राइस डबल हो गया, ट्रिपल हो गया इस कंपनी के थ्रू, तो आपकी पॉकेट पे कोई एक्स्ट्रा फर्क नहीं पड़ने वाला है। आप 4 साल की होस्टिंग एक साथ ले चुके हो ना, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर नेक्स्ट ईयर होस्टिंग का कॉस्ट 1 लाख रुपए महीने भी हो गया ना, तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, क्योंकि आप 4 साल के बाद ही अब रिन्यूअल करवाओगे। तो 48 मंथ्स मेरे हिसाब से सबसे सही रहेगा। इसके बाद हमें सिंपली एक अकाउंट क्रिएट कर लेना होता है। आपके पास फेसबुक, जीमेल वगैरह हो गई, उससे अकाउंट क्रिएट कर लीजिएगा। अब इंडिया से अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो जितने भी पेमेंट मेथड्स इंडिया में अवेलेबल हैं उन सबके आपको यहाँ पे लिंक्स मिलेंगे, या जिस भी कंट्री से आप देख रहे हो आपको सारे लोकल पेमेंट मेथड यहाँ पे मिल जाते हैं। एक बार ऑर्डर को रिव्यू कर लेते हैं। 48 मंथ्स का हमने बिजनेस प्लान यहाँ पे चूज किया है। कॉस्टिंग होती है बारह हज़ार नौ सौ बारह रुपये, जिसमें आपको डेली बैकअप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। 3 महीने एक्स्ट्रा होस्टिंग भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। एक साल के लिए आपको डोमेन नेम बिल्कुल फ्री मिलता है और डोमेन का हुइज प्राइवेसी प्रोटेक्शन भी मिलता है। मतलब जो डोमेन नेम आप रजिस्टर करवाओगे ना, उस पर आपको जो भी पर्सनल डिटेल्स रहेगी, आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह, वो इंटरनेट से बिल्कुल हिडन रहेगा। मतलब आपको कोई भी फालतू के कॉल्स नहीं आएंगे किसी कंपनी से कि सर आपने डोमेन नेम खरीदा है, हमसे ब्लॉग बनवा लो, साइट बनवा लो। आपका डेटा बिल्कुल सिक्योर रहता है, बिल्कुल हाइड रहता है। तो अदर होस्टिंग कंपनीज ये हुइज प्राइवेसी प्रोटेक्शन आपको सेपरेटली सेल करते हैं, बट Hostinger में आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। इसके बाद आप चाहें इस फॉर्म को फिलअप भी कर सकते हैं। अब यहां पर आपको देखना है टैक्स वगैरह मिला करके पंद्रह हजार दो सौ छत्तीस रुपए कॉस्ट होती है 4 साल की वेब होस्टिंग की। Coupon Code अप्लाई कर दीजिएगा S A D D A M seven, Saddam seven. Apply करने के बाद आप देखना यहाँ पे 10% का आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। तो ऑलमोस्ट देखो पंद्रह सौ रुपये के आसपास का डिस्काउंट हो गया। अब सिर्फ तेरह हज़ार सात सौ बारह रुपये ही आपको पे करने 4 साल की वेब होस्टिंग का। ये अमाउंट शायद आपको ज़्यादा लग रहा हो, लेकिन ये ज़्यादा नहीं है। अगर आप तेरह हज़ार सात सौ बारह रुपये को 4 से डिवाइड करो तो पर ईयर की कॉस्टिंग कितनी आती है, तीन हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये, जिसमें आप 100 वेबसाइट्स होस्ट कर सकते हो। मतलब एक वेबसाइट का कॉस्ट कितना आ रहा है, अगर इसको 100 से आप डिवाइड करो तो एक वेबसाइट का कॉस्ट मात्र चौंतीस रुपये अट्ठाईस पैसे एक साल की कॉस्ट आती है एक ब्लॉग की। तो इससे सस्ती और कोई होस्टिंग नहीं हो सकती है। तो Hostinger सबसे सही प्लान है। अब ऑफर की बात कर लेते हैं। मैं आपको Elementor Pro plugin, GeneratePress Pro plugin absolutely free provide करूंगा। दोनों कॉस्ट तकरीबन हंड्रेड डॉलर से भी ज्यादा का है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। कैसे फ्री मिलेगा वो समझाता हूं। सबसे पहले आपको Hostinger पे होस्टिंग लेनी है मेरा एफिलिएट लिंक यूज करके, जो कि है Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger. आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप चेकआउट पेज पे आओगे, यहाँ पे इस Coupon Code को भी अप्लाई कर देना, जिससे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा दस परसेंट का। अब जब आप Hostinger से होस्टिंग खरीदोगे तो Hostinger वाले आपको एक ईमेल करेंगे, कंफर्मेशन ईमेल, जिसमें लिखा होता है भाई आपने कौन सा होस्टिंग प्लान लिया है, उसका स्नैपशॉट ले लेना। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैंने एक फॉर्म का लिंक दिया है, उस फॉर्म को ओपन करना, फॉर्म को फिलअप कर देना और वो जो स्नैपशॉट आपने कंफर्मेशन वाला लिया है ना उसे अपलोड कर देना। जैसी मेरी टीम वेरीफाई करेगी कि आपने हमारा Hostinger का एफिलिएट लिंक यूज करके होस्टिंग परचेज की है, विद इन फाइव मिनट्स आपको Elementor Pro plugin और जनरेट प्रेस का premium plugin absolutely free of cost आपके व्हाट्सएप नंबर पे या ईमेल पे आ जाएगा। तो इस तरह से आपको फ्रीबीज भी मिल सकते हैं। अब जैसे आप पेमेंट वगैरह कर देते हो उसके बाद आपको अपने अकाउंट में लॉगिन करना है। अभी तो हमने सिर्फ होस्टिंग ली है, हमें एक फ्री डोमेन भी मिला है, तो वो फ्री डोमेन हम कैसे क्लेम करेंगे। अदर टैब्स को पहले मैं फिर से बंद करूंगा। अब आपको जाना होगा Hostinger डॉट इन पर। अब यहाँ पे जाकर के आपको अपने होस्टिंग अकाउंट में लॉगिन करना है। टॉप राइट कॉर्नर पे लॉगिन का बटन मिलेगा। सो, ये है मेरा Hostinger का अकाउंट और मैंने भी बिजनेस प्लान लिया हुआ है, बिजनेस वेब होस्टिंग चार साल के लिए। अभी 2023 चल रहा है जिस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मेरा प्लान एक्सपायर होगा 17 नवंबर 2027 को। और जो मेरा फ्री डोमेन था वो मैं ऑलरेडी क्लेम कर चुका हूँ, तो मेरा फ्री डोमेन भी यहाँ पे दिया हुआ है। अभी इस पर ब्लॉग वगैरह सेटअप करूंगा। अब आप जब लॉगिन करोगे तो आपको अपना फ्री डोमेन क्लेम करना है। उसके लिए आपको जाना होगा डोमेन्स वाले मेन्यू पे और जो भी डोमेन आपको पसंद आए गेट अ न्यू डोमेन पे क्लिक कर देना और यहाँ पे उस डोमेन को टाइप कर दो। अब डोमेन आइडिया भी मैं आपको देता हूँ, डोमेन आइडियाज आपको कहाँ से मिलेगा। हो सकता है आपको समझ में ना आए यार कौन सा डोमेन लूँ मैं, तो डोमेन आइडिया के लिए एक शानदार वेबसाइट है E X P I R E D expired domains dot net. इस वेबसाइट पर लाखों डोमेन्स का डेटाबेस अवेलेबल है। यहाँ पे आके free of cost sign up कर लेना। मेरा अकाउंट ऑलरेडी बना है, उसमें लॉगिन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, डोमेन सर्च का बॉक्स दिया हुआ है, आप सिंपली टाइप करो A P K dot com, बस इतना टाइप कर दो, जो आपका मेन कीवर्ड है ना ए पी के, सर्च करना। अब देखो यहाँ पे कितने डोमेन, पचास हजार सात सौ बीस डोमेन नेम्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे जिसमें ए पी के वर्ड आता है। जैसे कि है rex A P K dot com, ये भी एक डोमेन नेम है जो आप ले सकते हो अपने ब्लॉग के लिए, लेकिन यहाँ पे देखो बिडिंग के लिए ऑप्शन आ रहा है, ये अवेलेबल नहीं है। जितने भी डोमेन नेम अवेलेबल है ना उसको आप Hostinger पे फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हो, लेकिन जो डोमेन का प्राइस 10 यूएसडी दिखा रहा है, बिडिंग वगैरह दिखा रहा है, वो डोमेन आप नहीं ले सकते। तो यहाँ पर एक फिल्टर भी लगाएंगे, शो फिल्टर पे क्लिक करते हैं, स्क्रॉल डाउन आप करोगे और यहाँ पे चूज करना ओनली अवेलेबल डोमेन्स और अप्लाई फिल्टर कर देना, तो हमें सिर्फ अवेलेबल फिल्टर्ड डोमेन ही दिखाएगा। देखो चवालीस हज़ार डोमेन अब हो गए। अब ये सारे डोमेन नेम अवेलेबल हैं, कोई सा भी डोमेन आपको पसंद आ रहा है जो आपके ब्लॉग के लिए सही है तो आप यहाँ से चूज कर सकते हो। तो यहाँ तो फिलहाल कोई भी सही डोमेन मेरे को दिख नहीं रहा है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। अभी I think जो हमने एपीके वर्ड लिया है ना, उससे मतलब different different type of domain name suggestion आ रहे हैं, तो यहाँ पे हम कुछ और टाइप करते हैं, जैसे एपीके डाउनलोड, ऐसा कुछ टाइप करके देखते हैं और फिर चेक करते हैं भाई कौन से डोमेन सजेशन आते हैं। तो यहाँ पे चार सौ उनतीस डोमेन हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि Android app A P K download dot com domain name available है, थोड़ा बड़ा ज़रूर है लेकिन बढ़िया डोमेन है। Android app A P K download आप चाहो तो इसे भी ले सकते हो, या ए पी के डाउनलोड तीन सौ पैंसठ डॉट कॉम, ये डोमेन नेम मेरे को सही लग रहा है, है ना, कॉपी कर लेते हैं। चलो इस डोमेन नेम को चेक करते हैं यहाँ पर। तो हम सिंपली इस डोमेन को पेस्ट करेंगे, इसके बाद सर्च पे क्लिक कर देते हैं। तो अभी आप देखो यहाँ पे We found a great domain for you, ये डोमेन नेम अवेलेबल है। मेरे एंड पे सात सौ उनतीस रुपये पर ईयर का दिखा रहा है क्योंकि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट अपना डोमेन नेम पहले ही अवेल कर चुका हूं। आपके एंड पे यहाँ पे दिखा है claim this free domain, click कर देना, आपके होस्टिंग अकाउंट से लिंक हो जाएगा। ठीक है, अब अगला स्टेप क्या होगा? अगला स्टेप होगा कि आपको जाना होगा वेबसाइट्स वाले मेन्यू पे। हमने डोमेन नेम ले लिया, होस्टिंग ले ली है, अब हमें अपना ब्लॉग सेटअप करना है। तो वेबसाइट्स वाले मेन्यू पे आप जाओगे, यहाँ पे आपको क्रिएट और माइग्रेट अ वेबसाइट पे क्लिक करना होता है। इसके बाद स्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना, ये आपके सामने विजर्ड आएगा। Then after create a new website, इसे सेलेक्ट करेंगे और आपको यहाँ पे प्लेटफॉर्म चूज करना है WordPress with AI. Now अब जो आप ब्लॉग बनाने वाले हो उस ब्लॉग का एक बैक एंड एक्सेस भी रहेगा, जहां पे लॉगिन करके आप ब्लॉग पोस्ट राइट करोगे, पेजेस वगैरह क्रिएट करोगे, तो वो लॉगिन डिटेल आप यहां पे क्रिएट करते हो। अपना ईमेल एड्रेस टाइप रखना, उसके बाद यहां पे आप अपना पासवर्ड वगैरह क्रिएट कर सकते हो। मैं एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पे बना लेता हूँ। अच्छा, एक चीज़ और है, काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो मेरे यूट्यूब वीडियोज़ देखते हैं और अपने किसी भी ऐप का प्रमोशन करवाना चाहते हैं या किसी भी बिजनेस का प्रमोशन करवाना चाहते हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर या मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे, तो आप इसी ईमेल एड्रेस पर मुझे कॉन्टैक्ट कीजिए, तो मेरी टीम आपको रिवर्ट बैक करेगी। अगर हमें आपका प्रोडक्ट जेन्युइन लगेगा, सही लगेगा, या आपकी सर्विस जो आप प्रमोट करवाना चाह रहे हो वो आपकी सही लगती है हमें, तभी हम प्रमोशन करते हैं, सबको प्रमोशन नहीं करते। तो कॉन्टैक्ट ईमेल यही है, आप चाहो तो इस पर अपनी क्वेरी वगैरह ड्रॉप कर सकते हो। इसके बाद कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपसे कहेगा add plugins to your website, तो फिलहाल अभी हम कोई प्लगइन वगैरह ऐड नहीं करने वाले हैं, आपको सिंपली स्किप कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टेम्पलेट वगैरह का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पर एक काम करेंगे, हम जनरेट प्रेस को चूज कर लेते हैं। सिंपली आपको सेलेक्ट कर लेना है, तो जनरेट प्रेस थीम हम इंस्टॉल करेंगे। ये तो फ्री थीम इंस्टॉल कर रहे हैं, बट मैं आपको प्रीमियम प्लगइन भी जनरेट प्रेस का प्रोवाइड करूंगा। देन आफ्टर स्किप पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको अपना डोमेन नेम चूज करना होता है। जो भी डोमेन नेम आपने लिया होगा ना, इस ड्रॉप डाउन में आपको दिखाई देगा, जैसे मेरा डोमेन नेम भी दिख रहा है how to search dot in, simply select कर लेंगे और इसके बाद आपको फिनिश सेटअप पे क्लिक कर देना है। एक चीज और कंफर्म कर लेना, यहाँ पे सर्वर लोकेशन आपको चूज करना होता है। मेरा नियरेस्ट सर्वर इंडिया का ही है, तो यहाँ पे देखो एशिया में, इंडिया में, मुंबई में ऑलरेडी Hostinger का सर्वर है। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो बांग्लादेश से, तो आप चेक कर लेना कि आपका नियरेस्ट सर्वर का ऑप्शन यहाँ पे कौन सा दिखाता है। यहाँ पे देखो सारे ऑप्शन दिखाता है, एशिया में सिंगापुर में है, इंडिया में है, यूरोप में फ्रांस में है। तो अपना नियरेस्ट सर्वर लोकेशन आप चूज करोगे, मैंने इंडिया चूज किया है। इसके बाद हम फिनिश सेटअप पे क्लिक कर देंगे। कुछ ही सेकंड्स में WordPress सॉफ्टवेयर हमारे डोमेन पर इंस्टॉल हो जाएगा। प्रोसेस यहाँ पे देख सकते हो स्टार्ट हो गई है। All right, so WordPress successfully install हो चुका है। अब इसके बाद एक चीज़ हमें और चेक करनी है कि हमारे डोमेन पर एसएसएल सर्टिफिकेट यानी कि लॉक सिंबल वाला जो फीचर है, कनेक्शन सिक्योरिटी वाला, ये इंस्टॉल हुआ है या नहीं। तो आपको जाना होगा कंट्रोल पैनल में, मैनेज साइट पे आप क्लिक करोगे। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी सारे आपको ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। आपको जाना है सिक्योरिटी में और यहाँ पे मिलेगा एसएसएल। तो अभी हम देख सकते हैं ये मेरा डोमेन नेम है और ये एसएसएल का स्टेटस है, अभी इंस्टॉल हो रहा है। ये ऑटोमेटिकली इंस्टॉल होना शुरू हो जाता है जब आप WordPress अपने डोमेन पे इंस्टॉल करते हो। तो कुछ सेकंड आपको वेट करना होगा, उसके बाद यहाँ पे एक्टिव लिख करके आएगा।
अगर इन केस यहाँ पे फेल्ड लिख करके आता है तो यहाँ पे तीन डॉट्स भी आपको दिखाई देंगे, उस डॉट पे क्लिक करना तो वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा री इंस्टॉल एसएसएल। बस क्लिक करने पे आपके डोमेन पे एसएसएल इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं कुछ सेकंड्स वेट करूँगा। ओके, तो आप देख सकते हो SSL is installed for how to search dot in, है ना, मेरे डोमेन नेम पे एसएसएल इंस्टॉल हो चुका है। अब एक काम करते हैं, दूसरे ब्राउजर में मैं अपना डोमेन नेम ओपन करके देखूंगा how to search dot in, enter push करते हैं। देखो यहाँ पे एक वेबसाइट बन करके आ गई है ना। यहाँ पे एक बेसिक सी वेबसाइट बनी है, एक टाइटल लिखा हुआ है, मेरा डोमेन नेम लिखा है, यहाँ पे एक डमी पोस्ट लिखी है, उसका कुछ कंटेंट है, डेट लिखी है। आज 22 अगस्त 2023 है जिस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे 22 अगस्त देखो लिखा हुआ, ऊपर 22 अगस्त है और यहाँ पे एक फुटर वगैरह बना हुआ है। अब इस पूरे वेबसाइट को हम कस्टमाइज करेंगे, ठीक है। तो कस्टमाइज करने के लिए हम क्या करते हैं, वापस चलते हैं अपने फायरफॉक्स ब्राउजर में और यहाँ पे अपना डोमेन नेम पहले ओपन करेंगे how to search dot in. अब हमें बैकएंड में लॉगिन करना है, अपने जो वेबसाइट बनाई है, जो हमने ब्लॉग सेटअप किया है, उसका बैकएंड कैसे एक्सेस करेंगे। तो डोमेन नेम के आगे आपको लगाना होता है forward slash then W P minus admin, ये सिर्फ हाइफन भी कहते हैं। आप जैसे एंटर पुश करोगे ये आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा। देखो यहाँ पे यूजर नेम आपका ईमेल एड्रेस है और पासवर्ड वही सेम रहेगा जो आपने इंस्टॉलेशन के टाइम पे क्रिएट किया था। तो मैं फटाफट यहाँ पे पासवर्ड एंटर कर देता हूँ, इसके बाद लॉगिन पे क्लिक करेंगे। Here we go. तो ये है हमारा WordPress का डैशबोर्ड। हमने blogger भी यूज़ किया है। blogger का डैशबोर्ड कैसा दिखता है, ऐसा दिखाई देता है, लेकिन जो WordPress का डैशबोर्ड है वो ऐसा दिखाई देता है। इसमें आपको बहुत सारे टूल्स मिलेंगे, जैसे ये पोस्ट वाला सेक्शन है, यहाँ से आप पोस्ट राइट कर सकते हो। मीडिया में जितनी भी मीडिया फाइल्स हैं वो सब आप यहाँ पे अपलोड कर पाओगे। पेजेस में आप जा करके सारे लीगल पेजेस क्रिएट कर सकते हो, जैसे अबाउट अस है, कॉन्टैक्ट अस है, टर्म्स एंड कंडीशंस है, प्राइवेसी पॉलिसी है, एफिलिएट डिस्क्लोजर है। ये सारे पेजेस आपके ब्लॉग पे मौजूद होना बेहद जरूरी है, तभी आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता है। इसके बाद जितने भी कमेंट्स आपके ब्लॉग पे आएंगे वो सब आप यहाँ पे देख पाओगे। अपीयरेंस में जाके हम थीम्स में जाकर के थीम्स चेंज कर सकते हैं, वेबसाइट का लेआउट चेंज कर सकते हैं। तो आपको ऐड न्यू पे क्लिक करना है। I think जो जनरेट प्रेस थीम हमने चूज की थी ना वो इंस्टॉल हुई नहीं किसी वजह से। तो यहाँ पे देखो ये है जनरेट प्रेस। अगर यहाँ पे आपको नहीं दिखाई देती है तो सर्च थीम्स में जाना और यहाँ पे टाइप करना generate P R E double S. तो ये आ गई जनरेट प्रेस। इस थीम को आप इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लोगे। ओके, इसके बाद इसे एक्टिवेट कर देते हैं। अब जब आप थीम को चेंज करते हो और कोई नई थीम एक्टिवेट करते हो तो आपके ब्लॉग का डिज़ाइन बिल्कुल चेंज हो जाता है। देखो मैं आपको ओपन करके भी दिखाता हूँ, how to search dot in, ठीक है, इसे ओपन करते हैं। देखो डिज़ाइन चेंज हो गया। ये थीम अच्छी इसीलिए कहलाती है क्योंकि ये ना ब्लॉगिंग के लिए ही बनाई गई है। प्रॉपर स्ट्रक्चर एक ब्लॉग वाला आता है। देखो सबसे ऊपर यहाँ पे ये पूरा हेडर कहलाता है। हम यहाँ पे लोगो लगाएंगे, कुछ मेन्यूज बनाएंगे। ये वाले एरिया जो है इसमें आपको सिर्फ पोस्ट दिखाई देंगे, जितने भी पोस्ट आप पब्लिश करोगे वो सब यहाँ पे दिखाई देगी। ये राइट वाला एरिया साइड बार कहलाता है, तो इसमें आप कोई भी सोशल मीडिया लिंक्स पुट कर सकते हो, रिलेटेड कॉन्टेंट पुट कर सकते हो, स्पॉन्सर्ड एड्स वगैरह डिस्प्ले करवा सकते हो।
वो सारी चीज़ें साइड बार में रखी जाती हैं। और बॉटम वाला एरिया फुटर एरिया कहलाता है, जिसमें आप अपने क्रेडिट्स वगैरह पुट कर सकते हो कि भाई ये blog built by Saddam Kassim या आपका नाम या कोई भी लिंक वगैरह आपको रखना है, वो सब आप फुटर में रख सकते हो, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट जब फर्स्ट टाइम आप WordPress को इंस्टॉल करते हो तो एक पोस्ट पहले से बनी हुई मिलती है, हेलो वर्ल्ड उसका टाइटल होता है और ये कुछ कॉन्टेंट लिखा होता है। अभी हमने यहाँ पर एक पोस्ट लिखी थी, ये वाली पोस्ट, इसे ओपन करते हैं। अब सेम पोस्ट को हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे यहाँ से और WordPress में लिखने की कोशिश करते हैं। पोस्ट कैसे लिखी जाती है, यहाँ पे जाओगे पोस्ट्स में और आपको सिंपली ऐड न्यू पे क्लिक कर देना है। टाइटल वाला बॉक्स ये है, यहाँ पे पेस्ट कर दो, टाइटल आ गया, how to download Droid APK file, ठीक है। उसके बाद कंटेंट कहाँ है, ये पूरा कंटेंट है। तो यहाँ से टेक्स्ट टेक्स्ट तो हम पहले कॉपी करेंगे, इमेजेस कॉपी नहीं करेंगे अभी, मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं करेंगे। तो यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है टेक्स्ट को, इसके बाद एंटर पुश कर दो। इसके बाद अगला कंटेंट क्या है, अगला कंटेंट ये है, पूरा यहाँ से हमने कॉपी किया। डाउनलोड फाइल वाले लिंक को छोड़ देते हैं, हम एक बटन क्रिएट करेंगे। लिंक ज़्यादा सही नहीं लग रहा है, बटन बढ़िया लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस पूरे के पूरे कंटेंट को पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो ये तो बेसिकली WordPress में हो गया। भाई ऐसे ही एक पोस्ट हमने blogger में भी तो लिखा था ना, फ्री वाला blogger था, सेम टाइटल वाला एरिया भी था, कंटेंट वाला एरिया भी था। तो भाई हम होस्टिंग में क्यों पैसे खर्च करें, डोमेन में क्यों पैसे खर्च करें, क्या फ़ायदा है WordPress में आने का, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि WordPress में आप कंटेंट को स्ट्रक्चराइज कर सकते हो। राइट हैंड साइड पे आपको पोस्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको मिलेगा कैटेगरीज। हो सकता है ऐसे बंद हो तो आपको इसे ओपन करना होता है। बाय डिफॉल्ट एक ब्लॉग कैटेगरी बनी है। अब ये एपीके वाला पोस्ट है, अगर आप चाहते हो कि जितने भी फ्यूचर में आप एपीके वाले पोस्ट लिखोगे वो सिर्फ एपीके वाली कैटेगरी में ही जाएगा, तो यहाँ पे आप एक न्यू कैटेगरी बना सकते हो। उस कैटेगरी का नाम दे दो एपीके डाउनलोड्स, ठीक है। Then after add new category पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एपीके डाउनलोड नाम की हमने एक पोस्ट कैटेगरी बनाई है जिसके अंदर ये वाला पोस्ट असाइन हो जाएगा। कल को कोई नया पोस्ट आप लिखोगे तो वो भी आप एपीके कैटेगरी के अंदर डाल सकते हो। इससे आपका पूरा ब्लॉग स्ट्रक्चराइज हो जाएगा। दूसरी चीज, यहां पर देखो फीचर्ड इमेज का एक ऑप्शन होता है। आप इस पोस्ट में एक फीचर्ड इमेज लगा सकते हो, यानी एक थंबनेल लगा सकते हो जो बेसिकली यूजर को बताएगा कि ये पोस्ट किस बारे में है। तो फीचर्ड इमेज को सिंपली आप यहां से सेट करोगे, सेलेक्ट फाइल में जाएंगे और ये रही वो फाइल। हमने blogger में इस फाइल को एज अ इमेज इंसर्ट किया था, तो ये फीचर्ड इमेज नहीं कहला रही थी, ये रिप्रेजेंट नहीं कर रही थी कि पोस्ट किस बारे में, ये तो सिर्फ हमने इमेज इंसर्ट की थी ताकि यूजर को सही लगे, यार टेक्स्ट पढ़ने में ज्यादा मजा नहीं आ रहा, थोड़ी इमेज दिखा दी हमने। लेकिन गूगल के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको यहाँ पे फीचर्ड इमेज सेट करनी चाहिए। तो ये रही featured image, set featured image पे क्लिक करो, ये ऑफिशियली इस तरह से सेट हो जाती है। अभी इतना हमने किया है, अभी बहुत कुछ मैं आपको और भी करके दिखाने वाला हूं। अभी फिलहाल इतना करने के बाद अब हम पब्लिश पे क्लिक करेंगे और फिर से पब्लिश कर देते हैं। That's it, post publish हो गया है। न्यू टैब में ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पर देखो ये एक फीचर्ड इमेज कहलाएगी, ठीक है। यहाँ पे टाइटल आ गया, ये इंट्रोडक्शन है।
अब फीचर्ड इमेज का मतलब क्या है समझ आता हूं मैं आपको। अभी हम चलते हैं अपने होम पेज पे, तो मेन डोमेन पे चलते हैं। देखो यहाँ पे how to download वाली फाइल है, यहाँ पे इमेज दिखाई दे रही है, थोड़ा सा कंटेंट है। यूजर अगर इस इमेज पे क्लिक करेगा तो पोस्ट ओपन हो जाती है, मतलब ऑटोमेटिकली क्लिकेबल इमेज बन गई है और ये अपने पोस्ट से ही लिंक हो जाती है और ये सीधा हमारे होम पेज पे ही देखो पोस्ट दिख रही है। इस वाले में कहीं पे कोई इमेज नहीं दिखाई दे रही, सिर्फ टाइटल लिखा हुआ है, तो यूजर सिर्फ टाइटल पे क्लिक करके पोस्ट रीड कर सकता है। बट अगर इमेज दिख रही होती है इस तरह की तो यूजर को ईजिली क्लियर हो जाता कि हाँ ये पोस्ट किस बारे में है, है ना। तो एक अच्छा फायदा इसका ये भी होता है। दूसरी चीज़, अब हम इस पोस्ट का एसईओ करना सीखेंगे। हमें एसईओ करना है ताकि इस पोस्ट को हम ईजिली रैंक करवा सकें। ब्लॉग में बहुत ज़्यादा लिमिटेशंस है, सॉरी blogger में बहुत ज़्यादा लिमिटेशंस है, बट यहाँ पे लिमिटेशन नहीं है। WordPress के इस लोगो पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे हम जाएंगे ऐड न्यू पे क्लिक करते हैं और एक प्लगइन इंस्टॉल करेंगे जो एसईओ के काम आता है। प्लगइन क्या होता है? छोटे-छोटे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करते हैं। जैसे अगर आपको एसईओ करना है तो एसईओ का एक अलग से प्लगइन आता है, वो सिर्फ एसईओ करने का ही काम करेगा। अगर आपको कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करना है तो कॉन्टैक्ट फॉर्म का एक अलग से प्लगइन आता है जो सिर्फ कॉन्टैक्ट फॉर्म ही बनाता है। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे, सर्च प्लगइन्स में जाके R A N K M A T H, rank math. Rank math एक एसईओ वाला प्लगइन है जो आपके ब्लॉग पोस्ट को रैंक करवाने में काफ़ी हेल्प करेगा। तो सबसे पहला प्लगइन आपको यहाँ पे दिख रहा है, दो मिलियन से ज़्यादा एक्टिव इंस्टॉलेशन हैं और भाई सभी ने इसको फाइव स्टार रिव्यू दिया। देखो छह हज़ार के अराउंड रिव्यूज़ हैं, सब के सब फाइव स्टार रिव्यूज़ हैं। इस प्लगइन को इंस्टॉल करके आपको एक्टिवेट कर लेना है। ये मैंने इसको एक्टिवेट कर दिया। ओके, इसके बाद एक सेटअप विजर्ड है। फिलहाल आपको कोई भी अकाउंट क्रिएट करने की जरूरत नहीं है, सिंपली स्किप नाउ पे क्लिक कर दो और ये आ गया सेटअप विजर्ड। तो गेटिंग स्टार्टेड है, यहाँ पे आपको एडवांस्ड सेलेक्टेड रखना है। इसके बाद स्टार्ट विजर्ड पे आप क्लिक करोगे। अब यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी होगी इस प्लगइन को ताकि ये आपके ब्लॉग को ऑप्टिमाइज करने में हेल्प करेगा। जैसे how to search dot in क्या है, ये पूछ रहा है क्या है, एक पर्सनल ब्लॉग है, कम्युनिटी ब्लॉग है, न्यूज साइट है, क्या है। तो फिलहाल इसको हम पर्सनल ब्लॉग पे ही सेट करके रखेंगे। वेबसाइट का नाम आप यहाँ पे दे सकते हो, कुछ भी नाम दे दो, जैसे मेरे वेबसाइट का ही नाम है how to search, तो मैंने यहाँ पे how to search दे दिया। पर्सनल ऑर्गेनाइजेशन नेम में भी सेम नेम ऑटोमेटिकली इंसर्ट हो जाता है। यहाँ पे एक लोगो हम अपलोड कर सकते हैं जो 112 बाई 112 पिक्सल का रहेगा। तो मैंने आपको कैनवा में ऑलरेडी बताया है कैसे इमेजेस को डिजाइन करना है और कस्टम साइज कैसे सेट करते हैं। तो आप 112 बाई 112 का एक लोगो डिजाइन कर लेना, उसे एक्सपोर्ट कर लेना पीएनजी फॉर्मेट में और यहाँ पे अपलोड कर देना। फिलहाल अभी कोई लोगो है नहीं मेरे पास तो मैं यहाँ पे अपलोड नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। नाउ यहाँ पर देखो ये कुछ ऑप्शन दिया है connect to your Rank Math account. फिलहाल ये सब करने की जरूरत नहीं है, तो सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दो। अब हम साइट मैप्स वाले ऑप्शन पे आ गए। रैंक मैथ की सबसे खास बात यह है कि ये ऑटोमेटिकली आपके ब्लॉग पोस्ट के सारे साइट मैप्स क्रिएट कर देता है। साइट मैप एक फाइल होती है डॉट एक्स एम एल फाइल, जिसमें आपके ब्लॉग के सारे लिंक्स दिए होते हैं, सारे यू आर एल दिए होते हैं। गूगल को समझने में आसानी होती है कि हाँ कितने यू आर एल्स हैं, और वो ईजिली आपके ब्लॉग पोस्ट को इंडेक्स करवा पाता है, आपके सारे लिंक्स को अपने डेटाबेस में इंडेक्स कर पाता है। तो साइट मैप फाइल क्रिएट करना बेहद जरूरी है। blogger में ये चीज मुमकिन नहीं थी, बट यहाँ पे चीज मुमकिन है। प्लगइन इंस्टॉल करो, साइट मैप एक बार में क्रिएट हो जाता है। ठीक है, इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे फिर से क्लिक करेंगे।
लास्ट है ऑप्टिमाइजेशन, जो ऑप्शन सेलेक्टेड है एज इट इज छोड़ देना, save and continue and then return to dashboard. Okay, तो प्लगइन हमने सक्सेसफुली सेटअप कर लिया है। अभी फिलहाल और भी कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब हम वापस फिर से पोस्ट में जाएंगे, ऑल पोस्ट पे। हमने अभी एक पोस्ट पब्लिश की है, how to download Tordroid APK file. अब आप एडिट पे क्लिक करोगे और देखना यहाँ पे कुछ नए नए ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। जैसे राइट हैंड साइड पे देखो स्कोर आ गया ये, है ना, रैंक मैथ स्कोर दे रहा है 100 में से मात्र 5 रेटिंग आपके कंटेंट को मिली है। तो अब हम इस प्लगइन की हेल्प से अपने इस पूरे पोस्ट को एसईओ ऑप्टिमाइज्ड करेंगे। आपको इस स्कोर पे क्लिक करना होता है तो ये पैनल आपको दिखाई देगा। गूगल में कुछ इस तरह से आपका रिजल्ट दिखने वाला है। तो सबसे पहली चीज देखो यहाँ पे दिया है फोकस कीवर्ड। फोकस कीवर्ड में आप अपना मेन कीवर्ड डाल दोगे, स्मॉल में कैपिटल में सब में चलेगा, T O double R D R O I D A P K, इसके बाद कॉमा लगा दो। ये हमारा मेन कीवर्ड था। देखो जैसे ही मैंने कीवर्ड डाला है प्लगइन को समझ में आ गया भाई इस कीवर्ड के लिए इस पूरे पोस्ट को रैंक करवाना है। तो ये पोस्ट कैसा लिखा है इस कीवर्ड के हिसाब से, रेटिंग इसने देखो इंप्रूव कर दी, 61 आउट ऑफ 100 हो गया। पहले 5 था, अब 61 रेटिंग दे रहा है। मतलब ये प्लगइन चेक कर पाया कि हाँ इस कीवर्ड के हिसाब से ही कॉन्टेंट लिखा हुआ है। कुछ और पॉइंट्स यहाँ पे दे रहा है, उसे भी हमें फिक्स करना होगा, जैसे कि the focus keyword was not found in the SEO meta description. अब ये मेटा डिस्क्रिप्शन क्या बवाल है इसको भी समझ लेते हैं। चलो गूगल पे चलते हैं सीधा, ठीक है। यहाँ पे टाइप करते हैं T O double R D R O I D A P K, type किया हमने। अब यहाँ पे देख रहे हो ये वाला एक आर्टिकल है जो रैंक कर रहा है। यहाँ पे ये जो टेक्स्ट लिखा है ना, ये थोड़ा सा जो टेक्स्ट दिखाई देता है इसे हम मेटा डिस्क्रिप्शन कहते हैं, ठीक है। ये जो सबसे ऊपर ब्लू ब्लू दिखाई देता है जिसपे आप अक्सर क्लिक करते हो, इसे हम साइट टाइटल कहते हैं। ये साइट टाइटल है और ये मेटा डिस्क्रिप्शन है। तो प्लगइन हमें कह रहा है भाई कि मेटा डिस्क्रिप्शन में कहीं पे तुम्हारा फोकस कीवर्ड नहीं दिख रहा है। तो चलो फोकस कीवर्ड को सेट करते हैं। फोकस कीवर्ड ये है। अब कैसे सेट करेंगे मेटा डिस्क्रिप्शन में, तो यहां पे देखो ये दिया है एडिट स्निपेट, क्लिक करो इसके ऊपर। टाइटल वाला बॉक्स ये आ गया। टाइटल में जो हमारे ब्लॉग का टाइटल वो ऑटोमेटिकली फैच हो रहा है। परमा लिंक में बेसिकली परमा लिंक यानी जो लिंक रहेगा वो है। ये डिस्क्रिप्शन वाला जो बॉक्स है यहाँ पे आप अपना फोकस कीवर्ड भी पुट करोगे। तो हम ऐसा कुछ लिख सकते हैं, downloading the Tor D R O I D A P K file is super easy, just go ahead and hit the download button to download the Tordroid APK file. ऐसा कुछ लिख दिया। इसमें मैंने नेचुरल तरीके से कीवर्ड को देखो इंसर्ट कर दिया है। टॉरड्रॉइड एपीके मेरा फोकस कीवर्ड आ गया ना डिस्क्रिप्शन में। बस इतना करने के बाद अब मैं बंद कर दूंगा। देखो स्कोर इंप्रूव हो गया, 63 हो गया, पहले 61 था। और देखो इस पॉइंट पे ग्रीन टिक लग गया, मतलब हमने ये वाला पॉइंट फिक्स कर लिया, एसईओ के हिसाब से बेहद जरूरी था। उसके बाद ये कह रहा है योर कंटेंट इज 550 वर्ड से 550 वर्ड का कंटेंट है यार, कम से कम 600 वर्ड का होना चाहिए। एसईओ के हिसाब से तो 600 वर्ड कम से कम होने चाहिए। तो चलो थोड़ा बहुत कंटेंट एक काम करते हैं, या तो और लिखवा लेना चैट जीपीटी से, मैं एक काम करता हूँ, सीधा कॉपी पेस्ट कर देता हूँ ताकि एटलीस्ट 600 का क्राइटेरिया तो क्रॉस कर जाए, है ना। तो नीचे मैं कहीं पे लिख देता हूँ यहाँ पे ऐसा कुछ, ताकि ये 600 वर्ड्स को एटलीस्ट काउंट कर ले। देखो 602 वर्ड का हो गया ना, तो मतलब यहाँ पे टिक बन करके आया, क्रॉस तो एटलीस्ट हट गया है। तो कम से कम आप कोशिश करो कि हज़ार वर्ड का आर्टिकल लिखो, 1000 वर्ड का कम से कम आपका आर्टिकल होना ही चाहिए। अब ये डुप्लीकेट मैंने कर दिया सिर्फ आपको दिखाने के लिए, बट एक्चुअल में आपको ऐसे डुप्लीकेट नहीं करना है कॉन्टेंट को, आप रियल कॉन्टेंट अपना खुद से राइट करोगे। स्कोर देखो इंप्रूव हो गया, 65 हो गया। अब अगले पे चलते हैं एडिशनल पे। एडिशनल में कह रहा है the focus keyword was found in the sub headings. Sub heading क्या कहलाती है? ये सब हेडिंग कहलाती है। तो इसमें भाई फोकस कीवर्ड तो इसको मिल गया ना, चलो ठीक है मिल गया, कोई दिक्कत नहीं है। अगला क्या है, add an image with your focus keyword as alt text. एक इमेज अपनी पोस्ट में ऐड करो और उस इमेज में ऑल्ट टेक्स्ट के तौर पे फोकस कीवर्ड को भी सेट करना है। तो एक इमेज आप कोशिश करो कम से कम एक इमेज तो आपके इस पोस्ट में कहीं ना कहीं होनी ही चाहिए। आप टॉर्ड्रॉइड एपीके के हिसाब से कैनवा पे जाके इमेज वगैरह डिज़ाइन कर लेना। मैं यहाँ पे साइट ओरिजिन वाली इमेज ही अपलोड करूंगा। तो यहाँ पे इमेज कैसे अपलोड करते हैं WordPress में, आप पहले क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो एक प्लस मिलेगा, क्लिक करना। इसके बाद ये आ गया इमेज वाला ऑप्शन, सिंपली अपलोड कर सकते हो यहाँ से। तो मेरे पास कोई एक इमेज, जैसे मान लो चलो ये सी क्लीनर की एक इमेज पड़ी है, मैं इसे ही अपलोड कर देता हूँ, ठीक है, ये अपलोड कर दी। अब मैंने इमेज तो अपलोड कर दी है, लेकिन ये कह रहा है कि अल्ट टेक्स्ट में अपना फोकस कीवर्ड भी सेट करो। तो इस इमेज को आपको सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे उसके बाद राइट हैंड साइड पे आपको यहाँ पे जाना होता है इस वाले आइकन में सेटिंग्स पे, ठीक है। इमेज को सेलेक्ट करो, फिर सेटिंग्स वाले आइकन पे जाओ तो ये ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट वाला बॉक्स आ गया। इसके अंदर सिंपली टाइप कर दो टॉर्ड्रॉइड एपीके। तो हमने एज अ ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट एक इमेज में फोकस कीवर्ड को भी सेट कर दिया। देखो स्कोर इंप्रूव हो गया, 68 हो गया। फिर से क्लिक करो और देखो यहाँ पर एडिशनल में चलते हैं तो ये वाला पॉइंट हमने फिक्स कर लिया। कहाँ गया इमेज वाला? इमेज वाला ऑप्शन ये रहा। The focus keyword was found in image alt attribute. Keyword density आ रही है 1.83 जो ठीक ठाक है, मतलब नंबर ऑफ वर्ड के हिसाब से कितने बार कीवर्ड यूज होना चाहिए तो वो ठीक है यहाँ पे, है ना। ये प्लगइन खुद ही बताता है। अगर आप ज़्यादा बार कीवर्ड को स्टफ कर दोगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप ओवर कीवर्ड स्टफिंग करते हो तो वो स्पैमिंग में आ जाता है। बट इस रैंक मैथ प्लगइन ने पहले कैलकुलेट कर लिया कि भाई 600 वर्ड का आर्टिकल है तो कितनी बार कीवर्ड आना चाहिए, जो मेन कीवर्ड है 1.83 परसेंटेज कीवर्ड डिफिकल्टी, तो ठीक है, है ना, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। The URL is 79 characters long, consider shortening it. अब जो URL क्या है, URL का मतलब क्या है मैं समझाता हूँ। यहाँ पे मैं इस पोस्ट को ओपन करता हूँ तो सबसे टॉप पे देखो ये पूरा URL कहलाएगा, पूरा URL है ये। अब इस URL में बेसिकली दिक्कत क्या है कि बहुत बड़ा URL है। मेन डोमेन तो देखो हमेशा आएगा URL में, लेकिन यहाँ पे ये index.php आ रहा है, इसके बाद ईयर आ रहा है, फिर मंथ आ रहा है, फिर डेट आ रही है, उसके बाद ये पूरा का पूरा टाइटल आ रहा है। ये सब फिजूल की चीज़ें एसईओ के हिसाब से ये ठीक नहीं है। तो इसे बेसिकली इस पूरे लिंक को मालूम क्या कहते हैं, इस पूरे लिंक को हम कहते हैं परमा लिंक, और ये परमा लिंक का स्ट्रक्चर है। तो हमें WordPress में परमा लिंक का स्ट्रक्चर फिक्स करना होगा। स्ट्रक्चर कैसे फिक्स करते हैं आपको जान, सबसे पहले इस पोस्ट को अपडेट कर देना ना, क्योंकि हमने एसईओ के इश्यूज फिक्स किए, अपडेट कर दिया। WordPress के डैशबोर्ड में चलते हैं, यहाँ पे मिलेगा सेटिंग्स, सेटिंग्स में मिलेगा परमा लिंक्स। तो यहाँ पे देखो पाँच छह different different type of structures के फॉर्मेट दिए हैं, आप कोई से भी स्ट्रक्चर फॉर्मेट यूज़ कर सकते हो अपने ब्लॉग पोस्ट आर्टिकल्स के लिए। तो मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ पोस्ट नेम वाला। डोमेन नेम के बाद सीधा जो मेरे पोस्ट का टाइटल है वो आ जाना चाहिए। तो ये मैंने फॉर्मेट यहाँ पे चूज़ कर लिया। blogger में ऐसा कुछ भी नहीं है, blogger में कोई ऐसा ऑप्शन ही आपको नहीं मिलेगा कि आप परमा लिंक वगैरह सेट कर सको अपने हिसाब से, कुछ भी नहीं है। जो स्टैंडर्ड पहले से गूगल ने सेट कर दिया वही आपको यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर बेसिकली हम ये वाला फॉर्मेट यूज़ करेंगे। एक बार सेव चेंजेस पे क्लिक करते हैं और वापस ऑल पोस्ट पे चलते हैं और एडिट पे क्लिक करेंगे। ओके, अभी फिर से स्कोर पे क्लिक करते हैं। जैसे देखो मैंने स्कोर पे क्लिक किया ना, अब यहाँ पे एक बार फिर से देख लेते हैं कि नंबर ऑफ कैरेक्टर्स कितने आ रहे हैं परमा लिंक में। तो एडिट स्निपेट पे क्लिक करो, देखो ये काफ़ी बड़ा आ रहा है ना, how to download Tordroid APK file, इतना बड़ा हमें यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक काम करो, मेन कीवर्ड रहना ज़रूरी है, तो एक्स्ट्रा टेक्स्ट को हम हटा सकते हैं। टॉर्ड्रॉइड APK file इतना रख सकते हो या फिर सीधा टॉर्ड्रॉइड हाइफन APK, बस इतना काफ़ी है। ठीक है, इसके बाद क्लिक कर दो, मतलब बंद कर दो इसे। तो देखो 71 स्कोर हो गया। फिर से एडिशनल पे चलते हैं, देखो हमने जो URL वाला इशू था वो भी फिक्स कर लिया। The URL is 37 characters long, great, सही हो गया ये, है ना। इसी तरह से एक एक करके आपको क्या करना होगा, इस पूरे स्कोर को फिक्स करना है। अब अगली चीज कह रहा है link out to external resources. आपको एक लिंक बनाना होगा जो एक्सटर्नल रिसोर्स को कनेक्ट करेगा, वो लिंक आपको यहाँ पे बनाना पड़ेगा, किसी दूसरी वेबसाइट से लिंक हो जाए। तो मैं यहाँ पे काम करता हूँ, एक बटन क्रिएट करता हूँ जो डाउनलोड बटन होगा। प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम सर्च करेंगे BUTT, तो ये आ गया बटन्स। क्लिक कर दो, देखो यहाँ पे एक डिफॉल्ट बटन बन करके आ गया। बटन के ऊपर क्या टेक्स्ट लिखना है वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। मैं लिख देता हूँ डाउनलोड टॉरड्रॉइड APK। ठीक है, ये तो मैंने बटन बना दिया। अब मैं क्या करूंगा, इस बटन को अभी फिलहाल लिंक करवा देता हूं गूगल प्ले स्टोर के यूआरएल से। तो कैसे लिंक करवाते हैं, आपको इस बटन के ऊपर पहले क्लिक कर देना होता है। इसके बाद देखो यहाँ पे लिंक वाला ऑप्शन मिलेगा, सिंपली इस पे क्लिक करो और जो भी लिंक आप कनेक्ट करवाना चाहते हो उस लिंक को आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ H T T P S colon slash slash play store dot Google dot com, शायद यही इसका यूआरएल है, या play dot Google dot com है ना, शायद play dot Google dot com है। तो ये मैंने एक्सटर्नल लिंक यहाँ पे कनेक्ट करवा दिया, इस पर सिंपली क्लिक कर देना। अब देखो इस बटन को मैंने एक्सटर्नल साइट से कनेक्ट करवा दिया है, तो यहाँ पे ये एक्सटर्नल लिंक कहलाएगा। और यहाँ पर हम देख सकते हैं स्कोर भी इंप्रूव हो गया, 27 आउट ऑफ 100 हो गया। फिर से चलते हैं वापस, अ, रैंक मैथ के स्कोरिंग वाली लिस्ट में, और यहाँ पर देखो ये चेकलिस्ट है, तो हमने एक्सटर्नल लिंक भी क्रिएट कर दिया है। We couldn't find any internal link in your content. अब इंटरनल लिंक क्या है? इंटरनल लिंक का मतलब ये है, हमने एक पोस्ट राइट करा है अपने ब्लॉग में, एक दूसरा पोस्ट भी हमें राइट करना है अपने ब्लॉग में, और इन दोनों पोस्ट को आपस में लिंक के जरिए कनेक्ट करवा देना है। तो एक पोस्ट पहले से लिखा हुआ है हमारे पोस्ट में, है ना, यहाँ पे वापस हम चलते हैं ब्लॉग में, एक पोस्ट हेलो वर्ल्ड नाम का पहले से लिखा है। अभी एक काम करते हैं, इस पोस्ट को इससे ही लिंक करवा देते हैं। बाद में आप क्या करना, जब दूसरे पोस्ट एपी के टाइप के लिखोगे ना तो उन्हीं को आपस में लिंक करवाना। अभी ये तो इरिलेवेंट है ना, बट चूंकि मुझे इंटरनल लिंक आपको दिखाना है तो मैं इससे कनेक्ट करवा देता हूँ। कैसे कनेक्ट करवाते हैं, इसको ओपन कर लो इस वाले पोस्ट को, हेलो वर्ल्ड वाले पोस्ट को। तो सबसे टॉप पे देखो ये यूआरएल आ रहा है, इसे यहां से कॉपी कर लेना, ठीक है। इसके बाद वापस चलते हैं और यहां पे हम ऐसा कुछ लिख सकते हैं, यू या ब्लॉक कोड चलो यूज करते हैं। WordPress में डिजाइनिंग के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो यहाँ पे बी एल ओ, तो ये आ गया कोट, है ना, कोट पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आप ऐसा कुछ टाइप करो, you can also read about, और यहाँ पे लिख दो हेलो वर्ल्ड। मान लो मैंने ऐसा कुछ कर दिया है। अब मैं क्या चाहता हूं कि इस हेलो वर्ल्ड को लिंक करवा दूं हेलो वर्ल्ड वाले पोस्ट से। इसको मैंने सेलेक्ट किया, लिंक वाला ऑप्शन आ गया और ये हेलो वर्ल्ड वाले पोस्ट का जो लिंक था ना वो मैंने पेस्ट कर दिया। तो अब ये इंटरनल लिंक कहलाएगा। इंटरनल लिंक क्यों है? क्योंकि हमारे ब्लॉग में ही एक दूसरा पोस्ट है तो वो इंटरनली कनेक्टेड हो रहा है। ये जो गूगल वाला हमने यहाँ पे लिंक डाला था ना, गूगल दूसरी साइट है, हमारा ब्लॉग दूसरा है। हमारा तो कौन सा है, how to search dot in है, और गूगल की साइट अलग है, प्ले डॉट गूगल डॉट कॉम। तो दो डिफरेंट डिफरेंट डोमेन को जब हम कनेक्ट करवाते हैं तो वो एक्सटर्नल लिंक कहलाएगा। और यहाँ पे हमने इंटरनली अपने ब्लॉग पोस्ट को कनेक्ट करवाया है। देखो इंटरनल लिंक बन गया, स्कोर देखो कितना हो गया, 82 आउट ऑफ 100 हो गया, ग्रीन हो गया ये, मतलब अब एसईओ के हिसाब से बहुत सही पोस्ट हमारा हो चुका है। इसी तरह से आप और भी यहाँ पे चेक करते रहना, जो भी इश्यूज हैं एक एक करके फिक्स करना। ये स्कोर अगर 100 आउट ऑफ 100 आप नहीं कर पाते हो तो भी चलेगा, कम से कम 85 पहुंचा देना बस। अब ये चीज़ blogger में अवेलेबल नहीं थी, ये चीज़ WordPress में अवेलेबल है कि आप अपनी इस मेहनत को गूगल के हिसाब से एसईओ फ्रेंडली बना सकते हो और ये ईजिली रैंक कर सकता है। इसके बाद पोस्ट को हम अपडेट कर देते हैं, दैट्स इट, ठीक है। तो अभी एक बार फिर से अपने इस फ्रंट पेज को हम रिफ्रेश करके देखते हैं और ये हमारा पोस्ट है। देखो एक बार हार्ड रिफ्रेश करते हैं तो ये प्रॉपर तरीके से यहाँ पे आ गया है। नीचे देखो हमने बटन भी दे दिया है डाउनलोड टॉरॉयड एपीके, जो हमने गूगल प्ले स्टोर से लिंक करवाया। अगर मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा तो गूगल की जो प्ले स्टोर वाली साइट है देखो वो ओपन हो जाती है, है ना। तो बटन वगैरह आप इजीली यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। अब अगली चीज़ क्या है, यहाँ पे हमें कुछ सेटअप करना होगा। भाई आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल भी तो लेना है ना, पोस्ट तो राइट करना आपको आ गया है, बट गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलेगा। वैसे तो मैं ऑलरेडी ये वाला पूरा एक वीडियो बना ही चुका हूँ गूगल एडसेंस का अप्रूवल कैसे मिलता है, और बहुत सारे लोगों को इस वीडियो को देख करके गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला भी है उनके ब्लॉग पे। तो आप इस वीडियो खत्म होने के बाद इस वाले वीडियो को जरूर देखना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। गूगल एडसेंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आपका जो डोमेन नेम है, जैसे मान लो आज की डेट में आपने एक ब्लॉग स्टार्ट किया है तो कम से कम दो महीने तक कंटिन्यू ब्लॉगिंग करो, उसके ऊपर आर्टिकल्स लिखो, रियल आर्टिकल्स लिखो।
दो महीने के बाद ही गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई करना, तो आपको अप्रूवल मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दूसरी चीज़, कम से कम आपके ब्लॉग में 30 से 35 रियल पोस्ट होने चाहिए। वैसे तो 10-12 पोस्ट होंगे तो भी चलेगा, लेकिन चांस मत लो, कम से कम 30 रियल पोस्ट लिखो अपने ब्लॉग में, दो महीने में आराम से आप लिख लोगे, उसके बाद ही एडसेंस के लिए अप्लाई करना, ठीक। अब यहाँ पे कुछ लीगल पेजेस भी रेडी होना बेहद ज़रूरी है आपके ब्लॉग पे, क्योंकि जब गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई करते हो तो गूगल एडसेंस की टीम आपके ब्लॉग पे आती है, वो आपके कॉन्टेंट की क्वालिटी चेक करती है, भाई कैसा कॉन्टेंट आप लिख रहे हो, फालतू स्कैमिंग वाला कॉन्टेंट तो नहीं है। प्लस आपके ब्लॉग पे privacy policy, terms and conditions वगैरह के जो पेज पे कॉन्टेंट है वो कैसा लिखा हुआ है, तो हमें वो सारे पेजेस क्रिएट भी करने हैं और एज अ मेन्यू डिस्प्ले भी करवाना है। उसको कैसे क्रिएट करते हैं, आपको जाना होगा पहले पेजेस में और ऑल पेजेस पे चलते हैं। जब आप WordPress फर्स्ट टाइम इंस्टॉल करते हो तो बाय डिफॉल्ट प्राइवेसी पॉलिसी वाला पेज क्रिएट हो जाता है। इसमें कुछ कंटेंट भी देखो प्राइवेसी पॉलिसी का पहले से लिखा रहेगा, ये कंटेंट पहले से लिखा हुआ है, लेकिन अभी ये पेज पब्लिश्ड नहीं है, सिर्फ ड्राफ्ट है, मतलब सेव्ड है हमारे ब्लॉग में, अभी ये लाइव नहीं है। तो यहाँ से हम पब्लिश कर सकते हैं, इसको पब्लिश कर दो, ये पेज अब देखो लाइव हो जाएगा। व्यू पेज पे क्लिक करते हैं और देखना फ्रंट पेज पे प्राइवेसी पॉलिसी कुछ इस तरह से लिखी हुई दिखाई देगी। आप इस कंटेंट को रीड भी कर लेना एक बार, जहां पे आपको लगे यार चेंजेस करने की ज़रूरत है तो वहां पे चेंजेस कर देना, नहीं करना है तो मत करना, ठीक। अब इसके बाद दूसरा पेज कौन सा आता है, डिस्क्लेमर वाला पेज। तो नया पेज कैसे ऐड करेंगे, ऐड न्यू पे आपको जाना होता है, यहाँ पे टाइटल दे दो डिस C L A I M A disclaimer, और जो भी डिस्क्लेमर है आपके ब्लॉग का वो आप यहाँ पे राइट कर दोगे। अब मुझे पता है आपको कंटेंट राइट करने में दिक्कत हो रही है, तो चैट जीपीटी की हेल्प ले लो फटाफट, ठीक है। सारे टैब को पहले बंद कर देते हैं। अब यहाँ पे हम चैट जीपीटी पे वापस चलते हैं और चैट जीपीटी से कहेंगे I have a blog where I write blog posts regularly, I want you to write disclaimer page content, my domain name is how to search dot in. Domain name भी बता दिया करो ताकि कंटेंट उसी के हिसाब से राइट कर देगा। और यहाँ पे डेट भी दे देते हैं, and today's date is 22 August 2023, ठीक है। ये कमांड दे दिया। अब एंटर पुश कर दो। अब डिस्क्लेमर ये हमारे इस कमांड के हिसाब से ही राइट करके देगा, बढ़िया डिस्क्लेमर देखो लिख के देगा। देखो मैंने डेट और डोमेन नेम क्यों दिया था, अगर मैं नहीं देता ना तो यहाँ पे लिख के आता कि मतलब एक ब्रैकेट बना होता कि आपको मैनुअली अपना डोमेन नेम भी लिख देना है, जो आज की डेट है वो भी लिख दो। बट जब मैंने डेट इसको प्रोवाइड कर दिया, डोमेन नेम प्रोवाइड कर दिया, तो उसके हिसाब से सब कुछ पहले से राइट कर देगा। ये देखो पूरा का पूरा कंटेंट इसने राइट कर दिया ना, इवन हमारे डोमेन के हिसाब से एक इसने ईमेल एड्रेस भी मेंशन कर दिया है। अब सीधा यहाँ से इसको कॉपी पेस्ट कर लो।
बाकी पैराफ्रेजिंग चाहो तो करवा लेना या इस कंटेंट को एक बार खुद से रीड भी कर लेना, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, दैट्स इट। इसके बाद पब्लिश कर दो, फिर से पब्लिश कर दो, तो हमारा डिस्क्लेमर वाला पेज भी देखो रेडी हो गया है पूरे कंटेंट के साथ में। बाकी कंटेंट को कैसे पैराफ्रेज करना है वो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है। एक बार इस कंटेंट को रीड ज़रूर कर लेना, तो डिस्क्लेमर वाला पेज हो गया। इसी तरह से एक एक करके आपको अदर पेजेस भी क्रिएट करने हैं। बस मैं आपको पेजेस के नाम फटाफट बता देता हूँ, कंटेंट आप अपने हिसाब से क्रिएट कर लेना। जैसे डिस्क्लेमर है, प्राइवेसी पॉलिसी है, यहाँ पे एक पेज होना चाहिए टर्म्स एंड कंडीशंस, ठीक है, इसे भी पब्लिश कर देते हैं। कंटेंट आप खुद से क्रिएट कर लेना। देन आफ्टर होना चाहिए एफिलिएट डिस्क्लोजर, ठीक है, इसे भी आप पब्लिश कर दोगे तो तीन चार पांच ऐसे पेजेस हो गए हैं। इसके बाद एक पेज आपका होना चाहिए अबाउट अस, अबाउट अस, आप अपने बारे में इस पेज पे लिखोगे। एक पेज और होना चाहिए, तो यहाँ पे ऐड न्यू पे जाके हम कर देंगे कॉन्टैक्ट अस, ये बेहद ज़रूरी पेज है कॉन्टैक्ट अस, कॉन्टैक्ट पेज ज़रूर क्रिएट करना एडसेंस के अप्रूवल लेने से पहले, ठीक है। तो हमने टोटल कितने पेजेस यहाँ पे बनाए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः पेज बन गए, है ना। छः पेजेस हमने रेडी किए हैं। एक बार रिफ्रेश भी कर लेते हैं, कोई पेज छूटा तो नहीं है। हाँ, टोटल छः पेजेस हैं। अब इन पेजेस को एज अ मेन्यू कैसे डिस्प्ले करवाएंगे? मेन्यू का मतलब क्या होता है, सबसे टॉप वाला जो एरिया आपके ब्लॉग का है, ये ये देखो सारे मेन्यूज बन गए हैं। किसी भी एक लिंक पे क्लिक करने पे वो पर्टिकुलर पेज ओपन होता है। तो इनको मेन्यूज में आप कैसे डिस्प्ले करवाओगे? अभी राइट now खुद से सारे मेन्यू बन गए ना ये, क्योंकि जितने भी पेज आप क्रिएट करते हो वो ऑटोमेटिकली एज अ मेन्यू बन जाते हैं। बट हो सकता है मुझे यहाँ पर सिर्फ तीन मेन्यू दिखाने हैं, अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस और प्राइवेसी पॉलिसी। बाकी चाहता हूं मैं कि disclaimer, terms and conditions, affiliate disclosure यहाँ साइड बार में दिखा दूं, वो कैसे होगा? वापस चलते हैं WordPress में, आपको अपीयरेंस में जाके मेन्यूज पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे पहले से मेन्यू बना हुआ है ना, एक काम करो, इसको नाम दे दो मेन मेन्यू, ठीक है। अब इसमें जो अदर मेन्यूज हैं, जैसे कि मुझे हटाना है एफिलिएट डिस्क्लोजर, तो एरो पे क्लिक करना और इसके बाद रिमूव पे कर देना, तो वो मेन्यू रिमूव हो जाएगा। टर्म्स एंड कंडीशंस को भी हटाना है तो रिमूव कर दो भाई। अबाउट अस को सबसे पहले दिखाना है तो भाई सबसे पहले दिखा देते हैं इसको, ठीक है। कॉन्टैक्ट अस को सबसे लास्ट में दिखाना, सबसे लास्ट में दिखा दो। इसके बाद क्रिएट मेन्यू पे बस आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको लोकेशन चूज करनी होती है प्राइमरी मेन्यू, एक बार फिर से सेव कर दो। नाउ अब हम अपने होम पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। सो, यहाँ पर आप देखो होम आ गया, about us, privacy policy, disclaimer है, कॉन्टैक्ट अस वगैरह है। किसी भी एक लिंक पे क्लिक करोगे उसका पर्टिकुलर पेज आपके सामने ओपन हो जाता है, ठीक है। अब फुटर को कैसे एडिट करते हैं भाई, यहाँ पे लिखा है बिल्ट विद जनरेट प्रेस। मैं चाहता हूँ मेरा नाम यहाँ पे आ जाए और मेरा जो ये ब्लॉग का लिंक है ना how to search dot in, जब कोई भी यूजर मेरे नाम पे क्लिक करे तो यही ब्लॉग ओपन हो जाए। अब इस काम को अकम्प्लिश करने के लिए हम Elementor Pro की हेल्प लेंगे। तो एक बार मैं आपको एलिमेंटर का ओरिजिनल प्राइस भी दिखा देता हूँ, E L E M E N T O R dot com.
तो ये एलिमेंटर की ऑफिशियल वेबसाइट है और जो प्लगइन हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं वो है पेज बिल्डर प्लगइन। तो यहाँ पर आप देखो कम से कम $59 पर ईयर की ये कॉस्ट है Elementor Pro की, बट ये प्लगइन मैं आपको already free of cost provide कर चुका हूँ। अगर आपने मेरा affiliate link Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger use करके Hostinger से वेब होस्टिंग परचेज की होगी तो। अब ये प्लगइन आपके कंप्यूटर पे डॉट जिप फाइल में डाउनलोड हो जाएगा जब मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। तो हमें क्या करना होगा, WordPress के डैशबोर्ड में जाएंगे, ये रहा प्लगइन्स, आपको सिंपली ऐड न्यू पे क्लिक करना है। Elementor Pro तभी काम करेगा जब आपके पास एलिमेंटर का फ्री वर्जन पहले से इंस्टॉल होगा। तो पहले हम यहाँ पे सर्च करेंगे E L E M E N T O R Elementor. Elementor का फ्री वर्जन इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद पेड वर्जन भी इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहला प्लगइन है ये Elementor website builder by Elementor dot com. इस प्लगइन को आप इंस्टॉल करोगे और एक्टिवेट करोगे। सो, हमने एलिमेंटर का फ्री वर्जन तो इंस्टॉल कर लिया। इस तरह की विंडो आपके सामने भी आएगी। टॉप राइट कॉर्नर पे यहाँ पे क्रॉस का ऑप्शन है, सिंपली क्लिक करो, ये पेज बंद हो जाएगा। अब हमें एलिमेंटर का प्रीमियम वर्जन भी इंस्टॉल करना है, तो आपको प्लगइन्स में जाना होगा, वापस ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और सबसे टॉप पे आपको मिलेगा अपलोड प्लगइन का option. Let's click on it. और यहाँ पे ब्राउज में जाकर के जहाँ पर भी आपने प्लगइन को डाउनलोड कर रखा है, ये रहा Elementor Pro, तो हम सिंपली इसे ओपन कर लेते हैं, इंस्टॉल करके इस प्लगइन को भी हम एक्टिवेट करेंगे। ऑल राइट, तो हमने यहाँ पे कौन कौन से प्लगइन्स को एक्टिवेट किया है, एक है एलिमेंटर, दूसरा है Elementor Pro। बाकी इसके अलावा काफ़ी सारे और भी प्लगइन्स हैं, जैसे Hostinger प्लगइन है, Hostinger AI असिस्टेंट है, आप इसे चाहो तो हटा सकते हो। तो हम सिंपली इन दोनों प्लगइन्स को पहले डीएक्टिवेट करते हैं सेलेक्ट करके। आप कोशिश करें कम से कम प्लगइन आप अपनी वेबसाइट में यूज़ करो, बस जो काम के प्लगइन्स हैं उन्हें इंस्टॉल करो। उसके अलावा आप अदर प्लगइन्स को यूज़ मत करो, अदरवाइज आपके जो ब्लॉग है, जो वेबसाइट है, बहुत स्लो लोड होगी। ठीक है, तो यहाँ पर एक्िसमेट है, इसके बाद हेलो डॉली नाम का प्लगइन था, Hostinger है, Hostinger AI असिस्टेंट। इन चारों प्लगइन्स को हम चाहें तो यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं, इनकी फिलहाल हमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। ओके, आप चाहो तो इसको भी हटा दो, all in one W migration, इस प्लगइन की भी हमें कोई नीड नहीं है। तो किसी भी प्लगइन को पहले डिलीट करने से पहले आपको डीएक्टिवेट करना होता है। अब हमारे पास एलिमेंटर भी अवेलेबल है, Elementor Pro भी अवेलेबल है। अब मुझे एक फुटर रेडी करना है। यहाँ पे ना ये सब कुछ लिखा हुआ है, मैं चाहता हूँ मेरा कंटेंट लिखा रहे, वेबसाइट का नाम आ जाए, ऑल राइट्स रिजर्व्ड लिखा रहे और ब्लॉग बिल्ट बाय मेरा नाम वगैरह आ जाए। तो वो कैसे करते हैं, हम चलेंगे वापस यहाँ पर और आपको टेम्पलेट्स के अंदर मिलेगा थीम बिल्डर। ओके, अब यहाँ पर आप देखो theme builder basically Elementor Pro में ही मिलता है आपको। यहाँ पर आप किसी भी एक पर्टिकुलर सेक्शन के लिए कस्टम टेम्पलेट रेडी कर सकते हो। जैसे आप चाहो तो अपने हिसाब का हेडर भी डिजाइन कर सकते हो, आप अपने हिसाब का फुटर भी डिजाइन कर सकते हो, सिंगल पेज है, सर्च रिजल्ट्स है, सिंगल पोस्ट है, सब कुछ हम यहाँ पर डिजाइन कर सकते हैं। फिलहाल हम फुटर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और अपना खुद का एक फुटर डिजाइन करेंगे। ओके, इस तरह की विंडो आपके सामने आएगी, आपको इसको बंद कर देना है। एक चीज का ध्यान दीजिएगा कि जो Elementor Pro मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं वो लाइसेंस की के साथ में नहीं रहेगा। आप एलिमेंटर के सारे प्रीमियम एलिमेंट्स यूज कर पाओगे, लेकिन लाइसेंस की आपको नहीं मिलेगी। ठीक है, नाउ यहां पे देखो ये रहा फुटर वाला एरिया। पहले आप प्लस पे क्लिक करोगे और यहां पर आपको काफी सारे सेक्शंस देखने को मिलते हैं। सेक्शन का मतलब होता है कंटेनर।
आप सेक्शन के ऊपर ही कंटेंट क्रिएट करते हो। तो यहाँ पर जैसे ये दिया हुआ है वन कॉलम वाला सेक्शन, देखो इसमें कुछ भी डिवाइडेड नहीं है तो वन कॉलम है। ये दो कॉलम्स का सेक्शन है, पहला कॉलम ये है, दूसरा कॉलम ये है। तो फर्स्ट वाले कॉलम में आप कोई और कंटेंट दिखा सकते हो, सेकंड वाले कॉलम में कुछ different type of content display करवा सकते हो एंड सो ऑन। मैं यहाँ पे लूंगा वन कॉलम वाला सेक्शन। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया है, देखो यहाँ पिंक कलर से पूरा बॉर्डर लाइन एरिया बन करके आ गया। आपके एंड पे ग्रीन भी हो सकता है, ब्लू भी हो सकता है। ये पूरा एक सेक्शन है, इसके अंदर हम कंटेंट क्रिएट करते हैं। अब सबसे पहली चीज मैं चाहता हूं कि इस सेक्शन का जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल ब्लैक हो जाए। मैं ब्लैक सेक्शन चाहता हूं, ब्लैक फुटर होना चाहिए। तो यहां पे देखो सिक्स डॉट्स मिलेंगे, क्लिक करोगे आप जैसे ही इस पर लेफ्ट क्लिक करना तो लेफ्ट हैंड साइड पे आपको एडिट सेक्शन की सारी सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। अब हमें कलर्स में चेंजेस करने हैं, बैकग्राउंड कलर हमें क्या करना है, ब्लैक करना है। तो वो सारी चीज आपको मिलेगी स्टाइल वाले टैब में। स्टाइल पे क्लिक करो, ये रहा बैकग्राउंड का ऑप्शन। बैकग्राउंड टाइप आप यहां से सेट कर सकते हो। तो मैं जाऊंगा क्लासिक में और यहां पर मुझे कलर का ऑप्शन मिलता है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगा कलर बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आप जैसा चाहो वैसा कलर सेट करो। देखो यहाँ पे सारे कलर्स के ऑप्शन है, मैं जो चाहूँ वो कलर बैकग्राउंड में सेट कर सकता हूँ। बहुत ईजी एलिमेंटर में काम करना। तो यहाँ पे फिलहाल मैं इसको ब्लैक टाइप का रखूंगा, है ना, बिल्कुल देखो ब्लैक जैसा हो गया, ये सेक्शन ब्लैक हो गया। अब प्लस पे क्लिक करते हैं। जैसे आप प्लस पे क्लिक करोगे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको काफी बड़ी लिस्ट दिखाई देगी। ये सारे एलिमेंट्स कहलाते हैं। अगर आपको हेडिंग लिखनी है तो देखो हेडिंग एलिमेंट पहले से दिया हो, बस ड्रैग करके ड्रॉप कर देना यहाँ पे और फिर आप अपनी हेडिंग लिख सकते हो। अगर आपको कोई इमेज दिखानी है तो देखो ये इमेज विजेट है, उठा के यहाँ रखो, फिर अपनी इमेज को सेट कर सकते हो। यूट्यूब का, विमियो का कोई वीडियो दिखाना है फुटर में या कहीं पर भी, तो आप इस वीडियो विजेट को यूज करो। कोई बटन क्रिएट करना है तो ये रहा button widget and so on. ठीक है, तो फिलहाल मुझे यहाँ पे सिंपली टेक्स्ट लिखना है, तो ये रहा टेक्स्ट एडिटर, मैं इसे उठाऊंगा और यहां पर ड्रॉप कर दूंगा। Text editor basically paragraph write करने के काम आता है। तो यहां पर देखो जैसे ही मैंने इसे ड्रॉप किया है लेफ्ट हैंड साइड पे ये बॉक्स ओपन हो गया और इसकी सेटिंग भी ओपन हो जाती है, एडिट टेक्स्ट एडिटर। जो कुछ भी आप इस बॉक्स में लिखोगे वो सब कुछ यहां पे दिखाई देगा। तो पहले मैं कंटेंट डिलीट कर दूंगा। अब यहां पे पहले से कॉपीराइट का सिंबल बना हुआ था ना, इसे मैं यहां से कॉपी कर लेता हूं, कंट्रोल सी करके वापस चलते हैं। यहां पर इसे हम पेस्ट करेंगे और ऐसा कुछ लिख देते हैं, कॉपीराइट 2023 ऑल राइट्स रिजर्व्ड, है ना। इसके बाद डॉट आ रहा था बीच में, डॉट कीबोर्ड में जो डॉट मिल नहीं रहा है बट यहाँ पे है, तो मैं इसे सिंपली कॉपी कर लेता हूँ। ये मैंने कॉपी कर लिया। वापस चलते हैं, डॉट को यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं और ऐसा कुछ लिखते हैं, ब्लॉग बाय Saddam Kassim. तो देखो यहाँ पर भी सेम चीज लिख गई। अब मैं चाहता हूँ ये पूरा का पूरा टेक्स्ट सेंटर में आ जाए, है ना। कैसे होगा सेंटर में, आपको जाना होगा स्टाइल पे और ये दिया हुआ है अलाइनमेंट का ऑप्शन, तो यहाँ से आप इसे कर दोगे सेंटर। देखो सब कुछ सेंटर में हो गया। मैं चाहता हूँ टेक्स्ट का कलर व्हाइट होना चाहिए, तो टेक्स्ट के कलर का ऑप्शन देखो ये दिया हुआ है, यहाँ से आप इसे व्हाइट कर सकते हो। व्हाइट हो गया ये, है ना, बहुत सिंपल है। इसके बाद अभी मुझे क्या करना था, मैं चाहता था कि मेरा जो नाम है ना वो मेरे इस डोमेन नेम से लिंक हो जाए। तो पहले मैं अपने डोमेन नेम को कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी कर लिया। अब इस Saddam Kassim जो लिखा हुआ है, इस नाम को मुझे लिंक में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करते हैं? बहुत सिंपल है। यहाँ पर आप जाओगे और सिंपली इसको सेलेक्ट कर लो। सेलेक्ट करने के बाद ये दिया हुआ है लिंक का ऑप्शन, क्लिक करो, सिंपली उस लिंक को पेस्ट कर दो जो मेरा मेन डोमेन है। उसके बाद एरो पे क्लिक कर देते हैं और देखो लिंक में कन्वर्ट हो गया। एक बार अब इसको पब्लिश करना है। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, कंडीशन लगानी होती है। ये पूछ रहा है where do you want to display your template. ये जो आपने फुटर का टेम्पलेट रेडी किया है ना, ये अपनी वेबसाइट पे कहाँ दिखाना चाहते हो। ऐड कंडीशन पे क्लिक करो और यहाँ पे इंक्लूड एंटायर साइट होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि आपकी पूरी वेबसाइट पे, पूरे ब्लॉग पे हर जगह दिखाई देगा, हर पोस्ट के बॉटम में दिखाई देगा, हर पेज के बॉटम में दिखाई देगा, सभी जगह ये फुटर दिखाई देगा, तभी यहाँ पे एंटायर साइट सेलेक्टेड है। बस इतना करने के बाद सेव एंड क्लोज कर देना, दैट्स इट. अब एक बार इस पेज को हम रिफ्रेश करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखो वो वाला फुटर हट गया, लेकिन ये वाला फुटर आ गया जो हमने नया नया बनाया है, है ना। आप चाहो तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हो। मेरा लिंक देखो यहाँ पे ब्लू है, होवर करता हूँ तो डार्क हो जाता है, गायब हो जाता है। हम चाहें तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर ये टेक्स्ट सेलेक्टेड है। इसके बाद देखो इस बॉक्स पे क्लिक करना तो आपको कलर ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ से आप चाहो तो इसे येलो भी कर सकते हो। देखो येलो टाइप का दिख रहा है ये, है ना। इसके बाद अपडेट करके फिर से एक बार रिफ्रेश कर लें इस पेज को, देखो येलो आ गया, है ना। तो इस तरह से आप फुटर को भी रेडी कर सकते हो। अब लोगो कहां से सेट किया जाए और ये हेडर कैसे हम चेंज कर सकते हैं, तो Elementor Pro की हेल्प से आप अपना खुद का हेडर भी बना सकते हो और बढ़िया सा हेडर आप रेडी कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको वापस WordPress के डैशबोर्ड में जाना होगा। कैसे जाते हैं, ये लाइंस आपको दिख रही हैं, इस पर आप क्लिक करो और फिर एग्जिट कर दो और यहाँ पे अप्लाई कर देना, दैट्स इट. एक बार स्टे करके पेज को अपडेट करेंगे और दोबारा फिर से हमें एग्जिट करना होता है, दैट्स इट. वापस WordPress के डैशबोर्ड में आ गए। फिर से आपको टेम्पलेट्स में थीम बिल्डर में जाना होता है। अब इस बार हम हेडर रेडी करेंगे, तो ये रहा हेडर का ऑप्शन, प्लस पे आपको क्लिक करना है और फिर से एलिमेंटर की स्क्रीन लोड हो जाएगी। फिर से रिपीट करूंगा, लाइसेंस की नहीं है तो आप कोई भी प्रो टेम्पलेट यहाँ से यूज़ नहीं कर सकते। इस पॉपअप को बंद कर दीजिए। और अच्छी बात यही है कि आप स्टार्टिंग सब कुछ खुद से बनाओ तो आपको सीखने को ज़्यादा मिलेगा। फिर से प्लस पे क्लिक करते हैं, पहले वन कॉलम का सेक्शन लिया, देखो यहाँ पे आ गया। अब इसके अंदर मुझे लेफ्ट में लोगो दिखाना है, राइट में मेन्यूज दिखाने हैं, तो मतलब इस सेक्शन को मुझे दो कॉलम्स में डिवाइडेड करना पड़ेगा। तो इस सेक्शन के अंदर हम एक और सेक्शन लेंगे जिसे हम कहते हैं इनर सेक्शन, और इनर सेक्शन बाय डिफॉल्ट दो कॉलम्स में पहले से डिवाइडेड होता है। आप उठाओ और यहां पे इसे ड्रॉप कर दो। ये पहला कॉलम है, ये सेकंड कॉलम है। फर्स्ट वाले कॉलम में लोगो दिखाना है मुझे, तो यहाँ पे लोगो के लिए हम इमेज विजेट ले लेंगे। Logo is a kind of image, image ले लिया हमने। इसके बाद चूज इमेज पे आपको जाना है, जो भी आप इमेज सेट करना चाहो एज अ लोगो सेट कर दो। फिलहाल मेरे पास अभी यही पड़ा हुआ है तो इसे ही मैं सेट कर देता हूँ एज अ लोगो। बाकी आप अपना खुद का डिजाइन कर लेना और फिर पुट कर देना। तो ये आ गया लोगो। अब सेकंड वाले में मुझे मेन्यूज दिखाने हैं, तो मेन्यू डिस्प्ले करवाने के लिए यहाँ पे दिया होता है WordPress मेन्यू का विजेट या एलिमेंट, इसे आप ड्रॉप कर दो। ठीक है, जैसे ही आप ड्रॉप करोगे अपने आप सारे मेन्यू फेच कर लेगा। अगर नहीं दिखाता है तो देखो यहाँ पे ऑप्शन मिलते हैं मेन्यू, जो सा मेन्यू आपको चूज करना है। हमने मेन मेन्यू नाम का ग्रुप बनाया था, वो मैंने यहाँ पे चूज किया। देखो मेन मेन्यू वाले सारे मेन्यूज यहाँ पे दिखने लगे। अब थोड़ा बहुत इसकी डिजाइनिंग भी कर लेते हैं। पहली चीज तो ये लोगो का जो कॉलम है ना काफी बड़ा है, लोगो छोटा सा कॉलम इतना बड़ा है तो मजा नहीं आ रहा। हम क्या काम करेंगे, इस फर्स्ट वाले कॉलम की जो विद है ना उसे कम करेंगे। कैसे कम करते हैं? दोनों कॉलम्स के बीच में ब्लैक लाइन होती है ना, यहाँ माउस रखो और लेफ्ट में क्लिक करके बस इसे लेफ्ट में मूव करते चले जाओ इस तरह से। तो आप देख रहे हो यहाँ पर फर्स्ट वाले कॉलम की जो विद है वो कम हो गई है, लोगो भी देखो छोटा हो गया। ठीक है, पहली चीज़ तो ये है। अब दूसरी चीज़ ये है, जो सेकंड वाला कॉलम है इसमें मेन्यूज हमने ले रखे हैं, मेन्यू थोड़ा मज़ा नहीं आ रहा, मोटे मोटे फॉन्ट हैं, मतलब अच्छे नहीं लग रही है। इसको थोड़ा बहुत हम ठीक करते हैं। पहले पेंसिल पे क्लिक करो ताकि इसकी सेटिंग ओपन हो जाएगी, इसकी मेन्यू की सेटिंग। ये मेन्यू की सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई। अब इसके बाद यहाँ पे देखो कंटेंट टैब के नीचे दिया हुआ है, लेआउट का ऑप्शन सारे दिए हुए हैं, हॉरिजॉन्टल है, आप चाहो तो राइट में शिफ्ट कर सकते हो। देखो अपने कॉलम में राइट में शिफ्ट हो गया। आप चाहो तो सेंटर कर सकते हो, आप चाहो तो लेफ्ट कर सकते हो, या आप चाहो तो स्ट्रेच भी कर सकते हो, तो पूरा एरिया कवर करेगा। मेरे हिसाब से राइट में शिफ्ट करना बेटर है। इसके बाद मुझे इनके जो फॉन्ट कलर है ना इसको चेंज करना है। इसके बाद यहाँ पे आप देखो जैसे ही मैं होवर करता हूँ तो नीचे लाइन बन के आती है। मैं कुछ और डिफरेंट स्टाइल चाह रहा हूँ, तो यहाँ पे दिया हुआ है पॉइंटर का ऑप्शन। राइट now underline है, अगर आप ओवरलाइन सेलेक्ट कर लोगे तो देखो होवर करने पे ऊपर लाइन बन के आने लग जाती है। यहीं से अगर आप डबल लाइन करोगे तो देखो दो दो लाइन बन के आएगी ऊपर और नीचे इस तरह से। तो यहाँ पे कुछ प्री डिफाइंड डिजाइन पहले से दिए हुए हैं, जो भी आपको ठीक लगे वैसा आप चूज कर सकते हो। ये वाला डिजाइन मुझे ज़्यादा सही लग रहा है, है ना, ये ठीक है। इसके बाद स्टाइल पे चलते हैं, फॉन्ट का कलर चेंज करते हैं। ये ग्रे ग्रे टाइप का कलर है ना, हमें डार्क ब्लैक चाहिए है। तो यहाँ पे देखो मेन मेन्यू की सारी सेटिंग मिलती है टेक्स्ट कलर में, तो आप यहाँ से इसको बिल्कुल ब्लैक कर दो। इसके बाद फॉन्ट थोड़ा मोटा है, हमें थोड़ा पतला फॉन्ट करना चाहिए, तो वो सारी सेटिंग आपको मिलती है टाइपोग्राफी में। फॉन्ट वाले जितनी भी सेटिंग है, फॉन्ट फैमिली है, फॉन्ट साइज, सब कुछ टाइपोग्राफी में मिलता है। पेंसिल पे क्लिक करो, ये आपके सामने पॉपअप आ गया। वेट, वेट कम कर दोगे फॉन्ट पतला हो जाएगा, देखना हो गया पतला। और करते हैं 400 पे, तो ये काफ़ी थिन हो गया। अगर फॉन्ट साइज़ कंट्रोल करना है तो वो यहाँ से करो भाई, जितना बड़ा छोटा, जितना बड़ा फॉन्ट रखना है छोटा रखना है, वो सब आप यहाँ से कंट्रोल करते हो। तो यहाँ पे मैं काम करूँगा, फॉन्ट का साइज़ हम रख लेते हैं 15 पिक्सल्स, है ना, इतना ठीक रहेगा। इसके बाद अब देखो यहाँ पे ये जो हमने लोगो लिया है ना, इसका बैकग्राउंड कलर वाइट है, थोड़ा अलग सा देखो दिख रहा है। तो क्यों ना हम इस पूरे सेक्शन का बैकग्राउंड कलर ही वाइट कर दें, तो ये लोगो उसमें घुल मिल जाएगा। तो क्या करना होगा, हमें सेक्शन की सेटिंग में जाना है, सिक्स लिटिल डॉट्स पे क्लिक करेंगे, सेक्शन की सेटिंग ओपन हो गई। स्टाइल में जाएंगे, ये रहा बैकग्राउंड, और यहाँ क्लासिक में जा करके आप इसका कलर बिल्कुल वाइट कर दो। अब देखो लोगो घुल मिल गया सब में, बढ़िया हो गया लोगो। अच्छा एक चीज़ और करते हैं, यहाँ पे जो मेन्यूज हमने लिए हैं ना, ये होम है, अबाउट अस है, प्राइवेसी पॉलिसी, ये ऊपर की तरफ है, नीचे एक्स्ट्रा स्पेस है। मैं चाहता हूँ ये मेन्यूज बिल्कुल बीचों बीच में आ जाए, मतलब यहाँ पे सेंटर में आ जाए, ऊपर भी इक्वल स्पेस रहे, नीचे भी इक्वल स्पेस रहे। तो उसके लिए सिंपली इसके कॉलम की सेटिंग में जाना होगा। ये जो आइकन है ना, कॉलम की सेटिंग वाला आइकन होता है, लेफ्ट क्लिक करोगे कॉलम की सेटिंग ओपन हो गई। अब यहाँ पर आपको मिलेगा लेआउट टैब के नीचे वर्टिकल अलाइन, तो यहाँ से आप इसे कर दो मिडिल, तो ये अपने आप सेंटर में देखो आ गए। अब थोड़ा और बेटर लग रहा है। हेडर की हाइट काफी ज्यादा है, इस पूरे एरिया को हेडर कहते हैं, इसकी हाइट काफी ज्यादा है। ज्यादा इसलिए है, ऊपर भी काफी गैप है, नीचे भी काफी गैप है, मेन्यू और ये लोगो तो बीच में आ रहा है, यहां से यहां तक बहुत गैप है, यहां से यहां तक बहुत गैप है। वजह ये होती है कि ये जो बाहर वाला हमने सेक्शन लिया है ना, इसके अंदर, जिसके अंदर एक कॉलम पहले से होता है, उस कॉलम में कुछ स्पेस पहले से सेट है थीम की तरफ से, हमें उस स्पेस को हटाना होगा। उस स्पेस को हम कहते हैं पैडिंग। तो हम जाएंगे आउटर सेक्शन के इस कॉलम में, ये रहा कॉलम, क्लिक करोगे यहाँ पर तो आउटर सेक्शन कॉलम की सेटिंग ओपन हो गई। एडवांस्ड में जाएंगे, ये दिया हुआ है पैडिंग, तो यहाँ पर टॉप में, टॉप मतलब ऊपर एक्स्ट्रा स्पेस होगा, बॉटम का मतलब कंटेंट के नीचे एक्स्ट्रा स्पेस होगा, फिर राइट लेफ्ट सब जगह होगा। तो यहाँ पर पैडिंग कर देंगे हम जीरो। जैसे देखो मैंने जीरो किया ना, सारी वैल्यू जीरो हो गई है और हेडर की हाइट कम हो गई है। अब ये सारी वैल्यूज क्यों जीरो हो गई भाई, हमने तो खाली टॉप को किया था ना। वजह यह है कि ये जो आइकन सेलेक्टेड है ना यहाँ पे, ये आइकन सारी वैल्यूज को लिंक कर देता है। हमें सबको इंडिपेंडेंट करना है तो उस आइकन को कर दो अनचेक। जैसे आप आइकन अनचेक करोगे ना, अब आप टॉप बढ़ाओ तो खाली टॉप बढ़ेगी, देखो, और कोई भी वैल्यू नहीं बढ़ रही है। तो यहाँ पर बेसिकली आपको समझना होगा ये लिंक वैल्यूज टुगेदर वाला आइकन क्या काम करता है। बॉटम में भी हम फोर पिक्सल की यहाँ पे आप पैडिंग रख लेते हैं। इसके बाद पब्लिश कर दीजिए। फिर से कंडीशन लगानी पड़ेगी, हमें एंटायर साइट पे यही वाला हेडर दिखाना है। सेव एंड क्लोज कर देंगे और अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। ये देखो एक बढ़िया सा लोगो आ गया है यहाँ पे, पूरा हेडर हमारा रेडी है। इसके बाद यहाँ पे फुटर भी रेडी है। अब जो पोस्ट आप लिखते जाओगे वो अपने आप यहाँ पे दिखती रहेगी पोस्ट, है ना। बहुत बहुत सिंपल है ये। तो इस तरह से आपको अपना ब्लॉग WordPress पे सेटअप करना है। अब थोड़ा बहुत समझते हैं भाई कि WordPress क्यों हमारे लिए बेटर है। हमने सारे पॉइंट कवर कर लिए हैं, बहुत सारे यहाँ पे पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से आपको WordPress पे ही अपना ब्लॉग स्टार्ट करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ तो ये है कस्टमाइजेशन पॉसिबिलिटी। मैंने जस्ट अभी आपको दिखाया है, मुझे हेडर में चेंजेस करने थे, फुटर में चेंजेस करने थे, तो एलिमेंटर प्लगइन अवेलेबल था, मैंने उससे अपने ब्लॉग को कस्टमाइज कर लिया। अभी और भी कुछ अगर मुझे चेंजेस करने होंगे ना तो मैं एलिमेंटर की हेल्प से कर सकता हूँ। blogger में ये चीज़ पॉसिबल नहीं थी, लेकिन WordPress में ये चीज़ पॉसिबल है। अब ये जितने चाहो आप उतने कस्टमाइजेशंस कर सकते हो। उसके बाद ऑन पेज एसईओ फिक्सेस हम कर सकते हैं। मैंने रैंक मैथ प्लगइन आपको यूज करके दिखाया। जितने भी ऑन पेज एसईओ के इश्यूज हैं वो आप इजीली फिक्स कर सकते हो। Then after Google search console और गूगल एनालिटिक्स सेटअप, इसको समझते हैं अभी ये कैसे करेंगे। Google search console, Google web master tools, ये पहले गूगल वेब मास्टर टूल कहा जाता था, लेकिन अब गूगल सर्च कंसोल कहा जाता है। ये गूगल की एक ऐसी सर्विस है जो आपके लिंक्स को अपने डेटाबेस में ऐड करने का काम करती है, उसे हम इंडेक्सिंग प्रोसेस कहते हैं। मतलब गूगल आपके ब्लॉग के लिंक्स को अपने डेटाबेस में इंडेक्स करता है, ऐड करता है। तो इसे हम ईजिली सेटअप कर सकते हैं WordPress में, लेकिन blogger में आप ये नहीं कर सकते। blogger में आपको अलग से Google web master tool setup करना पड़ेगा, फिर वहां पे लिंक सबमिट करने होंगे। और सेम चीज यहां पर यह भी है गूगल एनालिटिक्स के साथ में। गूगल एनालिटिक्स गूगल की एक ऐसी सर्विस है जिससे आप अपने ब्लॉग के ट्रैफिक को मॉनिटर कर सकते हो, एक एक चीज को मॉनिटर कर सकते हो, कहां से ट्रैफिक आ रहा है, किस डिवाइस से मोस्टली लोग आते हैं, वो सब कुछ आपको गूगल एनालिटिक्स पे मिलता है। तो WordPress में आप सिर्फ एक प्लगइन की हेल्प से ये दोनों अकाउंट इजीली सेटअप कर सकते हो। मैं आपको करके दिखाता हूं। वापस चलते हैं WordPress के डैशबोर्ड में। सबसे पहले हम एग्जिट मारेंगे यहां से, प्लगइन्स में जाना होगा, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। गूगल का एक फ्री प्लगइन है, नाम है साइट किट।
इस प्लगइन को बस आप इंस्टॉल करो, ये आपका गूगल सर्च कंसोल भी सेटअप करेगा, एनालिटिक्स भी सेटअप कर देगा। तो ये रहा सबसे पहला प्लगइन बाय गूगल, आप इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करोगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो अभी तक आपको पसंद आ रहा होगा। बड़ी मेहनत लगती है इस तरह कंटेंट बनाने में, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, आपके सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। सो यहाँ पर ये प्लगइन ऑलमोस्ट हमारा इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद इसे एक्टिवेट भी कर देते हैं। ओके, अब यहाँ पर आप देखो मैसेज आ गया, congratulations the Site Kit plugin is now activated, start setup. अब हमें इस प्लगइन को सेटअप करना होगा। स्टार्ट सेटअप पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे इस चेकबॉक्स को सेलेक्ट कर देना, इसको भी सेलेक्ट कर देना। अभी कुछ देर वेट करना होगा, ये कॉम्पेटेबिलिटी पहले चेक कर रहा है कि ये प्लगइन प्रॉपर तरीके से कॉम्पेटेबल है या नहीं है। सो, अभी हम यहाँ पर देख सकते हैं बटन इनेबल हो गया। फिर से इस चेकबॉक्स को सेलेक्ट करेंगे and then sign in with Google. कुछ स्टेप्स आपके सामने आएंगे, आपको सारे पॉजिटिव आंसर्स ही यहाँ पे सेलेक्ट करने हैं। तो यहाँ पर आपसे पूछेगा आपका कोई भी जीमेल अकाउंट है उससे आप लॉगिन करो, तो ऑब्वियस सी बात है जीमेल के थ्रू ही आपका गूगल सर्च कंसोल और गूगल एनालिटिक्स सेटअप होगा। तो यहाँ पर एक जीमेल अकाउंट हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद ये आपसे पूछेगा Site Kit wants additional access to your Google account. Google है, ट्रस्टेड है, आप सिंपली कंटिन्यू कर दो। Now have Google verify site ownership. अब गूगल आपके ब्लॉग की ओनरशिप को वेरीफाई करना चाहता है कि भाई आप ही इस ब्लॉग के मालिक हो या नहीं। तो वैसे तो जो दूसरे तरीके होते हैं ना blogger में, उसमें थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, आपको एच टी एम एल कोड वगैरह ऐड करना पड़ेगा फाइल वाइल में जा करके, बट यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है, बस क्लिक करते जाओ। तो सिंपली वेरीफाई पे क्लिक कर दो, ये अपने आप चेक कर लेगा प्लगइन और एच टी एम एल फाइल को खुद से जहाँ पे अपलोड करना होगा वहाँ कर भी देगा। ठीक है, तो बस हमें कुछ देर यहाँ पे वेट करना होता है। ओके, सो यहाँ पर आप देखो वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद अलाउ पे क्लिक कर देंगे। Then after setup search console, आपको सिंपली सेटअप पे क्लिक कर देना है, तो गूगल का सर्च कंसोल अकाउंट भी आपके लिए सेटअप हो जाएगा। And at last setup Google Analytics, एक क्लिक में गूगल एनालिटिक्स का अकाउंट भी चलो सेटअप हो गया। सो, यहाँ पर आप देखो इस प्लगइन की हेल्प से आपने दो दो गूगल की सर्विसेज को साइन अप कर लिया है बिल्कुल आराम से, ईजिली, और आपको एक लाइन ऑफ कोड में भी डील करने की ज़रूरत नहीं है। नाउ अब यहाँ पर आपसे ये अकाउंट वगैरह क्रिएट करने के लिए कुछ इनपुट वगैरह मांगेगा। सो यहाँ पर मैं एक नया अकाउंट क्रिएट कर दूंगा, सेटअप न्यू अकाउंट वगैरह। तो इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। आप कुछ भी नाम दे सकते हो, जो भी नाम आप देना चाहो। जैसे मैं यहाँ पर डोमेन नेम ही दे देता हूँ, how to search. ठीक है, कंट्रोल सी कर लिए, प्रॉपर्टी का नाम भी ये दे देंगे हम और वेब स्ट्रीम का नाम भी ये दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर अपना कंट्री वगैरह ज़रूर चूज़ कर लेना। जैसे मैं यहाँ पे चूज़ करूँगा इंडिया, क्योंकि मैं इंडिया से हूँ। अगर आप बांग्लादेश, पाकिस्तान या कहीं और से हो तो आप अपना कंट्री यहाँ पे चूज़ करोगे, ताकि आपका जो लोकल टाइम जोन है वो सेलेक्ट हो जाएगा। देन आफ्टर क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देते हैं और नए एनालिटिक्स का अकाउंट भी हमारे लिए क्रिएट कर दिया इस प्लगइन ने। फिर से एक बार साइन अप मांगेगा तो सिंपली आपको अपने जीमेल अकाउंट में एक्सेस दे देना है। अब यहाँ पर एक अग्रीमेंट आता है, आपको पूरे अग्रीमेंट को सिंपली स्क्रॉल कर देना है। तो फटाफट यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे हम, तभी ये वाला चेकबॉक्स इनेबल होगा। इसके बाद I accept पे क्लिक कर देते हैं, दैट्स इट. तो आपका गूगल एनालिटिक्स का अकाउंट भी प्रॉपर तरीके से सेटअप हो चुका है। Now go to my dashboard.
और ये आपका WordPress का डैशबोर्ड ओपन हो गया। ओके गॉट इट पे क्लिक कर दीजिए। अब जितना भी ट्रैफिक वगैरह आएगा वो सब आप यहीं पे देख सकते हो WordPress में ही। साइट में आप जाओगे, यहाँ पे आपको ट्रैफिक दिखाई देगा, कितने इंप्रेशंस हैं, क्लिक्स हैं, बाकी काफ़ी सारे और भी मैट्रिक्स आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं। सो हमने कुछ ही सेकंड्स में या कुछ ही मिनट्स में basically Google search console, Google analytics setup को भी कंप्लीट कर लिया है। अब WordPress में एक बहुत बड़ा रीज़न और भी है कि आपको WordPress पे ब्लॉग स्टार्ट करना चाहिए, वो है फास्टर रैंकिंग। WordPress की साइट्स blogger के कंपैरिजन में जल्दी रैंक करती हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारे टूल्स मिलते हैं जिससे आप अपने पोस्ट को ऑप्टिमाइज कर सकते हो। blogger में ऐसा कोई भी टूल आपको नहीं मिलता है। और सबसे मेन मुद्दे की बात यह है कि आपको पैसे कमाने हैं ब्लॉग से। WordPress में मल्टीपल मोनेटाइजेशन पॉसिबिलिटीज होती हैं। आप एफिलिएट प्रोडक्ट के जरिए भी अपने ब्लॉग को मोनेटाइज कर सकते हो। एफिलिएट प्रोडक्ट्स को प्रमोट करके, बटन्स वगैरह लगा करके, इमेजेस लगा करके बहुत ईजिली आप अर्निंग कर सकते हो। गूगल एडसेंस का अप्रूवल भी आपको ईजिली मिलता है, क्योंकि WordPress में आप वो सारे क्राइटेरिया ईजिली फुलफिल कर पाते हो जो गूगल adsense approval के लिए बेहद जरूरी हैं। स्पॉन्सर्ड एड्स आप ले सकते हो। भाई आपके ब्लॉग पर ट्रैफिक आना शुरू हो गया है तो ऑब्वियस सी बात है लोग आपसे स्पॉन्सर्ड एड्स करवाएंगे, आप उनसे पैसे चार्ज करो महीने के या हफ्ते के या पर ईयर कॉन्ट्रैक्ट भी आप ले सकते हो। गेस्ट पोस्टिंग भी आप करवा सकते हो, मतलब दूसरे लोग आपके ब्लॉग पे अपने आर्टिकल्स पब्लिश करना चाहेंगे वो सिर्फ बैकलिंक्स के लिए, तो उसका भी आप अच्छा खासा पैसा चार्ज कर सकते हो। एट लास्ट स्पॉन्सर्ड लिंक्स, लोग सिर्फ लिंक पुट करने के भी पैसे पे करते हैं। तो भाई इस तरह से आप WordPress पे अपना ब्लॉग सेटअप करो। blogger पे करना चाहो तो भी कर सकते हो, बट वो आपके रिस्क के ऊपर है। blogger 100% फ्री है, फ्री है या तो कुछ कमी होगी उसके अंदर, और कहीं अगर आप पैसे पे कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको कुछ बेनिफिट तो होगा ही होगा। सो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके काम कर रहा होगा। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चाहते हो कि आपके स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर कोई नेक्स्ट वीडियो बनाया जाए, just let me know in the comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।